Hello everyone, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे Diversity in Living Organisms यानि की Class 9th Biology का 3rd chapter Diversity in Living Organisms हमने 1st 2 chapters complete कर लिये हैं ये होने वाला है एक introductory video जहां पे आपको पता चलेगा कि कौन कौन से topics हम इस chapter में cover करने वाले हैं So welcome to Magnet Brains, मैं हुँ विभूती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा introductory video जो की है Diversity in Living Organisms के उपर सबसे पहले तो Diversity का मतलब क्या होता है Diversity का मतलब होता है Varieties आपके पास बहुत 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 ताइप की Varieties की Chocolates होती है, Toys होते हैं, ठीक है Games है, Sports है, उसी तरह से Living Organisms भी बहुत सारे हैं बहुत सारी Varieties के हैं और उसी Variety को हम कहते हैं Diversity तो इस चाप्टर में सबसे पहले हम पढ़ेंगे Bio-Diversity ये Bio-Diversity क्या होती है, क्यों पढ़ रहे हैं, क्या significance है इसका हमारी Life के साथ, वो सब हम इस topic में cover करेंगे Next topic क्या होगा? Classification of Living Organisms देखो, हम पढ़ेंगे Bio-Diversity, जिसमें हम दिखेंगे कि बहुत सारे Type-K Living Organisms होते हैं हमारी Earth में 1.7 to 1.8 million Living Organisms होते हैं बहुत से ऐसे होते हैं जिनको हमने कभी देखा नहीं होता, लेकिन वो exist करते हैं Earth पे तो अब Scientist ने क्या बोला? कि इतने सारे Living Organisms हैं, एक-एक को पढ़ना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा क्यों ना इनको हम category में डाल दें? याने कि इनका हम classification कर दें कि जब आप एक class को खोलोगे, आपको कई सारे ऐसे Living Organisms दिखेंगे, जो कि काफी हद तक एक जैसे होंगे तो यहाँ पे classification of Living Organisms हुआ, कैसे हुआ, किस basis पे हुआ, और कौन-कौन सी classes में Organisms को divide किया, वो सब हम पढ़ेंगे इसी topic में फिर इसके बाद में आता है relation between classification and evolution evolution हुआ है, और classification हुआ है, तो classification और evolution के बीच में क्या relation है, क्यों हम दोनों को relate कर रहे हैं आपस में वो भी हम देखेंगे इसी topic में, फिर इसके बाद में आता है binomial nomenclature, देखो, organisms तो हमें पता है कि इतने सारे थे, ठीक है, उनको हमने classification भी कर दिया अब सवाल आता है उनको नाम देने का, नाम करन करने का, ठीक है, इंडिया में ही इतनी अलग-अलग languages बोली जाती है local languages है, अलग-अलग state की अलग-अलग language है, all over world तो बहुत सारी languages होंगी तो scientist ने कुछ ऐसे नाम दिये, सभी living organisms को, जिनको एक, जैसी हम उस नाम को बोले, तो पूरे world जो है, उस नाम से उस organism को पहचान ले जरूरी नहीं है, कि जिसे हम lion बोल रहे हैं, वो दूसरी country में lion के नाम से ही जाना जाता हो तो scientist ने क्या किया, उनका नाम करन किया, यानि कि binomial nomenclature उनने perform किया, जिसकी वज़े से हर एक living organism को एक standard नाम दिया गया जिस नाम से वो पूरी दुनिया में जाना जाएगा, अब वो कैसे हुआ, कौन-कौन से नाम दिये गया, वो हम पढ़ेंगे इस topic में फिर इसके बाद में आता है hierarchy of classification, classification तो हमने पढ़ लिया कि हाँ चलो ठीक है, organisms को जो है, अलग-अलग classes में divide किया गया लेकिन कौन-कौन से classes में divide किया गया, तो वो आएगा 5 kingdom classification के अंदर, scientist ने सभी living organism को 5 kingdoms में divide किया था कौन-कौन से, monera, protesta, fungi, and planty, and animalia, इन सभी 5 kingdoms में, scientist ने सभी living organisms को divide कर दिया था अब कौन से किस basis पे इनको divide किया गया था, और monera में, protesta में, अलग-अलग kingdoms में जो living organisms आते हैं, उनके क्या features होते हैं, क्या characteristics होते हैं, वो सब भी हम पढ़ेंगे हो सकते हैं कि आपको ये नाम अभी यार ना हो, लेकिन जैसे-जैसे हम step-by-step इन सभी kingdoms को पढ़ेंगे, आपको इनके नाम भी याद होंगे, और इनके examples भी याद होंगे, तो अब हम next video में start करेंगे, हमारे first topic के साथ, biodiversity के साथ, तो complete course के लिए Magnet Brings Plus में जरूर अपग्रेड करें, और इस topic के notes आपको available हैं हमारी official website पर, magnetbrings.com पर, thank you for watching. Hello everyone, आज हम इस video में start करने वाले हैं हमारा chapter, diversity in living organisms का first topic जो की है biodiversity, previous video में हमने एक introduction देखा था कि कौन कौन से topics हम इस chapter में cover करने वाले हैं, आज हम इस video में start करेंगे इसके first topic के साथ, biodiversity के साथ, So welcome to magnetbrings, मैं हूँ भी भूती खरें, तो चलिए start करते हैं, आज का हमारा topic biodiversity, सबसे पहले तो मैंने आपको previous video में बता दिया था कि diversity क्या होती है, जो अलग-अलग varieties हमें देखने को मिलती है, उसी को हम कहते है diversity, living organisms भी अलग-अलग type की होते हैं, तो इसलिए हमने नाम रखती ह या उनका diversity in living organisms, अब biodiversity क्या होती है, इसके basic definition हम देखते हैं, variety of life forms found in a particular region, एक particular region में जो अलग-अलग type के हमें living organisms या फिर हमें life forms देखने को मिलते हैं, उसी को हम कहेंगे उस particular region की biodiversity, क्या बताया है मैंने आपको? एक particular region में अलग-अलग type के जो living organisms या जो life forms हमें देखने को मिलती हैं, उसी को हम कहेंगे biodiversities particular region की, ठीक है? अब हमारी earth में 1.7 to 1.8 million organisms exist करते हैं, रहते हैं, बहुत से ऐसे organisms ऐसे हैं, जिनको हमने कभी देखा ही नहीं है, क्यों नहीं देखा? इसके दो reasons हो सकते हैं, एक तो को होंगे microscopic, microscopic मतलब की इतने छोटे होंगे कि हम उन्हें बिना microscope के देख नहीं सकते, अब हम हर कहीं तो microscope और magnifying glass लेके नहीं जाते हैं, कि जहां हमें कुछ देखने को मिला, हमने तुरांत magnifying glass लगाया और देख लिया, नहीं, तो कुछ organisms ऐसे होते हैं, इतने जादा छोटे ह होते हैं, कि उनको हम naked eyes से नहीं देख सकते, हमें जरुवत होती है microscope की, ठीक है, ये एक reason हमें समझ में आ गया, कि क्यों हमने बहुत सारे living organisms को देखा ही नहीं है, दूसरा reason क्या हो सकता है, वो कुछ ऐसी जगा पे रह सकते होंगे, जहां पे living, हम human beings या कोई other animal नहीं जा सकता जैसे कि जंगल में जाकर हम survive नहीं कर सकते, लेकिन हा, जो animals है वहाँ पे, वो हमने देखे हुए, हमने tiger देखा है, lion देखा है, जिराफ देखा है, ये सब wild animals हम देख सकते हैं, लेकिन कुछ organisms ऐसे भी होते हैं, जो की extreme climatic conditions में होते हैं, extreme मतलब की thund याने की इतनी thund की minus degrees में temperature जा रहा है, minus 50, minus 60, ऐसे temperature में भी organisms रहते हैं और successfully survive करते हैं, कुछ organisms ऐसे भी होते हैं, जो की बहुत high temperature पे रहते हैं, hot springs में कुछ organisms पायर जाते हैं, जहाँ पे हम human beings की life possible नहीं हैं, ठीके, तो ये दो reason हो सकते हैं, कि इतने सारे, इतने सारे 1.7 to 1.8 million organisms present हैं, लेकिन हमने कभ देखा नहीं है, ठीके, लेकिन एक बात मैं आपको बताओं, देखा नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी कोई importance नहीं है, जितने भी living organisms अर्थ पे exist करते हैं, सब की अपनी एक importance होती है, जैसे कि हमने बोला कि lion और tiger extinct हो रहा हैं, हो जाने दो, क्या जाता हैं, डाइनोस को, लेकिन हमने pictures में देखा है, उनके उपर movies भी बनी है, तो कोई बात नहीं, हमारी जो next generation आएगी, उसका भी हम lion और tiger की pictures देखा देंगे, उनके उपर movies बना देंगे, क्या जरूवत है उनको बचाने की? है जरूवत बचाने की, क्यों? क्योंकि कहीं न कहीं, जितने भी living organisms Earth पे हैं, सब एक दूसरे से interrelated है, सब को एक दूसरे का काम पड़ता है, हमें नहीं पता कैसे, लेकिन पड़ता है, जैसे कि सारे living organisms involve होते हैं food chain में, ठीके, food chain क्या होती है? एक organism ने दूसरे को खाया, दूसरे ने तीसरे को खा लिया, तीसरे ने चौते organism को खा लिया, जब बहुत सारी food chain आकर के combine हो जाती है, तो उसे हम कहते हैं food web, याने कि food chains ने क्या बना लिया, एक जाल बना लिया, ठीके, और उसको हमने नाम दे दिया food web, अब आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे बहुत सारी food chains है, ठीके, जैसे कि पहली chain देखते हैं, यह है एक ट्री, ट्र एक को कौन खाता है, हिपोपोटेमस खाएगा और जिराफ खाएगा, और दोनों को कौन खा जाएगा, लोयन खा जाएगा, अब मैं अगर आपसे बोलू कि लोयन हटा दो, क्या दिक्कत है, अच्छी बात है ना, ना कोई होगा जिराफ को खाने के लिए, ना को होगा कोई ह लेकिन नहीं, अगर ये नहीं होगा, तो इन दोनों की का जो नंबर है, जो population है, वो बहुत बर जाएगा, यानि की population को कंट्रोल करने के लिए भी हमें लौयन की जरूरत है, कहने को वो उसका शिकार करेगा, अच्छा नहीं लगेगा देखने में, है ना, क्यों फालतो में बि जाएगी, तो बाकी जानवर कहां जाएगे भई, जंगल के, तो क्या बताया मैंने आपको, ये हो गई हमारी एक food chain, पेड था, पेड को किसने खाया, पत्तियों को किसने खाया, जिराफ ने खाया, जिराफ को किसने खा लिया, लौयन ने खा लिया, फिर इसके बाद में हम किसने खाया, स्क्वेरल को किसने खाया, वल्चर ने खा लिया, ये एक पूरी food chain है, दूसरी तरफ हमने क्या देखा, फिर से हमने पेड देखा, पेड में हमने देखा, पेड को किसने खाया, डियर ने खा लिया, डियर को किसने खाया, लेपड ने खा लिया, अब अगर मैं होगा तो फिर लेपरड किसको खायगा है ना तो एक की कमी के कारण उसको खाने वाला और वह जिसे काता है दोनों चीज़ें अफेक्ट ओ रहे हैं यानि की यानि अच्छा चलो ठीक है इन इन दोनों को ना हटाके मैंने ट्रीस को हटा दिया तो अब जब ट्रीज ही नहीं रहेंगे तो कौन खाऊएगा और यह जो दियर है अपने पास वह किस ठीज कोख़एगा पता नहीं दियर नहीं रहेंगे तो लेपर्ड कहाँछे रहेगा, यानि कि हर एक living organism जिसको हमने देखा हो, चाहे ना देखा हो, हमेशा हमारे लिए वो जरूरी है, क्योंकि वो food chain, food web का एक पार्ट होता है, तो इसे लिए सभी living organisms हैं, जरूरी हमारे लिए, फिर इसके बाद में ये जो living organisms होते हैं, ये differ करते हैं एक दूसरे के साथ, क बैक्टीरिया हमने देखा था, माइक्रोस्कोपिक होता है, उसको आप कंपेर कर दो elephant के साथ, कितना बड़ा animal है वो, और कहां एक माइक्रोस्कोपिक बैक्टीरिया, दोनों living organism हैं, लेकिन जरा दोनों की shape और size में तो फरक देखो, ठीक है, फिर इसके बाद में color भी depend करते ह हैं, color भी change होते हैं, विससी बात है, butterfly को देख लो, butterflies कितनी अलग-अलग color की होती हैं, है ना, है वो सभी एक ही, butterfly ही है, लेकिन color देखो, कितना अलग-अलग होता है सबका, फिर इसके बाद में pattern अलग होता है, internal structure अलग होता, फिर इसके बाद में habitat, जहां वो रहते हैं, वो खाना खाते हैं वो, कहां से derive करते हैं वो, वो भी अलग होता है, फिर इसके बाद में उनका behavior, कैसा उनका behavior है, क्या nature है, वो भी जो है ना, vary करेगा, और इसके बाद में external appearances और extra, यानि कि सभी living organisms, जो इतने सारे present हैं, हमारी earth में, एक दूसरे से interrelated तो होते हैं, है ना, जैसे हमने food chain और food web पड़ा हमने, लेकिन वो आपस में different भी होते हैं, कैसे vary करेंगे, color में, size में, shape में, structure में, external appearance में, internal structure में, habitat में, है ना, बहुत सारी चीजों में, वो एक दूसरे से differ भी करते हैं, तो ये हुआ हमारा biodiversity, biodiversity क्या होती है, एक particular region में, जो various life forms देखने को मिलती हैं, उ हमारी earth में 1.7 to 1.8 million organisms present होते हैं, सभी living organisms एक दूसरे से different होते हैं, shape, size, structure में, internal, external structure में, color में, habitat में, behavior में, etc. लेकिन सभी एक दूसरे से interrelated होते हैं, कैसे हमने अभी food chain का और food web का हमने एक example देखा था, कि कैसे हम किसी भी एक food chain में, अगर एक organism को, living organism को गायब कर दे, तो उससे जुड़े जितनी भी living organisms हैं, वो affect हो जाते हैं, right? तो जरूरी नहीं है कि सभी living organisms को जिनको हमने देखा है, हमारे लिए सिफ वही important हो, जिनको हमने नहीं भी देखा है, वो भी important होते हैं, हमारी gut में, याने की small intestine में, large intestine में भी bacteria present ह होते हैं, जिने हम कहते हैं good bacteria, अब हमने कभी intestine के अंदर गुसके नहीं देखा, है ना, लेकिन फिर भी present हो है, और वो कहलाते है good bacteria, क्यों? क्योंकि वो हम जो खाना खाते हैं, उसके digestion और absorption में help करते हैं, जब हम कभी बिमार पड़ते हैं, तो bacteria हमारे body में, जो pathogenic bacteria होता है, ज bad bacteria के साथ, यानि की pathogenic bacteria के साथ, जो की disease cause करने आया है, उसके साथ में जो अच्छे bacteria है ना, वो भी चले जाते हैं, मर जाते हैं, तब क्या होगा, डॉक्टर फिर हमको अलग से दवाई देंगे, probiotics देंगे, जिसमें की good bacteria होते हैं, और वापस उनको जब हम अपनी body में ले, तो वापस वो हमारी intestine में आ जाएं, क्यों? क्योंकि वो bacteria हैं हमारी body के लिए useful, है ना, तो इतने living organisms हैं, जिनको हमने कभी देखा नहीं हैं, लेकिन फिर भी हमारे लिए बहुत important होते हैं वो, तो इस video में हमने पढ़ा biodiversity, अब हम next video में start करेंगे, living organisms का classification की classification क्यों किया जाता ह हैं और कैसे किया जाता है, राइट, complete course के लिए Magnet Brains Plus में जरूर अपग्रेड करें और इस topic की notes आपको available हैं हमारी official website पर, magnetbrains.com पर, thank you for watching, hello everyone, आज हम इस video में पढ़ने जा रहे हैं, classification of living organisms, जो की है हमारे chapter, diversity in living organisms का second topic, राइट, so welcome to Magnet Brains, मैं हूँ विभूती खरे, तो चलि classification of living organisms, देखो, इसको समझने के लिए, आज मैं बनती हूँ एक school teacher, ठीक है, और मेरे पास बहुत सारे बच्चे हैं, अब मुझे दो games खिलाने हैं, एक मुझे sport चाहिए है, cricket का करवाना है, दो matches करवाने, एक कराना है मुझे cricket का, और एक कराना है मुझे basketball का, अब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं किस बच्चे को कौन सी टीम में भेजू, जब मैंने बच्चों से पूछा, तो बच्चों ने बोला कि मैम हमें तो दोनरी पसंद है, चाहे तो आप हमें basketball टीम में डाल दीजे, चाहे आप हमें cricket टीम में डाल दीजे, अब मैं हो गई बिल्कुल confused क कि अब मैं क्या करूँ, कौन से बच्चे को basketball टीम में भेजू या कौन से बच्चे को मैं cricket टीम में भेजू, फिर मैंने अपना दिमाग लगाया, मैंने बोला कि क्यो ना मैं लंबे बच्चों को basketball टीम में डाल दू और जिनकी हाइट थोड़ी कम हैं, उनको मैं cricket टीम में ड क्रिकेट टीम में तो यहां पे मैंने क्या किया इतने सारे बच्चों को उनकी हाइट के बेसिस पे दो टीम्स में डिवाइड कर दिया यानि कि यहां पे मैंने कर दिया classification किसके basis पे height के basis पे यानि कि बहुत सारे वच्चे थे उनको दो groups में दो teams में मैंने divide कर दिया किसके basis पे height के basis पे classification भी यही होता है previous video में हमने पढ़ा था biodiversity के बारे में जहां हमने देखा था कि हमारी earth पे 1.7 to 1.8 million living organisms होते हैं ठीक है अब हर एक organism को अलग study करना बड़ा मुश्किल हो जाता है तो आये हमारे scientists उन्हों ने बोला कोई दिक्कत की बात नहीं है एक काम करते हैं इनको हम classify कर देते हैं याने कि इनको अलग-अलग categories में या अलग-अलग classes में डाल देते हैं ठीक है तो उन्होंने क्या कर दिया classification किया है similarly classification की definition क्या आई arrangement of organisms into categories जब हम living organisms को categories में divide कर देते हैं उसी को हम कहते हैं classification अब classification को कोई basis तो होना चाहिए ना जैसे जब मैं school teacher बनी थी तो मैंने क्या क्या था height के basis पे बच्चों को दो teams में divide कर दिया था उसी तरह से classification भी बेज होता है on similarities और dissimilarities between living organisms याने कि ऐसे living organisms जो की कुछ similarity शो करते हैं कुछ समानताय रखते हैं आपस में उनको एक category में डाल देते हैं और वो living organisms जो की उनके साथ match नहीं करते ठीक है उनके बीच में dissimilarities होती हैं उनको अलग group में कर देते हैं याने की समानताय याने की similarities and dissimilarities के basis में living organisms का classification या फिर उनको categories में डाला जाता है फिर third point क्या होता है helps to explain unity in diversity ठीक है एक तरफ तो हमने classify कर दिया है लेकिन सभी living organisms है तो biodiversity के ही पार्ट है ना तो सभी living organisms के बीच में एक unity को भी explain करने की कोशिश करता है कि माना हमने अलग अलग categories में रख दिये हैं लेकिन एक category बनी कैसे उन living organism से बनी जो की आपस में एक दूसरे से मिलते जूलते हैं ठीक है तो यहां पर diversity में हमने unity भी दिखा दी माना divide किया है लेकिन हर एक class में जिसमें हमने living organism को divide किया है उसमें जो living organisms हैं वो एक जैसे ही है तो यहां पर हमने क्या show कर दिया unity and diversity फिर इसके बाद में classification of life forms is related to evolution अब अगर आपने introductory video पढ़ा होगा इस chapter का तो आपको पता होगा कि यह हमारा था third topic इस chapter का कि क्या relation होता है classification में and evolution में इस stage पर आप बस इतना ध्यान रखिए classification क्या होता है और वो related होता है evolution से अब वो कैसे होता है यह हम पढ़ेंगे next video में third last point क्या बोलता है Charles Darwin first described idea of evolution in 1859 in his book The Origin of Species Charles Darwin आया थे यह एक scientist है जिन्होंने इनकी एक book थी The Origin of Species यह वाली इनकी एक book थी 1859 में आय थी इन्होंने ही describe किया था evolution को इन्हीं को सबसे पहले idea आया था कि evolution नाम की भी कोई चीज होती है फिर हमने यह पता लगाया कि evolution declassification से related होता है कैसे वो हम पढ़ेंगे next video में अभी मैंने आको क्या पताया अभी यह मैंने आको पताया classification of living organisms जो कि क्या होता है अलग-अलग living organisms को सभी living organisms को अलग-अलग classes में या categories में divide करने की process को हम कहते हैं living organisms यह division या यह classification किस पर based होता है तो वो based होता है organisms के बीच में जो similarities होती है और जो dissimilarities होती है माना हमने living organisms को अलग-अलग categories में categorize कर दिया है लेकिन तब ही वो unity show करेगा कैसे? क्योंकि जैसे मैंने बनाई एक category A और दूसरी बनाई B ठीक है? अब जैसे जब मैं school teacher बनी थी तो मैंने क्या बोला था? कि जो basketball team में जो बच्चे होंगे वो लंबे होंगे और जो cricket team में जो बच्चे होंगे उनकी height होगी थोड़ी कम याने कि जो basketball team में बच्चे होंगे वो सब कैसे होंगे? लंबे होंगे तो उनके बीच में unity आ गई न, वो सब कैसे होंगे, एक जैसे होंगे, उसी तरह से जब हम living organisms को अलग-अलग categories में categorize करते हैं, तो एक category में, यानि कि A category में आने वाले जो living organisms होते हैं, वो होंगे एक जैसे, उनमें होंगी similarities, और जो B category में living organisms आएंगे, वो भी एक जैसे होंगे, लेकिन A से different होंगे, A से different होंगे, लेकिन B में जो जितने भी present होंगे, वो एक जैसे होंगे, A में जो present होंगे, ठीक है, वो एक जैसे होंगे, और B में जो present होंगे, वो एक जैसे होंगे, लेकिन आपस में different होते हैं, तो यहाँ पे unity and diversity को भी explain कर दिया गया, फिर इसके विन को आया था और उन्होंने 1859 में अपने बुक The Origin of Species में यह आइडिया हमारे साथ शेयर किया था अब किस तरह से classification related होता है evolution के साथ यह हम पढ़ेंगे next विडियो में कब्ली कोर्स के लिए MagnetBrands Plus में जरूर से इस अपग्रेड करें और इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल है हमारी ओफिशल वेबसाइट पे MagnetBrands.com पर Thank you for watching Hello everyone, आज हम इस विडियो में पढ़ने वाले हैं Relations between Classification and Evolution हमने स्टार्ट किया था Class 9th Biology का 3rd Chapter Diversity in Living Organisms जिसमें अभी तक हम दो टॉपिक्स कवर कर चुके हैं एक हमने पढ़ा था Biodiversity और एक हमने पढ़ा Classification of Living Organisms आज के इस विडियो में हम पढ़ेंगे कि Classification और Evolution के बीच में क्या relation होता है So Welcome to MagnetBrands, मैं हूँ विभूती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक Classification और Evolution के बीच में क्या relation होता है तो देखो, सबसे पहले Classification को तो हमने अच्छे से समझ लिया था प्रीवेस विडियो में कि क्या होता है Organisms को अलग-अलग Categories में Categorize करना on the basis of similarities and dissimilarities present in them उसी को हम कहते हैं Classification, right? अब ये Evolution क्या है? ये एक नया term है तो चलो, सबसे पहले Evolution को ही समझते हैं देखो, Evolution का मतलब होता है कि Living Organisms में Time के साथ-साथ उनकी Body में कुछ Changes आते जाए ये Changes क्यों होंगे? क्योंकि उनके बाहर का जो Environment है यानि कि जो External Environment है वो Change होता जा रहा है जिसके कारण उस External Environment में Survive करने के लिए उनको अपनी Body में कुछ Changes करने पड़ेंगे तब ही वहाँ पे वो Survive कर पाएंगे इसी को हम कहते हैं Evolution Evolution क्या है? एक ऐसी Process है जिसमें कि External Environment के Change होने के कारण Organism की Body में भी Changes आते हैं ताकि वो उस External Environment में Successfully Survive कर पाएं जी पाएं ठीके? उसी को हम कहते हैं Evolution और ये होता है एक Time के साथ-साथ ऐसे नहीं कि एक दिन में जो हैं Evolution हो गया धीरे-धीरे, Step by Step कई साल लग जाते हैं Evolution की Process को Complete होने में तो क्या मैंने आपको बताया अभी Evolution क्या है? एक ऐसी Process जहां पर Organism की Body में कुछ Changes होती हैं, कुछ Modifications होते हैं किसके Respect में? क्योंकि External Environment उनके बाहर का जो Environment है वो Change हो रहा है जिसके कारण उनको वहाँ पर Survive करने में दिक्कत हो रही है तो उनको वहाँ पर कुछ Changes अपनी Body के अंदर लाने पड़ेंगे और ये Changes बहुत ही Gradually होंगे ऐसा नहीं होगा कि एक दिन के अंदर या एक घंटे के अंदर ये Changes आ जाएं इस पूरी Process को हम क्या कहेंगे? Evolution कहते हैं Evolution एक होती है Complex Process और Time Taking होती है एक Example से इसे हम समझते हैं ऐसा माना जाता है कि जो जिराफ्स थे पहले आज जब हम जिराफ्स को सोचते हैं हम इसकी एक Image Draw करते हैं कि जिराफ्स जिसकी गर्दन बहुत लंबी होती है ऐसा माना गया है कि पहले के टाइम पे जो जिराफ्स होते थे उनकी गर्दन इत्ती लंबी नहीं होती थी वहुती नॉर्मल होती थी फिर क्या हुआ? evolution हुआ याने कि धीरे धीरे पेडों की जो लंबाई है वो बढ़ती गई जिराफ क्या खाते हैं? पेडों की पतिया खाते हैं ठीक है? क्या हुआ? दीरे-धिरे पेडों की लंबाई बढ़ती गई, अब उनकी पहुच से उपर हो गई, पेडों की पत्तियं, तो क्या हुआ, वो अपनी गर्दन को स्ट्रेच करने लगे, खीचने लगे, पत्तियों को खाने के लिए, इस वज़े से क्या हुआ, धीरे-धीरे उनकी गर्दन ल इनकी गर्दन है लंबी और जो पीछे खड़ा न छुके इस बैचारे की गर्दन है चोटी तो जो लंबे जिराव्स है वो तो पत्या खा पा रहे हैं असानी से लेकिन जिसकी गर्दन चोटी है वो नहीं खा पा रहा और ultimately क्या हुआ वो मर गया यही होता है evolution evolution में क्या हुआ पेडों की height पहले छोटी थी इसलिए जिरावस की जो गर्दन थी जो neck था वो छोटे छोटे थे ठीक है normally वो पेड से पतियां खा लेते थे फिर क्या हुआ पेडों की height बढ़ने लगी पतियां उनकी पहुंच से दूर हो जिसकी वजह से उनकी जो neck है वो वहाँ तक पहुच नहीं पाते थे और वो अपनी गर्दन जो है ना stretch करने लगी जिसके कारण उनकी गर्दन लंबी हो गई तो ऐसे जिरावस जिनकी गर्दन लंबी हो पाई वो तो survive कर पाए है ना उन्होंने तो उनकी गर्दन लंबी हो तो जो लंबे लंबे पेर थे वहां से उन्होंने पतिया खा ली और सर्वाइब कर लिया लेकिन ऐसे जिराफ जिनकी गर्दन लंबी नहीं हो पाई वो अल्टीमेटली उनकी क्या हो गई? डेथ हो गई इसी को हमने बोला evolution अब ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में पेरों की हाइट लंबी हो गई जिराफ को पता चला कि अरे बापरे पेर तो लंबे हो गई हम छोटे पड़ रहे हैं अब एक काम करेंगे कल जब आएंगे न हम तो अपनी गर्दन जना stretch करके आएंगे ताकि हम लंबे पेड़ों की पत्तियां खा लें नहीं यह बहुत ही gradually हुआ है धीरे धीरे हुआ है धीरे धीरे पेड़ों की हाइट बड़ी उसी दरह से जिराफ की जो नेक है जो गर्दन है वो धीरे धीरे जो हैना लंबी हुई है तो यह हुआ एक बेसिक एक्जांपल किस चीज का evolution का evolution समझ में आ गया होगा क्या बताया मैंने evolution एक ऐसी प्रोसेस है जहां पर organism की body में कुछ changes होते हैं modification होते हैं किसके respect में external environment के respect में क्योंकि उनके बाहरी वातावरण में बदलाव हो रहे हैं कुछ changes हो रहे हैं जिसके कारण वो अभी उनका जो जो normal structure था उसमें वो survive नहीं कर पा रहें तो वो क्या करेंगे अपनी body में कुछ changes लेके आएंगे जिसके कारण वो अपने external environment में survive कर पाएं ठीके इसको हम कहते है evolution और यह बहुती gradual होती है धीरे धीरे होती है time taking होती है इसका हमने बहुत अच्छे example क्या पड़ा जिराफ पड़ा जिराफ में हमने क्या पड़ा कि उनके जो वो पेड़ खाते थे उनकी height बड़ी हो रही थी याने कि उनका external environment change हो रहा था पेड़ों की height बड़ी वो रही थी जिसके कारण उनकी गर्दन भी लंबी हो गई पहले नहीं होता था ठीक ना पहले उनकी नेक था वो छोटे बताई है step by step बताई है और यह evolution बहुत ही gradual होती है ठीक है अब इसी evolution के basis पे classification किया गया हम previous video से यही पढ़ते आ रहे हैं कि relation होता है evolution के बीच में और classification के बीच में classification मतलब समझ में आया था organisms को दो categories में divide कर देना उनकी similarities के basis पे अब हमने evolution भी पढ़ लिया अब दोनों में जड़ा relation बिठाते हैं क्या relation है देखो इस evolution के basis पे organisms को दो categories में categorize किया जाता है एक होते है primitive organisms और दूसरे होते है advanced organisms primitive organisms कौन हुए वो organisms जिनके पास ancient body designs थी पुराने जमाने की जो body designs थी उनको हमने बोल दिया primitive organisms और इसके बाद में हुआ evolution evolution याने की उनका external environment change हुआ जिसके कारण उनकी body में changes और modification आये और इसी वज़ा से उनकी body क्या हो गई advanced हो गई और उन body को हमने क्या बोल दिया advanced organisms बोल दिया याने की recent body designs याने अभी उनकी body के जो designs है उनके basis पे उनको हमने क्या नाम दे दिया advanced organisms नाम दे दिया तो यह हुआ relation classification और evolution के बीच में ठीके evolution से क्या हुआ organism की body में changes आये और इसी का फायदा उठाते हुए हमने organisms को दो categories में categorize कर दिया किस-किस में primitive organisms and advanced organisms primitive मतलब कौन से जिनकी body में पुराने जमाने के structures थे ठीक है और advanced कौन से जिनमे evolution हो चुका है और उनकी body में changes आ चुके है modifications आ चुकी है जिनके कारण उनकी body जो है advance हो गई है new designs आ गई है उनकी body में ठीक है तो यह relation हुआ किसके बीच में classification and evolution के बीच में ठीक है अब हम बात करते हैं छोटे से topic की जिसका नाम है taxonomy टेक्सोनोमी क्या होता है यह होती है एक branch of science जो कि किसके साथ deal करती है identification, nomenclature, classification of organisms यानि कि यह है एक branch of science जो कि living organisms को सबसे पहले तो identify करेगी पता करेगी कि हाँ यह एक living organism है इसके बार में नाम करण करेगी यानि कि उनका नाम रखेगी और फिर finally उसका classification कर देगी अलाग-अला classes में उनको divide कर देगी on the basis of similarities present in them उनके बीच में जो भी similarities है या dissimilarities है उसके basis पे उन organisms को वो classify कर देगी ठीक है तो एक question आता है कि father of taxonomy कौन है सबसे पहले taxonomy का जो concept है वो कौन लेकर आये थे तो वो थे linear यह है linear sir जिन्होंने जिनको father of taxonomy बोला जाता है क्यों क्योंकि taxonomy का concept यही लेकर के आये थे फिर इसके बाद में इन्होंने binomial system of nomenclature डवलक किया था यह है बड़ा ही interesting topic जो की हम cover करेंगे next वीडियो में जो की होगा binomial system of nomenclature इन्होंने सबसे पहले taxonomy का concept जो है ना ढूंडा था और इसके बाद में हर एक living organism को का नामकरण किया था नामकरण कैसे किया था binomial system of nomenclature से तो हमने क्या पढ़ लिया taxonomy जो की है एक science की branch जो कि किसके साथ deal करती है और और इन्होंने ही binomial system दिया है nomenclature का अब यह क्या होता है बहुत interesting है यह हम पढ़ेंगे अपने next वीडियो में इस वीडियो में हमने क्या देख लिया हमने देख लिया classification और evolution के बीच में क्या relation होता है किस तरह से evolution होता चला गया और इसी का फायदा उठाया हमने और living organisms को दो categories में divide कर दिया एक को हमने बोला primitive और एक को हमने बोल दिया advanced organisms जो evolution के पहले के organisms थे जिनकी body में changes नहीं आ पाए उनको हमने बोल दिया primitive organisms और जो evolve हो गए ठीके उनको हमने बोल दिया advanced organisms राइट अब इसके बार में हमने क्या पढ़ा था taxonomy पढ़ा था अच्छा हमने evolution का अच्छा से example भी देखा था जिराफ का है ना फिर इसके बार में हमने पढ़ा taxonomy कैसे living organisms को identify करके नाम देके उनको classify कर देते हैं father of taxonomy कौन है sir linear और इन्हों नहीं binomial system दिया था नॉमें ख्लेचर का अब यह क्या होता है यह हम पढ़ेंगे next वीडियो में राइट तो इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे new topic interesting topic complete course के लिए magnet brains plus में जरूर अपग्रेड करें और इस topic की नोट्स आपको available हैं हमारी official website पर magnetbrains.com पर thank you for watching Hello everyone आज हम इस वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं binomial nomenclature यानि की living organisms को नाम करंट करना उनका नाम देना हम पढ़ रहे थे class 9th biology का 3rd chapter diversity in living organisms जिसमें अभी तक हम cover कर चुके हैं biodiversity इसके बार में हमने पढ़ा था living organisms का classification फिर हमने पढ़ा की classification और evolution के बीच में क्या relation होता है उसके बार में हमने एक छोटा सा topic भी पढ़ लिया था taxonomy father of taxonomy कौन है? अब हम बात करते हैं इन्हीं linear sir ने binomial system of nomenclature दिया था याने कि किस तरह से living organisms को हम नाम दे वो बताया था तो इस वेडियो में आज हम वही पढ़ेंगे कि कैसे living organisms को नाम दिया गया तो चलिएं स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic binomial nomenclature से ठीके देखो ज़रूरी नहीं है कि मैं अपनी language में अगर किसी एक living organism का नाम लू तो आप भी वो समझ जाओ हो सकते हैं कि आपकी local language में वो कुछ और बोला जाता हो इंडिया में ही इतनी varieties हैं language जिसकी अलग-अलग languages में लोग बात करते हैं ठीके अब अगर हम पूरे world को consider करें तो फिर languages तो बहुत सारी होने वाली हैं तो क्या होगा कि अगर हम बात करना चाहेंगे loyan के बारे में या हम बात करना चाहेंगे पिकॉक के बारे में हमने बोल दिया कि एक नाम हमने दे दिया और अब जैसे human beings को कहते हैं homo sapiens अब homo sapiens अगर मैं बोलूँगी तो सामने वाला भी समझेगा कि मैं बात कर रही हूं human beings की तो यह जो homo sapiens है वो क्या है? एक है binomial nomenclature का part याने कि homo sapiens human beings को indicate करता है all over world जब एक standard name से living organism जाना जाएगा तो बहुत ही convenient हो जाएगा ठीक है? तो यह system किस ने दिया था? कहां से आया था? binomial nomenclature से आया था और इसको कौन लेकर आया था? sir, linear साय थे ठीक है? इसमें होता क्या है? सबसे पहले तो हम question पूछते हैं कि organisms को हम कैसे नाम देते हैं तो देखो, name of organism is made up of two words, genus and species अब अगर मैं आपसे पूछो आपका नाम तो आप क्या बताओगे? पहले आप अपना नाम बताओगे, फिर आप बताओगे अपना सरनेम जैसे मेरा नाम है विभूती खरे, विभूती है मेरा नेम और खरे है सरनेम अगर मैं सरनेम को पहले लिख दू और नेम को बाद में लिखूँ ये रहा नेम और ये रहा सरनेम सरनेम मैंने लिख दिया खरे और मेरा नाम क्या है? विभूती वो मैंने लिख दिया name के अंदर अब अगर मैंने किसी से बोला आपने मुझसे पूछा what's your name तो मैं बोलूँगी खरे अब खरे में तो मेरे पापा भी आएंगे मम्मी भी आएंगी, बेहन, भाई चाचा, चाची, दादा, दादी पूरी फैमिली आजाएगी भाई और अगर मैंने बोल दिया खरे विभूती तो आपको पता चलेगा कि मेरा exact name क्या है specific name क्या है विभूती उसी तरह से binomial nomenclature जो है वो living organisms को एक नाम देगा और वो नाम किस से बनते हैं दो word से बनते हैं genus and species यहाँ पे जो हम living organisms का human beings का जो सरनेम होता है वो सरनेम कहलाता है genus क्या कहलाएगा जीनस कहलाएगा और जो हम human beings में जो name होता है उसे हम क्या कहेंगे species कहेंगे क्या कहेंगे यह species कहेंगे राइट क्या बताया मैंने आपको कि living organism का जो नाम है नाम बनता है दो वर्ट से जीनस and species जीनस क्या होता है परसन के सरनेम को रिप्रेजेंट करेगा और can be shared by number of closely related organisms जैसे मैंने आपको example दिये था कि अगर मैंने बोल दे कि मेरा नाम खरे है तो उसमें मेरे पापा ममी पूरी फैमिली आ जाएगी है ना उसी तरह से अगर मैं सिफ जीनस बोलूँगी तो जीनस में वो सारे organisms आएंगे जो की आपस में कहीं न कहीं related होते हैं एक जैसे होते हैं और अगर मैंने जीनस के साथ species लगा दिया तो species क्या इंडिकेट करता है परसन का नाम और वो क्या बताएगा specific to the organism species केवल एक ही organism की होती है जीनस बहुत सारे organism share कर सकते हैं यानि कि एक जीनस closely related organism share कर सकते हैं लेकिन जो species होती है वो species केवल एक particular ये specific organism की होती है अगर मैंने बोल दे कि एक particular organism की species है X तो वो X species कोई और organism share नहीं करेगा और अगर मैंने बोल दे कि एक organism की जीनस है Y तो ये जीनस काफी सारे organisms जो की एक दूसरे से similar होते हैं वो share कर सकते हैं तो binomial nomenclature क्या बोलता है कि ये एक ऐसा हम living organisms को नाम देंगे जो की all over world उसी नाम से जाना जाएगा basically वो होगा एक standard नाम फिर इसके बाद में वो नाम बनते हैं दो word से एक होता है जीनस और एक होता है species जैसे मैंने आपको अपना example दिया था मेरा नाम है विबूती खरे ठीके जीनस क्या represent करता है वो represent करता है person का सरनेम अगर मैंने बोला कि मेरा नाम है खरे तो खरे में मेरी पूरी family आ जाएगी मम्मी पापा भाई बहन बहुत सारे लोग और अगर मैंने बोल दिया विबूती याने की विबूती हुआ मेरा specific name तो species किसको represent करता है person का name और जीनस को कई सारे members share कर सकते हैं जोकि एक दूसरे से similar होते हैं जैसे की खरे जो की मेरा surname है इस सरंडेम को बहुत सारे लोग share कर सकते हैं ममी पापा भाई बहन वगे रहा ठीक है लेकिन मेरे नाम को शेर नहीं कोई कर सकता मेरा नाम है विबूती तो और किसी का नाम घर में विबूती नहीं हो सकता, उसी तरह जीनेस भी काफी सारे living organisms जो की similar होते हैं, related होते हैं दूसरे से वो share कर सकते हैं, लेकिन species को सिर्फ और सिर्फ एक ही organism का होता है, specific होता है कोई और living organism उसको आकर के share नहीं कर पाएगा, right? अब इसके बाद में इसका एक example है, देखो, हमारे पा पास tiger और हैं हमारे पास leopard, ठीक है? यह हुए इनके common names, जैसे हमने इसको lion बोला, हो सकता, बहुत से लोगों को lion पता भी हो, ठीक है? फिर हमने tiger बोल दिया और leopard बोल दिया, अब हम इनका binomial nomenclature देखते हैं कि कैसे इनको एक हर तीनो living organism को एक standard नाम दिया गया, कैसे? जैसे क यह हमने बोला, lion को हम बोलते हैं panthera Leo, ठीक है? Tiger को हम बोलते है panthera Tigres, और इसके बाल में leopard को हम बोलते है panthera Pardus. क्या-क्या बता दिया मैंने? लॉयन को हमने बोला पैंथरा लियो ताइगर को हमने बोला पैंथरा टिगरिस और लेपर्ड को मैंने बोल दिया पैंथरा पार्डस अब देखो हर एक नाम जो है वो दो वर्ड से बना है पहला जो नाम होगा वो होगा हमेशा जीनस अब देखो मैंने आपको क्या बताए था जीनस जो होता है उसको closely related animals या living organism share कर सकते हैं तो देखो तीनों ने जो जीनस है वो share कर लिया तीनों का जो नाम है start किसे हो रहा है same जीनस के साथ हो रहा है panthera के साथ start हो रहा है अगर मैं अब मैं बोलू कि मेरे सामने panthera खड़ा है तो आपको समझ में नहीं आएगा कि tiger है कि lion है कि leopard है और अगर मैंने बोल जया कि भाई मेरे सामने panthera tigres है तो आप समझ जाओगे कि अच्छा आपके सामने tiger खड़ा है तो genus कई सारे closely related organisms share कर सकते हैं लेकिन जब हम बात करते हैं species की जैसे की lion की species क्या है Leo है ठीक है tiger की क्या है tigres है और leopard की क्या है pardus है तो अगर species की में बात करूँ तो click हो जाएगा आपको कि अच्छा मैं इस particular living organism की बात कर रही है ठीक है अभी आपको इतना समझ में आया होगा कि binorbid nomenclature क्या होता है living organisms को एक standard नाम दिया जाता है ताकि all over world उसे उसी नाम से जाना जाए ठीक है हर एक word दो हर एक नाम दो से मिलके बनता है genus and species जैसे कि हमने example देखा था पाइगर लॉयन और लेपर्ड का लॉयन में हमने देखा था कि जो जीनस है तीनों के जीनस एक ही है पैंत्रा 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 ठीक है लेकिन जो जो हमारे जो species है वो तीनों ही एनिमल्स के अलग-अलग है याने कि जो जी related organism एक जीनस को closely related organism share कर सकते हैं लेकिन जब हम बात करते हैं species की तो वो specific होती है केवल एक ही organism के लिए ठीक है इसका example मैंने आपको अपने नाम से दिया था खरे क्या होगा एक जीनस होगा और मलब जो surname है ठीक है वो क्या represent करेगा जीनस को ठीक है और जो मेरा नाम होगा नेम ह होगा वो रिप्रेजन करेगा species को इतना आपको समझ में आ गया आप कुछ rules होते हैं इन नाम को लिखने के लिए क्या-क्या rule होते हैं तो देखो genus is always written first हमने अभी जो example देखा था ठीक है तीनों में हमने सबसे पहले genus ही लिखा था पैंतरा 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 तो यह एक rule हो होता है ठीक है जिसमें की सबसे पहले जब हम नाम रखते हैं देते हैं living organism का तो सबसे पहले हम क्या रखते हैं उसका नाम सबसे पहले genus लिक्ते हैं और इसके बाद में हम species लिक्ते हैं ठीक है Genus का first letter हमेशा capital letter होगा और species का जो first letter होगा वो small letter से शुरू होगा, ठीक है? ये भी हमने point cover कर लिया Both names are printed in italics अगर आप उसको print करोगे तो italics में लिखे जाएगे italics क्या होते हैं? थोड़ा सा tilted हो जाते हैं letter ठीक है? जैसे मैंने लिख दिया I ठीक है? ये मैंने लिखा normally लेकिन अगर मैं इसको बोलू कि ये है एक genus या है एक species और अगर मुझे इसको print करना है तो मैं कैसे लिखूँँगी? इसको मैं italics में लिखूँँगी थोड़ा सा tilt करके लिखूँँगी इस तरह से दोनों में है ना difference? है ना? उसी तरह से जो genus और जो species है उनको हमेशा दोनों नाम को italics में ही print कराया जाता है जब वो printed होते हैं, printed form में आपके पास आएंगे तो हमेशा italics में लिखे होने चाहिए फिर इसके बाब में जब हम इनको हातों से लिखते हैं तो क्या होता है, should be underlined इनको हमें underline करना पड़ता है जैसे यहाँ पर मैंने लिखा था I ये वाला जो I है ये आपके पास आया एक printed form में ठीक है? लेकिन जब मैं इसको लिखूंगी तो मुझे हमेशा इसको underline करना पड़ेगा ये rule होता है जीनस और स्पिशीज को लिखने के लिए ठीक है? फिर इसके बाद में specific names are unique understanding and followed all over the world ये तो हमने पढ़ी लिया है कि जो नाम रखे जाते हैं वो specific होते हैं और all over world समझे जाते हैं ठीक है? एक ही नाम से समझे जाते हैं और उन्हें लोग follow भी करते हैं जैसे कि हम example से समझ लेते हैं हमने जो previous example देखा था ये हमने देखा था है ना? पैंतरा हमने जो लिखा था सबसे पहले तो आएगा genus, फिर उसके बाद में आएगा species, दोनों में तीनों में ही ऐसा है, सबसे पहले आया genus फिर आया species, ठीक है? फिर इसके बाद में जो first letter होता है genus का वो हमेशा capital letter होता है और जो first letter होगा species का, वो हमेशा शुरू होगा small letter के साथ ठीक है? अब ये printed form में है इसलिए italics में लिखे हुए है थोड़ाँसा tilted उसमें लिखे हुए है manner में, ठीक है? और अगर मुझे इसको हाथ से लिखना होगा तो मैं कैसे लिखूंगी? जैसे मैंने लिखा panthera और मैं tiger को मैं loin को बताना चाहरी हूँ तो मैंने इसको लिख दिया leo अब मैंने इसको हाथ से लिखा है तो मैं क्या करूंगी? इनको अलग-अलग underline कर दूंगी अब आप ज़रा इसमें से मुझे ये बताओ कि कौन सा सही है सबसे पहले हम देखेंगे कि genus लिखा होना चाहिए तो हाँ ठीक है, सब में genus लिखा हुआ है शुरू में और उसके बार में आना चाहिए species, ठीक है, सभी में लिखा हुआ है फिर इसके बार में मैंने बोला कि genus का first letter start होना चाहिए किसके साथ? capital letter के साथ तो मैं देख रही हूँ कि यहाँ पे तीन सो तीन जो हमारे पास option है उसमें तो start हो रहा है capital के साथ और दो में start नहीं हो रहा है तो यहाँ पे D और E तो वैसे ही गलत हो गए क्यों? क्योंकि genus में हमेशा first जो letter है वो capital से start होना चाहिए फिर इसके बार में हम बात करते है species की, तो species का letter किस से start होना चाहिए? first small के साथ अब यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि C में तो capital के साथ start हो रहा है तो यहाँ पे मेरा C option भी गलत हो गया अब मेरे पास कौन बचा? A और B बचा ठीक है, genus और species से start होए है capital और small letter भी हमें देख लिया लेकिन अब यह मेरे पास printed form में है printed form में कैसे होने चाहिए? italics में लिखे होने चाहिए italics में दोनों में से कौन लिखा हुआ है B लिखा हुआ है याने कि ये वाला binomial nomenclature है मेरा सही और A भी है गलत आई बात आपको समझ में तो ये एक हमने question pattern में सभी rules को फिर से एक बार देख लिया ठीक है? तो इस वीडियो में हमने क्या-क्या पढ़ लिया? इसमें हमने पढ़ लिया कि bionomial nomenclature क्या होता है? कैसे living organisms को नाम दिये जाते हैं? standard नाम दिये जाते हैं? और उन नाम को लिखने के भी कुछ rules होते हैं ठीक है? और उसको हमने question form में answer भी कर लिया तो अब हम next वीडियो में पढ़ेंगे इस chapter का another interesting topic इस वीडियो में हम अभी तक इतना ही पढ़ेंगे right? So complete course के लिए MagnetBrainz Plus में जरूर अपग्रेड करें और इस topic के notes आपको available हैं हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे The Hierarchy of Classification यानि कि अभी तक हम पढ़ते आ रहे हैं कि हमने living organisms को scientists ने अलग-अलग categories में categorize कर दिया लेकिन वो कौन सी categories थी क्या ranks थी क्या hierarchy थी जिसमें हमने living organisms को scientists ने categorize किया था वही सब आज हम इस वीडियो में cover करेंगे तो अभी तक हमने इस chapter में diversity in living organisms में क्या-क्या पढ़ लिया है हमने पढ़ लिया है सबसे पहले biodiversity क्या होती है फिर classification क्या होता है classification और evolution में क्या relation होता है वो भी हमने पढ़ लिया फिर इसके बार में हमने binomial system of nomenclature भी पढ़ लिया जो ठीक है living organism को एक standard नाम दे देते हैं जो की all over world वो उसी नाम से जाना जाएगा अब हम पढ़ेंगे इसमें the hierarchy of classification so welcome to magnet brains मैं हूँ विभूती खरे तो चलिए start करते हैं आज का हमारा topic the hierarchy of classification देखो सबसे पहले तो आए थे तीन साइंटिस्ट कौन-कौन से Nurse Heckel कब 1894 में इसके बाद में आए Robert Whittaker 1969 में और आए Carl Woos 1997 में कौन-कौन आए Nurse Heckel, Robert Whittaker and Carl Woos ये तीनों साइंटिस्ट आए और इन्हों ने क्या किया living organisms को पाँच kingdoms में डिवाइड कर दिया kingdoms में कौन-कौन से सबसे पहले आया Monera ठीक है? सबसे पहले आया Monera फिर इसके बाद में कौन आया? Protesta फिर थर्ड कौन सा आया? Fungi फिर फोर्थ और फिफ्थ था Plante and Animalia ठीक है? याने कि तीन साइन्टेस्ट कौन-कौन से Nurse हैकल Robert विटेकर एंड काल वूस ये तीनों आये और इन्होंने जित्ते भी living organisms हैं अर्थ पे उनको classify कर दिया पाँच kingdoms में कौन-कौन से Monera Protesta Fungi Plante and Animalia नाम में Confused बिल्कुल मत होना डरने की बात बिल्कुल नहीं है हम आगे आने वाले विडियोस में इन सभी basically जितने भी हमने 5 kingdoms बोले हैं उन सभी को हम detail में पढ़ेंगे इन में जो organisms आते हैं उनकी क्या characteristics होते हैं वो भी हम पढ़ेंगे आपको इनके नाम के साथ-साथ इनके examples भी याद होने वाले हैं तो नाम की tension बिल्कुल मत लेना क्या बताए मैंने तीन साइंटिस्ट आया Nurse Hackle Robert Whittaker and Carl Woos तीनों ने आकर के living organisms को 5 kingdoms में divide कर दिया कौन-कौन classification भी हुआ याने कि और भी ये जो 5 kingdoms हमने बोले हैं इनको और ranks में और categories में divide किया गया कौन-कौन सी सबसे पहले हमने 5 kingdom देख लिए अब हर एक kingdom को divide किया गया किस में phylum और division में जब हम बात करेंगे animals की तो वहाँ पे हम यूस करेंगे phylum याने कि kingdom के बाद animals को koncet category में divide किया phylum में divide किया ठीक है इसके बाद में जब हम बात करेंगे plant की तो plant के लिए हम word लेते हैं division ठीक है kingdom के बाद animals को divide किया गया phylum में यह दूसरी category हुई और plants को divide किया गया division में further और कौन सी category में categorize किया फिर I class ठीक है phylum को किसमें divide किया गया class में किया गया class के बाद किसमे order में order के बाद किसमे family में family को किसमे genus और species ये दोनों तो नाम हमारे सुने हुए है genus और species genus के लिए हम पढ़ चोके हैं कि closely related organisms एक ही genus share कर सकते हैं लेकिन species specific होता है एक ही organism के लिए ठीक है तो ये दोनों नाम तो हम already पर चुके हैं हमारे लिए kingdom से लेकर के family तक नए नाम है सबसे पहले तीन scientist है थे उन्होंने सभी living organism को पांच kingdom में divide कर दिया और further category में categorize किया सबसे पहले जब हम बात करेंगे animals की तो kingdom को divide किया गया animals में फाइलम में जब हम बात करेंगे plants की तो kingdom के बाद उनको divide किया डिविजन में इसके बाद में फाइलम और डिविजन को further किस में divide किया classes में राइट classes के बाद और classes को further हमने किस में divide किया order में order के बाद हमने किया family में family को हमने किया genus और species में यानि कि यह हुई hierarchy of classification हमने start किया था kingdom के साथ और हम खतम करते हैं चीजों को species पर मतलब कि आप यह समझ लो कि kingdom हमने बोला जिसमें की बहुत सारे organism आए फिर इसके बाद में जो की हुए आपस में similar फर अब उनमें कुछ कुछ dissimilarities भी होती है हमने उपर ही तौर पर देख लिया कि हाँ इस तरह के organisms कुछ एक जैसे दिख रहे हैं उनको हमने एक kingdom में डाल दिया अब हम जब हमने उसकी और study करी details study करी तो हमको समझ में आया यार जो हमने एक kingdom में living organisms लिये हैं उनके बीच में भी कुछ dissimilarities हैं तो जो dissimilarities हैं उसके basis पे तो अलग-अलग phylum में और divisions में divide करेंगे तो living organisms के बीच में जो characteristics हैं एक जैसी वो कम होती जाएंगी ठीक हैं फिर इसके बाद में जब हम phylum और division को फिर से classes में divide करेंगे फिर से number of characteristics living organisms में एक जैसी similar characteristics कम होती जाएंगी और finally इसी तरह से जब हम species तक आते हैं तो हम एक individual organism पे पहुंच जाते हैं हम start करते हैं group of organism से और जैसे हम species तक पहुंचेंगे हम आ जाएंगे एक particular living organism में यह classification हुआ अब classification किसी ना किसी basis पे किया जाता है कौन सी होती हैं वो चीजे सबसे पहले तो prokaryotic and eukaryotic cell structure यह हम पहले भी पढ़ चुके हैं cell में prokaryotic का मतलब क्या होता है ज जो cell थे उनको हमने बोला था prokaryotic cell और ऐसे organisms जो की prokaryotic cells bear करते हैं उनको हमने बोला prokaryotic organism और यू का मतलब जिनके पास true nucleus present होता है उनको हम कहते हैं eukaryotic cells या eukaryotic organisms तो prokaryotic और eukaryotic cell structure की basis पे present है या नहीं है उसके basis पे classification किया गया फिर इसके बाद में unicellular है या multicellular है एक cell present है या बहुत सारे present है अब third क्या था point mode of nutrition कि यह अपना खाना कहां से derive करते हैं खुद बना लेते हैं या किसी और से लेते हैं किसी और से भी लेंगे तो क्या temporarily लेंगे कि या फिर permanently उस पर जाकर कि चिपाग जाएंगे कि सुनो अब हम तुमसे ही खाना लेंगे ठीक है या फिर यह कोई dead या decaying matter पे depend करते हैं अपने खाने के लिए किसी living organism से खाना लेंगे या फिर खुद बनेंगे या फिर किसी dead organism पे depend करेंगे किस तरह से यह खाना अपना खुद को available कराते हैं उसके basis पे भी classification किया गया फूर्थ क्या है further classification is done into subgroups जो कि हमने यहाँ पे अभी देख लिया तीन scientist आये थे उन्होंने क्या किया जित्ते भी living organism हैं उनको 5 categories में categorize किया कौन-कौन से monera, protista, fungi, plantae and animalia ठीक है फिर इसके बाद में जब हमने बात करी थी animals की तो kingdom को हमने further divide किया phylum में और plants में हमने kingdom को divide कि divisions में यानि कि एक kingdom के बहुत सारे phylum's आये animals के cases में और एक kingdom के बहुत सारे divisions है किसमे plants के cases में ठीक है फिर इसके बाद में phylum को further classes में classes को order में order को families में family को genus और species में इस तरह से हम divide करते चलेगा है और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे in categories में वैसे वैसे living organisms के बीच में similarities कम हो होती जाएंगी वो कैसे होंगी हम जब एक एक kingdom को उठा करके पढ़ेंगे आपको वो चीज समझ में आएगी यह जो classification हमने किया है चाहे हमने kingdom का करा हो चाहे further इनको हमने class और order में हमने divide किया हो यह किस पर वेज़ होता है तो यह following points पर वेज़ होता है कौन-कौन से की living structure cell structure क इसा है प्रोकेरियोटिक है या यूकेरियोटिक है living organism एक सेल वाला है यह बहुत सेल वाला है यानि की unicellular है या फिर multicellular है फिर इसके बाद में अपना खाना कहां से derive करेगा खुद बनाएगा यानि की autotropic होगा यह heterotropic होगा या कहीं और से लेकर आएगा living organism से लेकर आए classification है उसमें सब groups को जैसा कि हम देख रहे हैं उसमें divide किया गया तो यह था classification hierarchy of classification कि कि किस तरह से living organisms को अलग-अलग ranks में अलग-अलग categories में हमने categorize कर लिया अब आपको एक basic चीज समझ में आ रही होगी कि सबसे पहले हमें पढ़ना होगा kingdom कौन सा kingdom? monera kingdom ठीक है और इसमें भी ह हम देखेंगे phylum, class, order, family, genus, species उसके examples भी पढ़ेंगे क्या-क्या characteristics है, कहाँ पाये जाते है, mode of nutrition क्या है, eukaryotic है या prokaryotic है यह सब हम पढ़ेंगे next video में यानि कि हम next video हमारा based होगा kingdom monera पे उसके examples पढ़ेंगे और उनके characteristics के बारे में जानेंगे इस video के लिए अभी इतना ही complete course के लिए Magnet Brains Plus में जरूर अपग्रेड करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone, आज हम इस video में पढ़ेंगे kingdom monera के बारे में previous video में हमने start किया था 5 kingdom classification जिसमें हमने देखा था कि किस तरह सी scientist ने सभी living organisms को 5 kingdoms में divide किया monera, protesta, fungi, plantae and anemilia आज हम इस video में start करेंगे सबसे पहला kingdom जो की है monera So welcome to Magnet Brains, मैं हो विभूती खरे तो चलिए, start करते हैं आज का हमारा topic kingdom monera के साथ सबसे पहले तो basic characteristics क्या होते हैं kingdom monera में आने वाले organisms के जैसे कि ये होते हैं microscopic microscopic, यानि कि आप इने naked eyes से नहीं देख सकते, जब आपके पास होगा microscope, जब आपके पास होगा magnifying glass, तब जाकर के आपको कहीं जाकर के इन organisms का structure समझ में आएगा, तो ये कैसे हुए, microscopic हुए बहुत small होते हैं size में, फिर इसके बाद में ये होते है प्रोकेरियोटिक, अब प्रोकेरियोटिक क्या होते हैं, ये हम बहुत पहले से देखते आ रहे हैं, प्रोकेरियोटिक मतलब ऐसा एक cell जिसमें की well defined nucleus या अगर मैं बोलो की nuclear envelope absent होती है, उसी तरह से जो जो kingdom monera में आने वाले organisms होते हैं, उनकी जो cell body होती है, वो कैसी होती है, प्रोकेरियोटिक होती है, याने की well defined nucleus absent होता है इसके साथी साथ well defined membrane bound organs भी absent होते हैं, तो ये ही है प्रोकेरियोटिक cells के दो features जिसमें की हम बोलते हैं कि well defined nucleus absent है और membrane bound organs भी absent होते हैं, तो kingdom monera में आने वाले organisms कैसे होंगे, उनके पास भी nucleus नहीं होगा और उनके पास membrane bound organs भी नहीं होंगे, लेकिन इसका मदलब ये नहीं है कि उनके पास genetic material नहीं है नहीं, genetic material होता है क्योंकि ये division show करते हैं, है ना reproduction करते हैं, नए-ने organisms इनसे बनते जाते हैं और अपना genetic material भी एक generation से दूसरे generation ये transfer करते जाते हैं बहले ही well defined nucleus ना हो, prokaryotic हो, लेकिन genetic material होता है फिर इसके बाद में, इन में cell wall present हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है फिर इसके बाद में, ये organisms autotrophic होते हैं या फिर heterotrophic होते हैं याने कि ये दोनों हुए इनके mode of nutrition, mode of nutrition याने कि ये खाना कहां से derive करते हैं Autotrophic में हम बोलते हैं कि ये organisms अपना खाना खुदी बना लेते हैं जैसे कि photosynthesis में होता है Plants क्या करती है, solar energy को trap करेंगी chlorophyll की help से उसे convert कर देंगी chemical energy में इस chemical energy के help से वो उनके पास जो water होता है उससे क्या बना लेती है, वो carbon dioxide और water से क्या बना लेते हैं वो बनाते हैं उनके लिए खाना याने की sugar और बनाते है oxygen जो की release कर देते हैं अपनी body से और वो हम consume करते हैं, हम animals, ठीक है? तो ये कैसे होते हैं? Autotrophic होते हैं, याने कि अपना खाना खुद बना सकते हैं या फिर ये होंगे heterotrophic heterotrophic का मतलब होता है कि अपना खाना खुद नहीं बना सकते ये बाहर किसी और organism से पे dependent होंके अपने खाने के लिए ठीक है? खुद नहीं बना पाएंगे और बाहर से ये कहीं से लेंगे ठीक है? फिर इसके बाद में kingdom monera को further दो categories में categorize किया एक हमने बोला RK bacteria और एक हमने बोला U bacteria देखो RK bacteria जो थे वो ऐसे organisms थे जो की बहुत पहले आ चुके थे अर्थ पे या अगर मैं बोलू कि सबसे पहले अर्थ पे RK bacteria आये थे तो मैं गलत नहीं होंगी सबसे पहले आये थे RK bacteria ठीके इनके पास इनकी जो body थी वो primitive type की थी जो सबसे पहले basic बहुती structure होता है जो cell body का वो इनके पास present था फिर इसके बाद में हुआ evolution evolution हमने previous video में पढ़ा है कि क्या होता है ये body में कुछ modifications होती है या changes होती है क्यों होती है क्योंकि external environment change होता है और बहुती gradually होंगी time के साथ होंगी तो क्या हुआ evolution हुआ evolution के कारण external environment में कुछ changes है जिसकी वज़ा से इन RK bacteria में भी evolution हुआ नए नए changes आ गए body में modifications हुए जिस वज़ा से क्या बने यू bacteria बन गए अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया हमने अभी तक देखा kingdom monera को हमने देखा इसके हमने basic characteristics पढ़ लिये कि इसमें आने वाले organisms कैसे होते हैं microscopic होते हैं बहुत चोटे होंगे बिना microscope के नहीं देखेंगे फिर इसके बाद में prokaryotic होते हैं याने की well defined nucleus absent होगा membrane bound organs भी absent होगी लेकिन genetic material present होगा क्यों क्योंकि ये भी reproduction करेंगे new organisms form करेंगे और एक generation से दूसरे generation में genetic information भी transfer करेंगे फिर इसके बाद में cell wall इसमें present कुछ organisms ऐसे होते हैं जिन में present होती है या किसी में नहीं भी होती है फर्दर हमने बोला कि organisms को हम ये organisms autotrophic भी हो सकते हैं या हेटरोट्रॉफिक भी हो सकते हैं यानि कि अपना खाना खुद भी बना सकते हैं सिंथिसाइज कर सकते हैं या बाहर कहीं से डिराइफ कर सकते हैं फदर इनको दो कैसे होते हैं, autotrophic होते हैं, अपना खाना खुद बना लेंगे, और इसके बाद में कैसे, कुछ ऐसे होते हैं, देखो, बहुत सारे ऐसे होते हैं, जो कि अपना खाना खुद बनाएंगे, और उनमें से भी कुछ जो है, photosynthesis के तुरू खाना बनाते हैं, फिर इसके बाद में, जो यू बैक्टीरिया आया, evolution के बाद, यू का हमने क्या मतलब पढ़ा था? यू का मतलब होता है true, याने कि true बैक्टीरिया में क्या-क्या present होता है? Cell wall इसमें present होती है, हमने पहले ही पढ़ लिया, मॉनेनर के characteristics में की cell wall present हो भी सकती है, और नहीं भी हो सकती है, यू बैक्टीरिया में present होती है, फिर इसके बाद में इन में plasma membrane भी present होगी, और cytoplasm भी present होगा, ribosomes भी होगे, याने कि एक ऐसा बैक्टीरिया है, जो कि evolution के बाद में आया है, अपनी body में कुछ changes और modifications ले करके आया है, तो इनके पास ये characteristics present होते हैं, क्या-क्या, cell wall present होगी, plasma membrane होगी, cytoplasm होगा और ribosomes भी होगे, तो ये हमने कुछ basic characteristics पढ़ लिए, किसके बारे में, अर्के बैक्टीरिया के बारे में, और यू बैक्टीरिया के बारे में, जो आपकी NCRT हमें बताता है, अब इसके कुछ uses भी देखते हैं, पीजा पसंद है आप सबको, हम सब खाते हैं, पीजा के उपर डलती हैं बहुत सारे toppings, और हम सब का favorite cheese, अब वो cheese कहां से आता है, cheese हमने बोला कि एक milk product है, तो milk से आगया, और cream से आगया, लेकिन milk और cream में certain changes होते हैं, कोई नहीं, ये करते हैं हमारे bacteria, और bacteria कौन से kingdom में आएंगे, Monera kingdom में आएंगे, बहुत variety of uses हैं, bacteria की, ठीक है, लेकिन हम बहुत basic पढ़ रहे हैं, कुछ ही पढ़ रहे हैं, तागी आपको थोड़ा idea मिले, bacteria का मैंने first आपको use क्या बता दिया, कि हम जो cheese production है, वो milk से और cream से कौन करवाता है, bacteria कराता है, इसके साथ में दही, curd जो हम खाते हैं, yogurt, वो भी कौन बनाता है, bacteria ही बनाता है, bacteria हमारे gut में भी present होते हैं, यानि कि हमारे intestine में, अब ये वहाँ क्या कर रहे हैं, actually ये वहाँ पे, जो हम खाना खाते हैं, उसके digestion के बाद में, absorption वगेरा में help करते हैं, उन्हें हम कहते हैं, good bacteria, जब हम बिमार पढ़ते हैं, किसी तरह का infection होता है, हमें antibiotics prescribe की जाती हैं, हम antibiotics खाते हैं, जिसके कारेंट good bacteria के साथ-साथ, जो bad bacteria हमारी body में गया है, disease cause करने के लिए, वो भी मर जाते हैं, तो अब क्या होता है, डॉक्टर हमको tonics वगेरा देते हैं, probiotics देते हैं, ये probiotics क्या होती हैं, ये good bacteria से बनी होती हैं, इससे क्या होगा, जो good bacteria होंगे, वो दुबारा हमारी body में चले जाएंगे, गट में चले जाएंगे, और digestion और absorption में, better digestion and absorption में help करते हैं, तो ये bacteria का तो हमने useful, देख लिए कि कितना होता है, इसके साथ ही साथ bacteria पैथोजनिक भी होते हैं, याने की disease भी cause करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, body में किसी भी तरह का infection होता है, infection बैक्टीरिया से भी हो सकता है, ठीक है, तो एक तरफ तो इन्हें हम खाने के production के लिए भी यूज़ कर रहे हैं, और दूसरी तरफ ये pathogenic भी हैं, याने की ये हमारे लिए infection और disease लेकर के भी आते हैं, फिर इसके बाद में next होता है blue green algae, blue green algae को हम cyanobacteria भी कहते हैं, ये क्या करता है, plant में जाकर के, plant के लिए soil में nitrogen fix करता है, जिसकी वज़े से plant अपना खाना बना पाते हैं, blue green algae का ही एक example होता है, anabina और एक non-stock भी होता है, फिर इसके बाद में ये होता है mycoplasma, mycoplasma में हम बहुते हैं, कि ये antibiotic से resistant होता है, मतलब ये pathogenic होता है, disease ले करके आएगा, और ये antibiotic को भी resist कर देगा, antibiotic का भी इन पे कोई असर नहीं पड़ता, तो अभी हमने इस वीडियो में क्या क्या देख लिया, basic characteristics हमने देखें monaira के, कि सबसे पहले ये कैसे थे, prokaryotic है, microscopic है, और क्या क्या देखा हमने इनके बारे में, कि इन में well-defined nucleus और membrane organelles नहीं होती है, cell wall present हो भी सकती है, और नहीं भी हो सकती है, फिर इसके बाद में अपना खाने आतों खुच synthesize कर लेंगे, या बाहर से ले लेंगे, तो autotrophic भी हो सकते हैं, और heterotrophic भी हो सकते हैं, further इनको दो classes में divide किया, arke bacteria में और u bacteria में, arke bacteria कौन थे, जो की evolution के पहले आये, ठीक है, बहुत basic structure था, primitive organisms थे, बहुत सारे ऐसे थे जो, अपना खाना खुच synthesize करते थे, कैसे करते थे, photosynthesis से, फिर इसके बाद में evolution हुआ, evolution के बाद में आये, यू bacteria, जिसमें हमने बोला कि, इनमें cell wall भी present होती है, plasma membrane भी है, cytoplasm और ribozoms भी present होते हैं, ठीक है, तो ये modified version होता है, arke bacteria का, arke मतलब की primitive bacteria, और u bacteria मतलब की true bacteria, evolution के बाद में जो आये हैं, फिर हमने कुछ examples देखे हैं, जो हमारी NCRT में mentioned है, कौन-कौन से bacteria, blue-green algae, cyanobacteria, anabina और mycoplasma, इसके हमने कुछ benefits भी देखे हैं, ठीक है, की cheese production में help कर रहा है, curd production में help कर रहा है, bacteria हमारी gut में भी present है, जो की digestion और absorption में help करता है, इसके साथ ही साथ, जो blue-green algae है, वो soil में nitrogen fix करता है, plants के लिए, इसका एक example है, anabina, फिर आया mycoplasma, तो ये pathogenic होता है, disease cause करता है, और antibiotics से resistant होता है, तो इस वीडियो में, हमने cover करा kingdom monera, अब next वीडियो में, हम स्टार्ट करेंगे, हमारा kingdom protista, complete course के लिए, Magnet Brains Plus में, जरूर अपग्रेड करें, और इस topic के notes, आपको available है, हमारी official website पर, magnetbrains.com पर, thank you for watching, Hello everyone, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे, kingdom protista के बारे में, previous videos में हमने देखा है, कि किस तरह से, सभी living organisms को, scientist ने, 5 kingdoms में divide किया था, monera, protista, fungi, plantae and animalia, उसमें से भी, हमने kingdom monera, अच्छे तरह से पढ़ लिया है, अब हम इस वीडियो में बात करेंगे, next kingdom की, जो की है kingdom protista, so welcome to magnet brains, मैं हूँ वे भूती खरे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज का हमारा topic, kingdom protista के साथ, अब इसके basic characteristics देखते हैं, कि इस kingdom में आने वाले organisms होते कैसे हैं, तो सबसे पहले हम बोते हैं, कि ये होते हैं unicellular, याने कि इनकी body बनी होती है, सिर्फ एक cell से, unicellular हम पता है क्या होता है, ऐसे organisms जो कि सिर्फ एक cell से बने होते हैं, इसलिए kingdom protista में आने वाले जो organisms होते हैं, वो कैसे होते हैं, unicellular होते हैं मतलब वो सिफ एक ही cell के बने होते हैं फिर हम बोलते हैं कि ये होंगे eukaryotic हमने Monera में देखा था कि वो थे prokaryotic याने कि उनके पास true nucleus और membrane bound organs absent थे लेकिन जो kingdom protesta में जो organisms आते हैं वो कैसे होते हैं, eukaryotic होते हैं याने कि उनके पास true nucleus भी present होता है और membrane bound organs भी present होते हैं ये first organisms थे, अर्थ पे आने वाले जो की कैसे थे eukaryotic थे, अब further जितने भी microorganisms आएंगे eukaryotic microorganisms वो सब इनी से evolve हुए हैं तो ये आप मालो, ये है एक star mark करने वाला characteristics कि ये सबसे पहले तो होंगे unicellular और सबसे पहले जो अर्थ में eukaryotic organisms आए थे वो कौन थे? तो वो थे protesta के organisms, right? और इसके बाद में बोलते हैं कि इन में होता है locomotion through appendages ये move करते हैं एक जगा से दूसरे जगा तब जाते हैं और वो locomotion कैसे show करेंगे? तो इनके पास होते है specialized appendages specialized appendages को हम बोलते हैं celia and flagella अब एक आप वीडियो देखिए ये है एक paramecium का वीडियो ठीक है? paramecium जो की एक type होता है protest का अब आप देखो ये एक प्लेस से दूसरी प्लेस में जा रहा है यानि कि ये locomotion show कर रहा है कैसे जा रहा है? तो इसकी body में outer side में क्या present होते है? fine hair like projections present होते है celia उन्हें हम कहते हैं ठीक है? tissues में भी जब हम पढ़ रहे थे उसमें हमने देखा था ciliated epithelial tissues यानि कि ऐसे epithelial tissues जिनके free surface पे hair like projections present होते हैं उसी तरह के celia paramecium की body में outer surface पे present होते हैं जो की उनको क्या करेंगे? locomotion करने में help करेंगे एक जगा से दूसरी जगा जाने में move करने में help करेंगे कौन? hair like projection celia ठीक है? अगर मैं इसको इस तरह से एक structure बनाऊ और celia को मैं green color से बनाती हूँ तो ये celia क्या करते हैं? basically swim करते हैं और organism को एक जगा से दूसरी जगा धकेलने में help करते हैं फिर इसके बाद में ये तो हमने एक type का appendages देख लिए कि हाँ celia है, दूसरा क्या है? flagella है, flagella क्या होता है? tail like structure होती है ठीक है? इस तरह की tail like structure होती है और वो किस में मिलती है? yuglena में मिलती है yuglena भी एक example है protist का, ठीक है? yuglena की body को जैसा आप ये देख रहे हैं इसको मैं इस तरह का एक structure बना देती हूँ, तो ये रही yuglena की body, जैसा कि आपको दिख रहा है और ये जो tail like structure move हो रहा है इसी को हम क्या कहते हैं? flagella कहते हैं, celia बहुत सारे होते हैं और छोटे-छोटे होते हैं flagella क्या होता है? mostly एक ही होता है और काफी लंबा होता है, क्या बताया? celia बहुत सारे होंगे लेकिन छोटे होंगे और flagella एक ही होगा और लंबा होगा, लेकिन दोनों का काम क्या है? एक ही है organism को locomotion में help करना या कि एक place से दूसरी place तक ले जाने में help करना ठीक है फिर इसके बाद में इनका ज़रा mode of nutrition देखते हैं तो mode of nutrition में हम बोलते हैं कि autotrophic भी हो सकते हैं और heterotrophic भी हो सकते हैं यानि कि अपना खाना खुद भी बना सकते हैं या फिर बाहर से भी ले सकेंगे अब इनके examples कौन है इतमें आएंगे unicellular algae फिर आएंगे diatoms and protozoans अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया kingdom protesta की हमने basic characteristics देख लिये कौन कौन से यह होते हैं unicellular यानि की organisms की body बनी होती है सिरफ egg cell की और यहाँ पे मैंने आपको star mark करवाया है एक point की यह होते हैं eukaryotic microorganisms याने की यह first eukaryotic organisms आये थे earth पे बाकि जितने भी eukaryotes आये हैं वो सब इन ही से evolve हुए हैं ठीक है eukaryotic का मतलब क्या होगा well developed nucleus और cell organs present होंगे फिर locomotion के लिए appendages present होते हैं जैसे की हमने cilia और yuglena के बारे में बताया cilia क्या होते हैं fine hair like structures होते हैं बहुत सारे होते हैं और छोटे छोटे होते हैं flagella क्या होता है सिरफ एक होगा और काफी लंबा होगा दोनों का काम क्या होगा organism के locomotion में help करना फिर इसके बाद में cell wall इन में mode of nutrition में हमने देखा कि ये अपना खाना खुद भी बना सकते हैं और बाहर से भी ले सकते हैं यानि कि ये autotrophic भी हो सकते हैं और heterotrophic भी हो सकते हैं फिर इसके बाद में इनके examples कौन कौन से हैं unicellular algae, dye atoms and protozoans फिर हमारी NCRT इसी kingdom प्रोटेस्टा के अंदर एक phylum की बात करती है वो होता है protozoa यानि कि हमारी NCRT ने kingdom प्रोटेस्टा को प्रोटेस्टा के अंदर एक और phylum को mention किया है जिसका नाम है protozoa अब ये protozoa के में जो organisms आते हैं उनके पास क्या characteristics होते हैं सबसे पहले हम बोलते हैं कि ये होते हैं unicellular यानि कि एक ही इनकी body में cell होगा इसके बाद में mostly aquatic होते हैं पानी में ही मिलते हैं ज्यादा तर फिर solitary होते हैं या फिर colonial होते हैं यानि कि या तो एक organism रहेगा या फिर ये एक colony बनाके रहते हैं फिर इसके बाद में यह free living भी हो सकते हैं parasitic भी हो सकते हैं और symbiotic भी हो सकते हैं अब free living का तो थोड़ा-थोड़ा मतलब समझ में आ रहा है कि हो सकता है अकेले भी रहे colonies बनाके रहें ठीक है और free living में हमने बोल दिया कि किसी चीज़ से attached ना हो है ना और must जो है एक्वेटिक लाइफ अपनी जीते हो लेकिन यह parasitic और symbiotic का क्या मतलब होता है देखो parasitic और symbiotic यह दो टाइप के association होता है parasitic में क्या होता है कि एक organism दूसरे organism पे जिसको वो कहेगा host organism उसकी body के ऊपर या उसके अंदर जाके रहता है और उससे अपना nutrition लेता है इससे क्या होगा जो parasite होगा उसको तो फायदा होगा लेकिन जो host organism होगा जिसकी body के ऊपर या उसके अंदा जाके वो रह रहा है उसको नुकसान हो जाएगा और symbiotic में क्या होता है? symbiotic एक ऐसा association है जिसमें की दोनों organisms को benefit होता है parasitic में हमने क्या देखा? कि जिसके ऊपर organism जाके रह रहा था जिसको हमने host organism बोला था उसको नुकसान हो रहा था लेकिन जो parasite था वो उसको benefits हो रहे थे वो अपना nutrition भी ले रहा था और वो अपना shelter भी उससे ले रहा था लेकिन symbiotic में क्या होता है? दोनों organisms एक साथ रहते हैं और एक साथ रहने में दोनों organisms को फायदा होता है तो क्या बोला? यह parasitic भी हो सकते हैं यानि कि किसी और organism के उपर, host organism के उपर भी रह सकते हैं और symbiotic association में भी रह सकते हैं या फिर यह किसी के साथ attached नहीं होंगे, अकेले रहेंगे solitary भी हो सकते हैं और colonial भी हो सकते हैं अब इसके examples कौन है? Euglena, Amoeba and Paramecium क्या-क्या पढ़ लिया? अभी तक हमने सबसे पहले हमने kingdom protester देखा था उसमें आने वाले organisms के basic हमने characteristics देखे थे क्या-क्या? Unicellular होते हैं, first eukaryotic organisms यही थे फिर इसके बाद में locomotion होता है, cilia और flagella के दुरू ठीक है? दोनों के structures आपको पता चल गए और दोनों का काम एक ही होता है organisms के locomotion में help करना फिर cell wall absent होती है except euglena में euglena में cell wall present होती है mode of nutrition heterotrophic भी हो सकता है और autotrophic भी हो सकता है इसके examples हमने देख लिए unicellular algae, die atoms and protozoans फिर हमारी NCRT ने kingdom protester के एक phylum को mention किया है जिसका नाम है phylum protozoa protozoa में आने वाले organisms कैसे होंगे? unicellular यानि की egg cell वाले होंगे mostly aquatic होते हैं, जदतर पानी में मिलेंगे फिर solitary या colonial हो सकते हैं या तो अकेले रहेंगे या फिर colonies बना के रहेंगे फिर बोला कि ये parasitic भी हो सकते हैं symbiotic association में भी रह सकते हैं और free living भी हो सकते हैं host organism के अंदर या उसके उपर भी रह सकते हैं या किसी दूसरे organism के साथ mutual association में भी रह सकते हैं या फिर free living होंगे, किसी के साथ attached नहीं होंगे, अकेले रहेंगे इसके example कौन थे? यूगलेना, अमीबा, एंड पेरामीजियन तो इस वीडियो में हमने पूरा Kingdom Protesta cover किया है अभी तक हम पढ़ चुके हैं Kingdom Monera और आज हमने पढ़ लिया Kingdom Protesta अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे Kingdom Fungi की कम्प्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains Plus में जरूर अपग्रेट करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ओफिशल वेबसाइट पर Magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे Third Kingdom जो की है Kingdom Fungi हमने स्टार्ट किया था Five Kingdom Classification के साथ जिसमें हमने Kingdom Monera और Kingdom Protesta यो दोनों कवर कर लिए हैं आज हम इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे Kingdom Fungi के साथ इसमें कौन-कौन से Organisms प्रेजेंट होते हैं क्या Special Features होते हैं, कहां पाये जाते हैं यह सब आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे Welcome to Magnet Brains, मैं हुवे बूती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक Kingdom Fungi अब जब भी मैं Kingdom Fungi के बारे में बात करूँगी या आपके दिपाग में सबसे पहली चीज आएगी Fungus अब Fungus के नाम से आपको यादा आएगा Bread Bread में हम सब ने कभी न कभी Fungus को लगे हुए देखाई है तो Fungus से हम क्या समझते हैं कि Fungus bread पे लगने वाली या bread को खराब करने वाली कोई organism है या फिर हमारे दिमाग में आएगा दूसरी चगा क्या mushroom तो अब ये थोड़ी सी confusing चीज हो गई ना कि Fungus चीजों को खराब करने वाली organism है या फिर ये एक food है अगर ये एक food है तो ये food कहां से आता है चलो हमने मालिया कि ये एक vegetable है और ये मिलता है plant से तो अगर ये plant से मिलता है तो plantे kingdom में क्यों नहीं रख दिया क्यों इसको हमने fungi के kingdom में रखा हुआ है जहां पे कुछ organisms चीजों को spoil भी कर रहे है bread में fungus लगके bread खराब हो रही है तो क्यों हमने mushrooms को kingdom fungi के अंदर रखा हुआ है तो मैंने बोला actually जो हमारे mushrooms होते हैं ना उनमें कुछ exceptions होते हैं जैसे कि उनके पास chlorophyll नहीं होता जो कि बाकी plants में होता है और हमने बोला कि इनके पास vascular tissues भी नहीं होते हैं vascular tissues से आपको tissue chapter याद आया जहां पे हमने देखा था कि plants में food और water को transport करने के लिए conduct करने के लिए अलग-अलग type के tissues होते हैं xylem and phloem दोनों को मिलाके हम क्या कहते हैं vascular tissue कहते हैं मश्रूम में chlorophyll नहीं होता और इनके पास vascular tissue भी नहीं होते और कई बर ऐसा भी देखा गया है कि इनकी जो cell wall है ना वो जैसे plants की cell wall होती है वो किससे बनी होती है cellulose की बनी होती है लेकिन मश्रूम की cell wall cellulose की नहीं बनी रहती तो इसलिए इसको kingdom plant से हटा करके हमने इसका अलगी kingdom बना दिया kingdom fungi तो आप बुरोगी कि मैम कोई बात नहीं ना हो सकता है कि एक दो मश्रूम ऐसे हो जिनने exception show कर लिया है तो कोई बात नहीं kingdom plant में रहने देते और नीचे एक note डाल देते कि ये वाला मश्रूम में ये ये exceptions होते हैं लेकिन ऐसे नहीं है मश्रूम्स खुद ही बहुत divers होते हैं इनकी millions of varieties होती है अब जब कोई number इतना बड़ा होता है तो exception का तो वो exception नहीं कहलाता फिर उसको अलग से हमें category बनानी पड़ती है इसलिए मश्रूम्स को हम kingdom fungi के अंदर डालते हैं क्यूं? हम प्लांटे में भी डाल सकते थे लेकिन मश्रूम्स के तीन exceptions होते हैं chlorophyll नहीं होता vascular tissues नहीं होते और cell wall भी cellulose की नहीं बनी होती और इनकी भी बहुत सारी varieties होती है millions of species होती है मश्रूम्स की जिसके कारण हम इसे exception की तरह नहीं मानेंगे इसको हम अलग से एक category में convert करेंगे और उसको हम डाल देंगे kingdom fungi में इतनी आपको बात clear है कि fungi क्या होता है और mushroom क्यूं आई kingdom fungi के अंदर अब हम बात करते हैं fungi kingdom में आने वाले organisms के structure के बारे में सबसे पहले हम बोलते हैं कि ये होते हैं multi cellular except east याने कि हम जब तक बात कर रहे थे monera और pretiski वहाँ पे हमने देखा था कि organisms कैसे थे unicellular थे एक ही cell के बने होते लेकिन जब हम पहुँशते हैं kingdom fungi के तरफ तो यहाँ पे organisms multi cellular हो जाते हैं याने कि इनकी body में एक से ज़ादा cells present होते हैं फिर इसके बाद में इसमें भी एक exception है east east एक exception है जो की कैसा होता है unicellular होता है east आपने कहीं नाम सुना होगा east को हम bakery products में use करते हैं जैसे की dough वगेरा में डो से क्या क्या बनेगा आपका pizza base भी बन सकता है है ना और brownies भी बनती है और doughnuts वगेरा भी बनते हैं किती सारी चीज़े बनती हैं है ना Indian snacks, snacks जैसे की समूसा वगेरा उन सब चीजों में भी जो हम dough बनाते हैं उसमें east use होता है east क्या काम करता है fermentation का काम करता है और dough को rice करने में help करता है याने की dough की volume double करने में east का हाथ होता है ठीक है तो east कैसा होता है unicellular होगा और बाकी organisms कैसे होंगे multicellular होंगे फिर इसके बाद में ये होते हैं eukaryotic organisms हमने kingdom protesta से ही पढ़ना शुरू कर दिया है कि kingdom protesta के organisms भी कैसे थे eukaryotic थे और further उनके आगी जितने organisms आएंगे वो उनी से develop होंगे उनी से evolve होंगे और वो भी कैसे होंगे eukaryotic होंगे याने कि kingdom fungi के organisms भी कैसे होते हैं तो eukaryotic होते हैं फिर इसके बाद में इन में cell wall present होती है next cell wall is made up of tough complex जुसको हम कहते हैं kaitin ये एक exception हो गया था ना हमने देखा था कि mushroom की जो cell wall होती है वो plants kingdom plant की जो organisms होते हैं वो किसकी बनी होती है cellulose की बनी होती है लेकिन mushrooms में cellulose की नहीं बनी होती है वो किसकी बनी होगी तो kaitin की बनी होगी जो की एक अलग तरह का tough complex होता है तो kingdom fungi में आने वाले organism में cell wall present होगी और वो किस से बनी होगी एक tough complex जिसका नाम है tough complex sugar जिसका नाम है kaitin इत्ती बात clear है next हम बोलते हैं कि mode of nutrition इनका क्या है mode of nutrition में हम बहुते हैं कि यह heterotrophic भी हो सकते हैं अपना खाना कहीं बाहर से लेकर के आएंगे खुछ synthesize नहीं करेंगे फिर इसके बाद में यह saprophytes भी हो सकते हैं और parasites भी हो सकते हैं हाँ चलो ठीक है heterotrophic तो हम बहुत पहले से पढ़ रहे हैं कि अपना खाना खुछ synthesize नहीं करेंगे बाहर से लेकर आएंगे लेकिन हमने parasite भी पढ़ लिया parasite भी हमने देखा था क्या देखा था कि यह किसी host organism की body पे जाकर के attach हो जाएंगे और उससे nutrition लेंगे खुद को तो फायदा होगा लेकिन host organism जो होगा न उसको फायदा नहीं होगा उसको नुकसान होगा ठीक है तो इसमें हमने क्या बोला parasitic जो होता है वो dependent होता है host organism की protoplasm protoplasm क्या होता है cytoplasm और nucleoplasm को मिला की हम कहते हैं protoplasm तो host organism के protoplasm के उपर ये dependent होता है अपने खाने के लिए लेकिन अब ये saprophytes क्या होता है saprophytic organisms क्या होता है ये वो organisms होते हैं जो की dead or decaying organic matter पे as a food के लिए dependent होते हैं ठीक है? dead or decaying, मरा हुआ और खराब matter पे ये अपना food जो है उस पे dependent करते हैं इसलिए उन्हें हम क्या कहेंगे? saprophytes कहते हैं ऐसे organisms जो की dead or decaying matter पे dependent होते हैं वही से अपना food derive करते हैं उन्हें हम कहते हैं saprophytes इत्ता clear है याने की kingdom fungi में आने वाले organisms हैं वो कैसे हो सकते हैं? heterotrophic हो सकते हैं, बाहर से खाना लेंगे और saprophytes भी हो सकते हैं, dead or decaying matter से अपना खाना लेंगे और parasites भी हो सकते हैं याने की एक living organism का जो protoplasm होता है उससे अपना nutrition या अपना food derive करेंगे इत्ती चीज़े आप सबको clear हैं, अब हम बात करते हैं थोड़े आगे की आगे हम देखते हैं और characteristics क्या क्या है? many become multicellular at certain stages of life ऐसा होता है कि शुरुवात में ये थोड़े unicellular होते हैं ठीके लेकिन जैसे जैसे ये इनकी life आगे progress होगी ठीके, अलग-अलग stages आएंगी और उन stages के साथ में इनकी body multicellular होती जाएगी फिर इसके बाद में ये symbiotic relationship में भी देखने को मिलेंगे अब symbiotic relationship हमने जब protesta पढ़ रहे थे तो भी हमने देखा था कि क्या होता है, दो organism साथ में रहते हैं और दोनों गो benefits होते हैं ठीके, mutual होती है चीजे और इसका एक best example है lichen ठीके, lichen किसके association से मिलके बनता है तो हम बोलते हैं कि blue, green, algae and fungus ठीके, lichen एक बहुत ही important और बहुत common सा एक association है ये एक type का हम बोलते हैं कि symbiotic association है ठीके, lichen जो होता है, वो सिर्फ एक organism का नहीं होता है वो दो organism से मिलके बनता है कौन-कौन, blue, green, algae and fungi actually होता क्या है, कि fungi जो होता है, ठीके, वो water absorb करेगा ठीके, और water absorb करके किसको देगा, algae को देगा algae क्या बनाएगा, खाना बनाएगा कुछ अपने पास भी रखेगा, और fungi को भी देदेगा यानि कि fungi ने क्या किया, water absorb किया और किसको देदिया, algae को देदिया algae ने उस water के साथ खाना बनाया, खुद भी थोड़ा सा खा लिया और fungi को भी देदिया, यानि कि दोनों को फायदा हो रहा है ठीक है, fungus को भी कोई नुक्सान नहीं, अच्छा ना, बना बनाया, खाना मिल गया और blue green algae भी water absorb नहीं कर पा रहा था तो उसको जो water absorption का जो काम है, responsibility है वो fungus ने कर दी, तो fungus ने blue green algae को पानी लाकर के दे दिया पानी से उसने खाना बना लिया, और खाना fungus को दे दिया यानि कि यह हुआ एक symbiotic relationship जहां पे दो organism एक साथ रहे हैं और दोनों को फायदा हो रहा है, mutual relationship है यह, और इस तरह का जो association है जो कि किस से मिलके बनता है, blue green algae से और fungus से वो क्या कहलाया जाता है, lichen कहलाया जाता है, फिर इसके बाद में इसके बहुत सारे uses भी होते हैं, जैसे कि ऐसा नहीं कि fungus जो है ना चीजों को खरा भी करता हो, जैसे कि हमने देखा कि fruits में fungus लग जाती है है ना कित्ते सारे खाने होते हैं, जैसे कि bread वगेरा में हम fungus देखते हैं fruits में, vegetables में, prepared food में भी fungus लग जाती है लेकिन fungus का कुछ important role भी होता है, beneficial role भी होते हैं जैसे कि एक fungus है जिसका नाम है penicillium और penicillium से medicines बनाई जाती हैं फिर इसके बाद में yeast तो हमने देखी लिया कि Indian snacks से लेकर के pizza हो, या doughnuts हो, या cake वगेरा हो उनके dough को rice करने के लिए yeast use किया जाता है, ठीके yeast जो है basically fermentation करता है दोसा वगेरा का जो better होता है, ठीके उसमें भी fermentation होता है तो yeast भी जो है एक important अच्छा काम कर रहा है, bakery products में use होता है तो ये हमने कुछ basic characteristics देख लिए हैं, एक बार हम summarize कर लेते हैं चीजों को kingdom fungi से हमने start किया था, इसका basic structure क्या बोड़ रहा था, कि ये होते हैं multicellular और exception है इसमें yeast, yeast जो होता है वो unicellular होता है, सिर्फ एक ही cell से बना होता है फिर इसके बाद में बाकिज organisms होंगे, वो कैसे होंगे, multicellular होंगे और अगर नहीं तो शुरू में वो unicellular होंगे और जैसे जैसे उनकी life आगे progress होगी वो multicellular होते जाएंगे, उनकी body में और cells आते जाएंगे फिर इसके बाद में eukaryotic होते हैं, well defined nucleus और cell organs प्रेजंट होंगे cell wall भी प्रेजंट होती है, किसकी बनी होती है, एक ताफ complex sugar की बनी होती है जिसका नाम है chiton, right? फिर इसके बाद में mode of nutrition कैसा हो सकता है heterotrophic हो सकता है, separophetic हो सकता है, जापी ये dead और decaying organic matter पे dependent होंगे अपने food के लिए, nutrition के लिए, फिर parasitic होता है parasitic में host organism का जो protoplasm होता है, उस पे depend करेगा symbiotic association में भी मिल रहा था, इसका best example है lichen lichen में हमने बोला कि blue green algae और fungus से मिलके बनता है, lichen एक organism नहीं दो से मिलके बनता है, कौन-कौन? blue green algae and fungus, fungus ने water absorb करके किसको दे दिया? algी को दे दिया, algी ने खाना बना लिया और खाना किसको दे दिया? fungus को दे दिया, फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि इसका कुछ uses भी होते हैं, जैसे कि penicillium से medicines बन जाती है East का हमने देख लिया कि bakery products में use किया जाता है ठीक है? next हम बात करते हैं types of fungi की जो कि आपकी NCRT में mentioned है सबसे पहले आता है East, जिसको हम क्या कहते हैं? saccharomyces भी कहते हैं अब आप East का यहाँ पर structure देख रहे होंगे, यह हम बोलते हैं कि East का एक single structure है क्योंकि East कैसा होता है? unicellular है, यह एक exception है ठीक है? इसमें reproduction कैसे होता है? कैसे यह नए-नए cells बनाता है? तो budding से बनाता है, क्या होता है? कि यह एक unicellular cell है East का इसमें जो है ना, एक छोटा सा bud आ जाता है, ठीक है? जैसे यह एक है structure East का unicellular है, तो एक ही बनाया है मैंने और इसके बाद में इसमें छोटा सा एक bud आ जाता है, एक छोटी सी outgrowth आ जाती है फिर क्या होगा? धीरे धीरे यह outgrowth जो होती है, वो बड़ी होती चली जाती है ठीक है? बड़ी होती जाएगी, इसके बाद में यह जो bud निकला है, उससे भी एक नया bud निकलेगा ठीक है? उससे भी एक बड़ा bud निकलेगा, इस तरह से यह change बनाते है जैसे कि आपको इस फोटो में देख रहा है कि एक single cell था, इसके बाद में यह एक outgrowth आई, ठीक है? और उसने नया bud बना लिया इस बड़ के उपर भी further जो है नया नया birds निकलते जाएंगे और finally क्या होगा? जब यह birds mature हो जाएंगे, independent हो जाएंगे, तो यह parent body से detach हो जाएंगे और एक independent organism के form में या east के form में survive करेंगे तो यह होता है इनका एक method of reproduction जिसे हम कहते हैं budding budding के तुरू reproduction हो रहा है कि एक साल से start हुआ था, ठीक है? उसके उपर bud आया further उसने और birds बनाये, एक के उपर एक हद तक वो अपनी parent cell से attach रहे जब वो mature हो गए, इसके बाद में parent cell से detach हो गए और independent organisms की तरह फिर survive करते हैं तो यह हो गया इनका एक method of reproduction जिसे हम कहते हैं budding फिर इसके बाद में दूसरा example क्या है penicillium, ठीक है penicillium को हम mold भी कहते हैं यह होता है microscopic जो कि microscope की health से ही दिखता है, यह वही penicillium है जिससे की medicines बनती है फिर इसके बाद में third example है आपका mushroom जिसको हम क्या कहते हैं agaricus भी कहते हैं mushrooms की बहुत सारी varieties भी होती है कुछ edible होते हैं जिसे हम खा सकते हैं और कुछ toxic भी होती है तो यह कुछ basic examples थे जो कि आपकी NCRT ने दिये हैं तो हमने भी उसे discuss कर लिया तो इस वीडियो में हमने पढ़ लिया kingdom fungus के बारे में फंगाय के बारे में अब next वीडियो में हम start करेंगे next kingdom के साथ जो की है kingdom plant day complete course के लिए magnet brains plus में जरूर upgrade करें और इस topic के notes आपको available हैं हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे next kingdom जो की है kingdom plant day हमने start किया था 5 kingdom classification के साथ जिसमें हमने अभी तक पढ़ लिया है kingdom monera, protista and fungi आज हम बात करते हैं 4th kingdom के बारे में जो की है kingdom plant day So welcome to magnet brains मैं हुवे बूती खरें तो चरिए start करते हैं आज का हमारा topic kingdom plant day के साथ सबसे पहले तो kingdom plant day में आने वाले जो organisms हैं उनके पारे में कुछ basic information की उनके पास क्या characteristics होती हैं वो देखते हैं सबसे पहले तो ये होंगे multi cellular इनकी body में बहुत सारे cells होते हैं इसलिए हमने बोल दिया कि ये कैसे होंगे? multi cellular होंगे next हमने बोला कि ये eukaryotes होंगे true nucleus और membrane bound organs ये सब इन में present होता है इसलिए हमने बोल दिया ये कैसे होते हैं? eukaryotic organisms होते हैं next हमने बोला कि इनके पास होंगी cell wall cell wall present होगी फिर autotrophic होते हैं nature में अपना खाना खुद synthesize करेंगे फिर हम बोलते हैं कि ये होंगे sedentary sedentary याने कि ये एक जगा stationary होते हैं locomotion show नहीं कर सकते movement show कर सकते हैं लेकिन एक जगा से दूसरी जगा तक आना जाना इनके लिए possible नहीं है क्यों? क्योंकि ये होते हैं sedentary stationary होते हैं अपनी एक position पे fixed जोते हैं right? तो basic characteristics हमने क्या क्या देख लिए kingdom plantae के organisms के बारे में सबसे पहले हमने बोला कि ये होते हैं multicellular याने कि बहुत सारे cells present होते हैं इनकी body में फिर हम बोलते हैं कि ये होंगे eukaryodes याने कि true nucleus और membrane bound organelles are present फिर cell wall भी present होती है अपना काना खुद synthesize करेंगे इसलिए इनको हमने बोल दिया कि ये होंगे autotrophic फिर sedentary होते हैं locomotion show नहीं करेंगे movement show करेंगे लेकिन locomotion show नहीं करेंगे अब इसके बाद में kingdom plantae को further divisions में divide किया गया classify किया गया classification किया गया further divisions में अब जब हमने classification पढ़ा था previous videos में तो हमने देखा था कि classification किसी ना किसी basis पे किया जाना होता है उसी तरह से planting kingdom को जब हमने further divisions में classify किया तो किस basis पे किया अब वो देखते हैं सबसे पहले differentiation of plant body and distinct components याने कि उनकी body में distinct components है या नहीं उसके basis पे अब ये distinct components क्या होते हैं तो ये होते है true stem, true leaves and true roots याने कि इनकी body में roots, stems और leaves हैं या नहीं उसके basis पे first basis क्या था classification का कि उनकी body differentiated होती है distinct components में कि नहीं वो distinct components कौन-कौन से है true leaves, true stem and true roots फिर इसके बाद में second basis क्या है presence and or absence of vascular tissues vascular tissues जब हमने tissue chapter पढ़ा था हमने clearly देखा था कि plants में food और water के conduction के लिए दो टाइप के tissues होते हैं xylem and phloem xylem और phloem को मिला करके हम क्या बोलते हैं vascular tissues रहते हैं ठीक है तो इन में organisms में vascular tissue है या नहीं उसके basis पर classification हुआ फिर third basis क्या था ability to bear seeds ये seeds produce कर पाते हैं या नहीं beege seeds को produce कर पाते हैं नहीं उनके पास ये ability है या नहीं वो था third basis classification का fourth basis क्या था seeds are enclosed within fruits fruits के अंदर seeds मतलब कि जो seeds हैं तो आपने बोल दिया कि seeds को वो produce कर पा रहे हैं नहीं बना पा रहे हैं नहीं अगर हाँ बना पा रहे हैं तो वो seeds fruit के अंदर enclosed होंगे या नहीं होंगे फिर इसके बाद में last क्या है basis the ability to produce flowers flowers produce करने की ability याने कि kingdom planting को further divisions में divide किया गया इस classification के following basis से first हमने क्या पढ़ा differentiation of plant body distinct components में तो वो distinct components कौन कौन से होंगे true roots, true stem and true leaves फिर इसके बाद में इनके पास vesicular tissues है या नहीं याने कि xylem और phloem है या नहीं उसके basis पे third क्या था ये seeds produce कर सकते हैं या नहीं अगर कर सकते हैं तो वो seed fruits के अंदर enclosed है या नहीं ये बन गया हमारा fourth basis और fifth basis क्या है कि ये flowers produce कर पाते हैं या नहीं अब जरा हम plantic kingdom को कौन कौन से divisions में divide किया गया है और कैसे divide किया गया है वो हम देख लेते हैं तो अब हम पढ़ेंगे classification of plant सबसे पहले तो हमने बोला कि ये है plant ठीक है इसका सबसे पहले differentiation या classification किसके basis पे हुआ कि जो plant body है उनके पास वो differentiated है distinct components में या नहीं तो क्या बोला वो जिनकी body differentiated नहीं है distinct components में उनको हमने एक division में डाल दिया और उसको हमने बोला थेलो फाइटा सबसे पहले हमने लिया plant प्लांटे का सबसे पहले हमने classification किया किसके basis पे किया कि उनकी plant body differentiated होती है true components में या नहीं तो हमने बोला कि कुछ ऐसे थे plants जे इनकी body differentiated नहीं थी distant components में तो उनको हमने एक division में डाल दिया first division में डाला जिसका नाम हमने बोला थेलो फाइटा अब हमने बोला कि इसके अलावा भी ऐसे plants हैं जिनकी body differentiated होती है distant components में true leaves, stems और leaves में वो होते हैं प्रेजेंटी के उनको further हमने दो categories में divide कर दिया एक में हमने बोला कि ऐसे organisms ऐसे plants जिनकी body distinct components में differentiated हैं और उनमें vascular tissues हैं या नहीं तो अगर ऐसे plants जिनकी body differentiated होती है distinct components में प्लस उनके पास present होते हैं जिनके पास नहीं होते हैं vascular tissues ठीक है? उनको हमने second division में डाल दिया और हमने उनको नाम दिया bryophyta अभी तक हमने दो division पढ़ लिये हैं कौन-कौन से thelophyta and bryophyta thelophyta में हमने क्या देखा था? सबसे पहले हमने start किया था planting kingdom की साथ हमने बोला था कि plant body differentiated है distinct components में या नहीं तो आपने बोला हाँ कुछ हैं जिसमें की होती हैं लेकिन कुछ ऐसे हैं जिनमें की differentiation नहीं में देखने को मिलेगा तो हमने बोला कि ठीक है एक काम करते हो उसको हम एक division में डाल देते हैं और उस division का नाम हम रखते हैं thelophyta फिर हमने बोला कि ऐसे भी plants हैं जिनकी body differentiated है तो क्या उनमें vascular tissues हैं या नहीं तो हमने बोला हाँ कुछ ऐसे भी है कि जिनमें नहीं है और जिनमें होते भी है चलो ठीक है तो ऐसे plants जिनकी body differentiated होती है प्लस उनके पास vascular tissues नहीं होते हैं उनको हमने second division में डाल दिया किसमें? ब्रायोफाइटा में तो अब तक हम दो division देख चुके हैं कौन-कौन सा तेलोफाइटा एंड ब्रायोफाइटा अब हम बात करते हैं आगे की हम start करें उस उन plants के साथ जिनके पास well differentiated body parts तो रहते हैं बोडी रहती है लेकिन उनके पास vascular tissues भी होते हैं ठीक है? तो further हमने कैसे divide किया? ऐसे plants जिनकी body differentiated थी distinct components में और उनके पास vascular tissues भी थे उनको further दो categories में हमने divide किया एक जो की seeds produce नहीं कर सकते और वो जो की seed produce कर सकते हैं ठीक है? तो जो produce नहीं कर सकते उनको हमने नाम दे दिया cryptogames यानि की ऐसे plants जिनकी body differentiated होती है distinct components में उनके पास vascular tissue भी होता है लेकिन वो seeds produce नहीं कर सकते हैं उनको हमने नाम दे दिया cryptogames अब ऐसे plants जिनकी body differentiated होती है distinct components में vascular tissues भी होंगे और वो seeds भी produce कर पाएंगे और उनको हमने नाम दे दिया क्या? fenerogames इतना clear है next हमने बोला इसी fenerogames को हमने दो divisions में divide कर दिया कौन-कौन से gymnosperms and angiosperms क्या basis था division का? ये जो gymnosperms की seeds होते हैं seeds तो ये produce कर रहे हैं लेकिन इनके जो seeds होंगे वो naked होंगे याने की उनके उपर fruit की covering नहीं होगी angiosperms क्या होते हैं? angiosperms वो होते हैं plants जिनके seeds जो होती हैं वो covered होती है ठीक है? इसको हमने दो categories में divide किया एक को हमने बोला cryptogames और एक को हमने बोला phenerogames कौन से होते हैं? जिनके पास seeds नहीं होते जो नहीं produce कर सकते और phenerogames कौन होते हैं? जो की seed produce कर सकते हैं further इनको हमने दो divisions में divide कर दिया किसके basis पे? कि इनके seeds naked हैं या फिर fruits के covering के साथ हैं fruits के अंदर enclosed हैं तो एक division क्या हमने बोल दिया? gymnosperms जिसके seeds क्या है? fruits के अंदर enclosed नहीं हैं और angiosperms जिनके seeds fruits के अंदर enclosed हैं ठीक है? further जो हमारा gymnosperm है उसको भी divide किया किसमे? monocords में और dicords में अब ये monocords क्या होते हैं? पढ़ेंगे angiosperms के बारे में इस level पे आप इतना ध्यान रखिये कि हमारे पास जो kingdom planted था ठीक है? उसको in basis पे further divide किया गया क्या क्या था? कि उनकी body differentiated होती है distinct components में या नहीं? इसके बाद में उनके पास vascular tissues हैं या नहीं? seeds produce कर सकते हैं कि नहीं? अगर कर सकते हैं तो क्या उनके seeds fruits के अंदर enclosed है या नहीं? फिर इसके बाद में वो flowers produce कर सकते हैं या नहीं? चलो ठीक है? स्टार्ट करते हैं प्लांके kingdom को सबसे पहले हमने divide किया था किसके वेसिस पे? कि body differentiated होती है या नहीं? distinct components में याने कि true leaves, true stem and true roots तो हमने बोला कि नहीं कुछ organism, कुछ plants ऐसे हैं जिनकी body differentiated नहीं होती है उनको हमने एक division में डाल दिया थैलोफाइटा में फिर हमने बोला कि नहीं कुछ ऐसे भी होता है जिनकी body differentiated होती है तो चलो next basis हम ढूनते हैं कि क्या उसमें vascular tissues present हैं या नहीं तो आपने बोला कि कुछ ऐसे होते हैं जिनके पास नहीं होता body दो differentiated है true components में, distinct components में लेकिन vascular tissues नहीं हैं तो कोई बार नहीं हमने उसको दूसरे division में डाल दिया bryophyta में फिर हमने start किया उन plants के साथ जिनकी body differentiated होती है प्लस उनके पास vascular tissues भी होते हैं उनको हमने दो categories में डाला cryptogames and phenerogames क्यों डाल दिया हमने further classification किया किसके basis पे कि वो seeds produce कर सकते हैं या नहीं तो cryptogames seeds produce नहीं कर सकते वहीं जो हमारे phenerogames होते हैं वो produce कर सकते हैं further cryptogames को एक और division में डाला जिसे हमने बोला teradophytes और इसके बाद में phenerogames जिनके पास seeds produce हो सकते हैं उनको हमने दो categories में further दो divisions में divide कर दिया gymnosperms and angiosperms gymnosperms क्या होते हैं जिनके seeds fruit के अंदर enclosed नहीं होंगे और angiosperms क्या होते हैं जिनके seeds foods के अंदर enclosed होते हैं angiosperms को हमने further दो categories में categorize किया dicots में और monocots में ठीक है यह हुआ पूरे kingdom plantay का division अब हम next video में start करेंगे किस के साथ? first division के साथ thylophita के साथ ठीक है? इस video में हमने kingdom plantay के बारे में कुछ basic characteristics पढ़ लिए और उनका classification था divisions में वो भी हमने देख लिया next video में हम start करेंगे division thylophita के साथ complete course के लिए magnet bins plus में जरूर अप्डेट कर दे और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnet bins.com पर thank you for watching hello everyone आज हम इस video में start करने वाले हैं kingdom plantay का first division जो की है division thylophita right हम start करेंगे thylophita division के साथ जैसा कि हमने previous video में देखा था कि किस तरह से plantay को five divisions में divide किया गया बहुत सारे basis थे कि body distinct components में differentiated है या नही vascular tissues है या नही seeds bear कर सकती है नही seeds उनकी fruits में enclosed है या नही flowers bear कर सकती है या नही तो उसके basis पे इतना सारा हमने classification किया था into five divisions उसी के बाद आज हम start करते हैं first division के साथ जो की है thylophita अब यहाँ पे जो organisms आ रहे हैं plants आ रहे हैं उनकी कुछ basic characteristics जान लेते हैं right so welcome to magnet brains मैं हूं विबुति खरे तो चलिए start करते हैं आज का हमारा topic division thylophita के साथ तो जब हमने classification पढ़ा था प्लांटे का तो thylophita को हमने क्यों division में रखा था अलट division में हमने क्यों रखा था हमने first basis दिया था classification का कि body differentiated distinct components में है या नहीं तो thylophita में ऐसा हुआ था कि body differentiated नहीं होती है तो अब विस्ती बात है इसमें आने वाले जो plants होंगे वो कैसे होंगे उनकी जो body है वो differentiated नहीं होती है distinct components में याने कि उनमें true stems, leaves और roots absent होते हैं फिर इसके बाद में ये होंगे eukaryotic organisms याने कि well defined nucleus present होगा और membrane bound organelles भी present होगे फिर हमने बोला ये होते हैं non motile याने कि ये stationary होते हैं ये move नहीं कर सकते एक जगा से दूसरे जगा locomotion show नहीं करेंगे motile नहीं होंगे लेकिन movement show कर सकते हैं फिर इसके बाद में autotrophic होगे याने कि अपना खाना खुछ synthesize कर सकते हैं अब इनके पास different pigments present होते हैं तो obviously बात है अगर ये autotrophic हैं याने कि अपना food खुछ synthesize कर रहे हैं तो obviously इनके पास chlorophyll तो present ही होगा chlorophyll help करता है photosynthesis में खाना बनाने में तो इनके पास chlorophyll और उसके साथ में कई सारे और भी pigments present होते हैं जो कि इनको अलग-अलग colors भी provide करते हैं फिर इसके बाद में ये तो point हमने पहले cover कर लिया है कि differentiated नहीं होती है plant body into distinct components इनको हम अलगी भी कहते हैं अब आप ये वाली अलगी के साथ monera और protista में जो हमने देखी थी algae उनके साथ confused मत होना ये multi cellular होती है और eukaryotic होती है और वो जो हमने देखी थी वो unicellular थी और prokaryotic थी यहाँ पे हम देखते हैं कि telophyta में जो plants आते हैं उनको हम अलगे कहते हैं अलगे भी कह सकते हैं और ये कैसे होंगी multi cellular होंगी और eukaryotic होंगी फिर इसके बाद में mostly aquatic होते हैं याने कि पानी में मिलेंगे पानी marine water भी हो सकता है या फिर fresh water भी हो सकता है फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि ये edible भी हो सकती हैं और toxic भी हो सकती हैं इनको हम खा भी सकते हैं और ये toxic भी हो सकती हैं ठीक है अब इसके बाद में इनके कुछ examples हैं जो कि आपकी NCRT ने mention करे हैं कौन-कौन से? Spirogyra, Eulothrix, Alva, Cara and Cladophora अब यहाँ पे आपको एक diagram दिख रहा है कई सारे, ठीक है ना? Spirogyra, Eulothrix, Cladophora, Alva, Cara यह सब आपकी NCRT में mention है अब अगर मैं आपसे पूछो कि क्या इनकी body आपको differentiated दख रही है क्या? आप बता सकते हो कि इसकी roots कहां है या इनके stem कहां है या इनकी leaves कहां है नहीं बता सकते यही तो basis था classification का इसे लिए तो इनको हमने थेलोफाइटा division के आंदर रखा हुआ है इनके पास vascular tissues भी नहीं होंगे इत्ती चीज़ clear है अब अगर आपको यह diagram इतना अच्छा ना लग रहा हो attractive ना लग रहा हो तो आप इन diagrams को क्योंकि आपकी NCRT में given है आप इन diagrams को इन picture से भी समझ सकते हैं यह है spirochaira का ठीक है? true stem, leaves वगेरा कुछ भी present नहीं है यह microscope के अंदर जब आप देखोगे तो आपको कुछ इस तरह का structure देखने को मिलेगा फिर यह हम बात करते है यह lotrix की ठीक है फिर आया अपना alva alva में आप देख रहे हैं यह पानी के अंदर है leaf like structure आपको देखने को मिल रहा है लेकिन यही है पूरी एक plant body अब आप ज़रा इसमें मुझे बताओ कि plant, stem का है, leaves का है, roots का है कहीं देखने को मिलेगा आपको है ना? फिर इसके बाद में यह आता है हमारा कारा और यह है हमारा cladophora ठीक है? तो यह कुछ pictures हैं जो आपको attractive लगेंगी, interesting लगेंगी इनी की help से NCRT में जो diagrams हैं वो आप याद रख सकते हो कारा की तो हमने colored image almost इसी तरह की देखी है ठीक है? अलबा की भी हमने इसी तरह से देखी है, काफी green दिख रही थी spinach leaves के समान दिख रही थी है ना? तो हमने इनके diagram भी देख लिए NCRT ने कौन-कौन से example दिये है थेलोफाइटा के अंदर जो organisms आते हैं, plants आते हैं वो भी हमने देख लिए, basic characteristics भी हमने देख लिए, क्या-क्या देख लिया body differentiated नहीं होगी distinct components में, trues, tam, leaves वगेरा सब absent होगी, vascular tissues भी absent होगे, eukaryotic होती है, याने की well-defined nucleus and cell organs present होगे, non-motile होते हैं, एक जगा से दूसरे जगा पे locomotion show नहीं करेंगे ठीक है, फिर इसके बाद में autotrophic होते हैं, अपना खाना खुच synthesize करेंगे, जब synthesis की बाद चल रही है, तो obviously बात है, pigments भी present होगे, तो chlorophyll के साथ-साथ और कई सारे इनमें pigments भी present होगे, फिर plants को हम अलगे भी कहते हैं, लेकिन ये अलगे अलग होगे, monera और protist में जो हमने देखे थे, क्यों? क्योंकि ये होगे multicellular and eukaryotic, फिर इसके बाद में ये mostly aquatic होते हैं, जाधा तर पानी में ही मिलेंगे, marine water में भी मिल सकते हैं, और fresh water में भी मिल सकते हैं, फिर इसके बाद में इनको हम खा भी सकते हैं और बहुत से ऐसे भी होते हैं, जो कि हमारी body के लिए toxic होते हैं कौन-कौन से examples आपकी NCRT ने दिये हैं और हमने इनकी colored images भी देख ली, इमेजस को कहीं से देख करके हम नहीं बता सकते कि इन में stem कहां है, leaf कहां है और roots कहां है यही पेसिस था, classification का जिसके कारण kingdom plant को first division में, जिसको हमने बोला thailophyta उसमें divide किया उसमें क्या-क्या characteristics होते हैं वो भी हमने देख लिए, अब हम next video में बात करेंगे second division की, ठीक है और उसमें क्या-क्या characteristics होते हैं क्या उनकी body में उनकी body divided होती है distinct components में या नहीं, vascular tissues हैं या नहीं, वो सब हम cover करेंगे next video में, complete course के लिए Magnet Brains Plus में जरूर upgrade करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone, आज हम इस वीडियो में start करेंगे Plante Kingdom का second division जो की है Bryophyta हमने start किया था Kingdom Plante के साथ और हमने देखा था कि किस basis पे, किस तरह से उनका classification किया गया है 5 division में, उसमें से भी हमने previous video में, first division जो की है Thelophyta, वो हमने cover कर लिया था, आज हम बात करेंगे second division की, जो की है Bryophyta, so welcome to Magnet Brains, मैं हूँ विभूती खरे, तो चलिए start करते हैं, आज का हमारा topic division Bryophyta के साथ, अब अगर आपको याद हो तो previous video में हमने देखा था कि जो 5 हमने divisions में divide किया था, Kingdom Plante को, उसमें से first basis क्या देखा था हमने, कि उनकी body differentiated होती है distinct components में या नहीं तो जिसमें नहीं होती, उसको हमने एक division नाम दीजे था, Thelophita Thelophita क्या होता है, यह हम पढ़ चुके हैं अब next जो था, और organisms, और plants, जिनकी body distinct components में differentiated होती है, याने कि true stems और leaves present होती है या नहीं, जिनमें होती है उनमें भी हमने दो basis देख रहे थे, उनको दो categories में categorize किया था कि उनमें vascular tissues present होते है या नहीं, तो जिनमें नहीं होते, उनको हमने डाल दिया था, किसके अंदर ब्रायोफाइटा के अंदर ब्रायोफाइटा क्या है, ब्रायोफाइटा ऐसे plants हैं जिनकी body differentiated तो होती है distinct components में, ठीक है लेकिन उनके पास vascular tissues नहीं होते हैं, तो basic characteristics क्या हमने ब्रायोफाइटा का देख लिया, body differentiated होगी, किस-किस में stem-like और leaf-like structure में देखो, true stem-leaves और roots आने में अभी बहुत time लगेगा, लेकिन इनमें at least stem-like leaves-like या root-like structure देखने को मिल जाते हैं इसलिए इनको हमने second category में categorize किया है, ठीक है इनमें क्या होंगे, true stems और leaves roots तो नहीं होंगे, लेकिन leaves-like, roots-like और stem-like structures present होते हैं जो इनके root-like structures होते हैं, उन्हें हम कहते हैं rhizoids, और rhizoids का क्या काम होता है rhizoids का काम होता है water का absorption ठीक है, इतना clear है आपको, क्या बताया मैंने कि इनकी body differentiated तो होती है, लेकिन true stems, leaves और roots आने में अभी थोड़ा time है इसलिए इनमे stem-like, roots-like और leaves-like structure present होते हैं इनकी root-like structures को हम क्या कहते हैं, rhizoids कहते हैं और ये rhizoids क्या करते हैं, water absorption का काम करेंगे फिर इसके बाद में, इन्हें हम कहते हैं amphibians of plant kingdom इसको जरा कर लेना star mark क्या मतलब हुआ, amphibians का amphibians वो organisms होते हैं जो की land में भी रहते हैं और water में भी रहते हैं ठीक है, पानी में भी रहेंगे और land में भी रहेंगे ऐसे organisms को हम कहते हैं amphibians, ठीक है और जो bryophytes होते हैं bryophyta के अंदर जो plants आते हैं, organisms आते हैं वो क्या होते हैं, plantae kingdom के amphibians कहलाए जाते हैं ठीक है अब सवाल यह आता है कि इनको हम amphibians क्यों बोल रहे हैं क्या जरुवत है पानी में रहने की एक ही जगह रह ले ना या तो land पे रह ले या water पे रह ले दोनों जगह क्यों रहते हैं actually क्या होता है, जैसा कि हमने classification में देखा था कि इनकी body differentiated होती है distinct components में लेकिन इनके पास vascular tissues नहीं होते याने कि food और water को conduct करने के लिए जो specialized tissues होते हैं, xylem and phloem जिसको हम मिला कर कहते हैं vascular tissues वो इन में absent होते हैं तो इनको क्या करना पड़ता है ये पानी में रहते हैं उस चीज के लिए, क्योंकि conduction के लिए तो कोई चीज है नहीं, लेकिन water तो चाहिए क्योंकि survive करना है तो इसलिए land के साथ-साथ इनको water में भी रहना पड़ता है water में रहने का एक और reason है actually इन में जब reproduction होता है तो male gamit जो होता है वो body से निकलके male body से निकलके male plant से निकलके swim करते हुए female plant तक आता है ठीक है, जो male gamit होता है वो क्या करेगा, swim करेगा ठीक है, तैर के आएगा अब तैरने के लिए पानी तो चाहिए न इसलिए इनको पानी में रहना पड़ता है land के साथ-साथ पानी में भी रहना पड़ता है क्योंकि ये reproduction के लिए इन में reproduction कैसा होता है external fertilization होता है याने की gamits जो होते हैं वो parent body से बाहर निकल आते हैं ठीक है, तो external fertilization होता है जिसके कारण जो male gamit है वो swim करते हुए female body के पास पहुँचता है अब swim करने के लिए पानी की जरुबत होती है इसलिए कि aquatic life भी जीते है land के साथ-साथ पानी में भी मिलेंगे viscular tissues है नहीं water और food के conduction के लिए इसलिए इनको कहां रहना पड़ता है damp and moist places पे रहना पड़ता है जहां पे थोड़ी सी, थोड़ा moisture हो थोड़े गीले हो ऐसी जगा पे इनको रहना पड़ता है इनकी मजबूरी है इसी वज़ा से इनको हम क्या कहते हैं amphibians कहते हैं यानि कि ऐसे plants, ऐसे organisms जो कि land और soil या water दोनों में रहते हैं उन्हें हम क्या कहेंगे amphibians कहते हैं और प्राइओफाइट्स जो होते हैं वो kingdom plant के amphibians होते हैं इतना clear है फिर इसके बाद पे amphibians वाला हमने point clear कर लिया differentiated वाला हमने point clear कर लिया rhizoids present होते हैं rhizoids को क्या काम होता है water को absorb करना यह point भी हमने clear कर लिया next point हम बोलते हैं कि autotrophic organisms होते हैं यानि कि अपना खाना खुद synthesize करेंगे यह point भी हमने देख लिया फिर हमने बोला specialized tissues for water and food conduction is absent यानि कि vascular tissues इसमें नहीं होंगे यह point भी हमने clear कर लिया अब इसके कुछ example हैं जो कि आपकी NCRT में दिये हैं कौन-कौन से हैं rhizia, moss जिसको हम funeria भी कहते हैं और mercantia यह 3 examples हैं आपकी NCRT में दिये गए हैं यह उनके कुछ structure है ठीक है, यह दिख रहा है आपको यह है rhizia फिर इसके बाद में यह है mercantia और यह है funeria अब इसके थोड़ा और interesting simplified diagram देखने की हम कोशिश करते हैं जैसे की यह है rhizia का अब देखो इसमें आपको यह black color के root-like structures आपको देखने को मिलेंगे और इनी को हम क्या कहेंगे rhizoids कहेंगे यह ऐसे plants ने जिनके पास stem-like, root-like और leaf-like structures प्रेजेंट थे ठीक है, root-like structures को हमने क्या बोला था rhizoids बोला था और आप clearly रीसिया में देख सकते हैं कि किस तरह से plant body से root-like structures जो है ना tiny root-like structures आ रहे हैं यह true roots नहीं है लेकिन root-like structure से जिसको हमने क्या बोला, rhizoids बोला फिर इसके बाद में next example आता है funeria का, funeria में जड़ा आप देखो, इनके पास देख रही कि एक main axis, ठीक है इनके पास भी रहेंगे rhizoids stems, leaves भी दिख रही है ठीक है, और इसके बाद में main axis भी दिख रही है तो root-like rhizoids हो गए, leaves हो गई और main axis थोड़ी बहुत stem से similar है, stem-like है ठीक है, फिर इसके बाद में यह होता है mercantia mercantia में भी आप clearly देख सकते हो यह roots, जो है visible है, छोटी-छोटी root-like structures, जिसको हमने क्या बोल दिया, rhizoids बोला आपको roots दिख रही है stem-like structure देख रहे हैं ठीक है, leaves-like structure देख रहे हैं यही basis था इनके classification का तो हमने यह सभी examples जो कि आपकी NCRT में दिये गए हैं वो भी हमने cover कर लिए और जो basic characteristics हैं bryophytes के वो भी हमने देख लिए कि इस point को आप star mark कर दीजेगा कि यह amphibians होते हैं क्यों amphibians कहलाते हैं क्योंकि land और water दोनों पे रहते हैं water में रहने की जरुवत क्यों होती है क्योंकि reproduction के लिए male gamet swim करके female plant तक आएगा कैसे आपाएगा? swim करके आएगा swimming करने के लिए पाने की जरुवत पड़ेगी तो तैर के आएगा इसलिए यह aquatic life भी जीते हैं फिर इसके बाद में body differentiated होगी stem-like, root-like और leaf-like structure में root-like structures को हम बोलते हैं rhizoids, rhizoids क्या काम करते हैं water का absorption करते हैं फिर इसके बाद में यह होंगे autotrophic यानि की अपना खाना खुच synthesize करेंगे फिर specialized tissue होते हैं water और food conduction के लिए जिसको हम कहते हैं viscular tissues यह इन में absent होंगे, बिल्कुल नहीं होंगे फिर what कहां मिलेंगे dam and moist areas में मिलेंगे ठीक है पानी में रहरे हैं वो ठीक है और जब यह land पे आएंगे land पे भी कहां रहेंगे dam and moist areas में रहेंगे फिर हमने इसके तीन example पढ़ लिये, कौन-कौन से resia, फिर हमने पढ़ा moss जिसको हम funerary भी कहते हैं और हमने पढ़ लिया mercantia और यह इस तरह के हमने इसके diagram भी देख लिये और हमने किस तरह से इनके structures में root like rhizoids देखने को मिल रहे हैं वो भी हमने इसमें cover कर लिया है अब next video में हम start करेंगे third division के साथ third division में कौन-कौन organisms आते हैं, उनकी क्या characteristics हैं, वो सब हम next video में cover करेंगे complete course के लिए Magnet Brains इस प्लस में जरूर upgrade करें और इस topic के notes आपको available हैं हमारी official website पर magnetbrins.com पर Thank you for watching Hello everyone, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Kingdom Plante का third division जो की है Kingdom Division Teradophyta हमने start किया था 5 Kingdom Classification के साथ जिसमें हमने Monera, Protesta, Fungi पढ़ लिया है, हमने start किया था अलग-अलग basis पे उनको further divisions में divide किया गया उसमें से भी हम अभी तक कौन-कौन से division पर चुके हैं Telophyta पर चुके हैं और Bryophyta पर चुके हैं आज हम इस वीडियो में बात करेंगे third division की जो की है division Teradophyta So welcome to Magnet Brains, मैं हूँ विबुती खरे तो चलिए start करते हैं आज का हमारा topic division Teradophyta के साथ सबसे पहले तो ये first terrestrial plant थे और इसको आप कर लीजे star mark इस point को यानि कि अब ये permanently आ गए थे land पे अब ये वाटर में जाने की जरूरत नहीं थी तो ये सबसे पहले terrestrial plant थे यानि कि land पर आने वाले सबसे पहले plant थे फिर इसके बाद में plant body is differentiated into roots stems and leaves अभी तक हमने ब्रायोफाइटा में देखा था कि body में जो plant body थी वो differentiated तो हो गई थी distinct components में लेकिन ब्रायोफाइटा में हमने देखा था कि root like, stem like और leaves like structure थे लेकिन जब हम बात करेंगे teradophyte की तो यहाँ पर stem like या root like structures नहीं properly stem, roots और leaves present होंगी ठीक है, फिर इसके बाद में जो leaves जो होती हैं वो leaflets की बनी होती है जैसे कि normally leaves आपको कैसी दिखेंगी इस तरह से दिखती है ठीक है, leaves को हम बनाएंगे green color से अब teradophyte की जो leaves होती है वो leaflets की बनी होती है याने कि यह रही एक leaves और यह इस तरह से leaflets की बनी होती है चोटी-चोटी leaves like structure होती है उन्हें हम क्या कहते हैं leaflets कहते हैं और इनहीं की यह बनी होती है जैसे कि आपको यह fern के diagram में clearly visible है ठीक है, यह एक leaf है लेकिन यह चोटी-चोटी leaflets से बनी होती है इन leaves को हम sporophylls कहते हैं क्यों कहेंगे? क्योंकि इनके पास spores present होते हैं इन leaflets के पास क्या होंगे? spores होंगे और इसलिए हम leaves को क्या कहेंगे? sporophylls कहते हैं इनके पास felt developed reproductive organs जो होते हैं वो present होंगे लेकिन वो hidden होंगे कहां होंगे? इनी leaves में होंगे और leaves के अंदर की तरफ present होंगे जब आप plant को उठा की देखोगे आपको ऐसाच कोई reproductive organ नहीं देखेगा लेकिन इन leaves में present होते हैं और अंदर की तरफ present होते हैं याने कि वो hidden होते हैं फिर इसके बाद में इनके पास specialized tissue for food and water conduction याने कि vascular tissues xylem and phloem present होते हैं ये ही तो एक basis था classification का अगर आपको जब हमने kingdom plant को divisions में divide किया था तो आपको याद होगा हमने पढ़ा था कि थेलोफाइटा को हमने क्या बोला था? कि well differentiated body नहीं है याने कि distinct components नहीं है body में फिर हमने बोला था कि ऐसे भी plants होते हैं जिनमें कि body differentiated होती है distinct components में उसमें भी हमने दो categories रख दी थी एक जिनके पास vascular tissues नहीं थे तो उसको हमने एक division नाम दे दिया था उसको हमने बोला था bryophyta फिर इसके बाद में हम आए pteridophyta पे याने कि ऐसे plants जिनकी body differentiated होती है कि इसमें root stems और leaves में प्लस उनके पास vascular tissues भी present होते हैं किस चीज के लिए food and water के conduction के लिए फिर इसके बाद में ये कहां मिलेंगे तो ये rocks के cracks में मिलते हैं moist और shady places में मिलते हैं ठीके जहां पर थोड़ा सा moisture होता है और shady क्यों क्योंकि direct sunlight के contact में ये नहीं आना चाहते हैं इसलिए जहां पर थोड़ी चाओं होगी और moisture होगा वहाँ ये देखने को मिलेंगे rocks के cracks में भी देखने को ये मिल जाते हैं फिर इसके बाद में हमारी NCRT इसके दो एक्जामपल लेती है कौन से? Marsalia and fern और यही diagram हमने यहाँ पर देखा यह fern है आप देख रहे हैं कि leaves किस तरह से छोटी छोटी leaflets से बनी होती है और इनी leaflets पर आपको इनी leaves को हम क्या कहते हैं sporophylls कहते हैं क्यों? क्योंकि इनके उपर sports present होते हैं इनके पास reproductive organs होते हैं लेकिन वो कैसे होंगे? hidden होंगे और Marsalia ने भी आप देखो butterfly कुछ-कुछ structure दिख रहे हैं leaves के तो यह है एक बहुत अच्छा diagram fern और Marsalia का examples है जो कि आपकी NCRT ने mention किया है तो अभी तक हमने क्या-क्या देख लिया अभी हमने देखा कि kingdom plant को हमने उसका हम classification हम पढ़ चोके दे अब हम हर एक division को उठा करके पढ़ रहे हैं सबसे पहले हमने bryophyta देखा था फिर इसके बाद में हमने क्या देखा थेलोफाइटा देखा था अब हम देख रहे थे टेरोइडोफाइटा जिसमें कि इन में आने वाले जो plants होते हैं वो stem leaves और roots में divided होते हैं ठीक है differentiated होते हैं फिर इसके बाद में इनके पास food और water को conduct करने के लिए vascular tissues भी present होते हैं याने कि silent flowyum present होंगे अब ये first terrestrial plants थे आने की land पे आने वाले सबसे पहले plants थे फिर इसके बाद में हम बहुते कि इनकी जो leaves होती हैं वो बहुत सारी छोटी छोटी leaflets की बनी होती हैं और leaflets के पास क्या होते हैं spores होते हैं इसलिए leaflets को हम क्या कहेंगे sporophils कहेंगे reproductive organs इन में present होते हैं लेकिन वो hidden होंगे और ये कहां मिलेंगे ये मिलेंगे moist और shady places में क्योंकि sunlight के direct contact में आना नहीं चाहते इसलिए shady places में मिल रहे हैं rocks की cracks वगएरा में भी देखने को मिलेंगे हमारी NCRT ने दो इसके example लिए है Marsella और ferns का तो वो मैंने आपको डाइग्राम से बता जिया कि वो actually दिखते कैसे हैं ठीक है अब हम बात करते हैं आगे की तो हम जब classification पढ़ रहे थे हमने दो categories देखी थी कौन-कौन सी cryptogames and fenerogram ठीक है अब ज़रा इनके बीच में क्या differences हैं वो देखते हैं सबसे पहले जो cryptogames होते हैं उसमें seeds, flowers और fruits तीनों absent होते हैं cryptogames में fruits, flowers और seeds absent होंगे लेकिन जो fenerograms होते हैं उनमें seeds, flowers और fruits प्रेजेंट होंगे next point हम बोलते हैं कि इनके reproductive organs कैसे होते हैं hidden होते हैं चुपे हुए होते हैं किस में? Cryptogames में लेकिन फेनरोगेम्स में हम बोते हैं कि इनके reproductive organs exposed होते हैं external environment से. फिर इसके बाद में ये थे less evolved plants, ठीके इनमें बहुत ज़्यादा evolution नहीं हुआ था, बहुत ज़्यादा complex structure नहीं था इनका, और ये कैसे होते हैं? highly evolved plants होते हैं, इनका जो structure होता है, वो काफी ज़्यादा modified होता है और complex भी होगा. इनमें कौन को राते हैं crypto games में? इसमें आएंगे थेलोफाइट, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट, वो सभी divisions जो अभी तक हम पढ़ चुके हैं, कवर कर चुके हैं, वो किस में आएंगे? crypto games में आएंगे, यानि कि उनके पास seeds, flowers और fruits नहीं होते हैं, उन सभी के reproductive organs कैसे होते हैं, hidden होते हैं, चुपे हुए होते हैं, और ये less evolved plants होते हैं, बहुत जादा complex नहीं होता है, इनका structure simple होता है, ठीक है? फिर इसके बाद में, next आएंगे कौन से हमारे phenerogams, जिसमें हमें देखा कि seeds, fruits और flowers इनमें present होते हैं, reproductive organs इनके exposed होते हैं, और highly evolved plants हैं, और इसमें कौन आएंगे? इसमें आएंगे हमारे next two divisions of kingdom planted, gymnosperms and angiosperms, अब ये क्या होते हैं, कैसे होते हैं, कौन-कौन से examples इसमें आते हैं, क्या हम इने daily life में देखते हैं, या नहीं, इनके fruits को हम खा सकते हैं, या नहीं खा सकते हैं, ये सब हम देखेंगे कब, जब हम gymnosperms और angiosperms को पढ़ेंगे, हैने की हमारे three divisions अभी तक complete हो चुके हैं, कौन-कौन से, थेलोफाइट, प्राइओफाइट और तेरेडोफाइट, अब हमारे बचे हैं, दो और division, जो की हैं gymnosperms और angiosperms, जब हम ये पढ़ लेंगे, तो हमारा पूरा kingdom planted हम cover कर लेंगे, ठीक है, तो इस पीडियो के लिए अभी इतना ही, complete course के लिए Magnet Brains Plus में जरूर अपग्रेड कर दें, और इस topic के notes आपको available हैं, हमारी official website पर, magnetbrains.com पर, thank you for watching. Hello everyone, आज हम इस वीडियो में start करेंगे, kingdom planted का 4th division, gymnosperms. हमने start किया था kingdom planted और उसमें हमने देखा था कि किस तरह से, जितने भी plants हैं, उनको 5 divisions में अलग-अलग classification के basis पे classify किया था. उसमें हम अभी तक पर चुके हैं, 3 divisions, कौन-कौन से, thelophytes, bryophytes and teradophytes. इस वीडियो में हम start क करेंगे, new और 4th division, जो की है, gymnosperms. So, welcome to magnet brains, वैं हुआ विबुती खारे, तो चलिए, start करते हैं, आज का हमारा topic, division, gymnosperms. देखो, सबसे पहले क्या हुआ, कि, जिसे कि हमने classification किया था, कि जो gymnosperms होते हैं, इनके पास, क्या होते हैं, seeds होते हैं, ठीक है, seeds IQ, actually seeds I embryo को protect करने के लिए, अब ये embryo क्या होता है, देखो, हमने basic reproduction देखा था, उसमें हमने क्या देखा था, male और female gamut आके combine होते हैं, और क्या बनाते हैं, zygote बनाते हैं, ठीक है, ये आया, एक male gamut, और ये आया, एक female gamut, ठीक है, और ये दोनों कैसे होते हैं, haploid होते हैं, हमने cells के chapter में जिसको हमने बोला, zygote, अब इस zygote में क्या होता है, cell divisions होते हैं, number of cells बढ़ जाते हैं, तो ऐसा structure जिसमें कई सारे cells होते हैं, उसे हम क्या कह देते हैं, embryo कह देते हैं, क्या हुआ, fertilization हुआ, याने की male और female gamut आये, fertilize हुआ, और ये क्या बन गया, zygote बना, जो कि एक deployed cell था अब इस cell में जब number of cells और बढ़ जाएंगे, division से, तो इस structure को हम क्या बोलेंगे, embryo बोलेंगे, ठीक है, तो इस embryo को protect करने के लिए seeds आये, याने की आप normally जब आप fruits खाते हो, उसमें आपने क्या करा, pulp खाया, pulp के अंदर क्या मिलेगा, आपको seeds मिलेंगे, और उस seed को भी करता है, और उसके अंदर का जो embryo होता है, वही एक plant body form करेगा, उसके पास roots आएंगी, shoots आएगा, ठीके leaves वगेरा आएंगी, branches आएंगी, flowers आएंगे, fruits आएंगे, तो ये एक basic method है, process है, जिस तरह से plants reproduction करते हैं, और new plant body का formation करते हैं, अब क्या हुआ, कि aquatic life से terrestrial life में आने के ल उसमें से एक major challenge था, इस embryo का protection, किस चीज़ से, कि ये तहीं dry न हो जाए, तो bryophytes और teradophytes ने क्या किया, कि इस embryo को ये present ही वहां रहे, जहां पे थोड़ा सा moisture था, पानी था, ठीक है, जिसकी वज़े से इनका embryo सूखने से बच गया, लेकिन जब हम land पे आएंगे, जब हम dry regions पे जाएंगे, तो वहां पे पानी की availability इतनी होगी नहीं, तो क्या होगा, ये embryo तो सूख जाएगा, अब जब embryo ही सूख जाएगा, तो plant reproduction कैसे होगा, याने कि new plant का formation कैसे होगा, है ना, तो इस चीज़ को, इस drawback को overcome करने के लिए आए, कौन seeds, seeds ऐसी structure होते हैं, जो कि embryo को protect कर लेते हैं, याने कि ये रहा एक embryo और उसके उपर आ गई एक seed की covering, seed को हम green color से बना देते हैं, ठीक है, ये red वाला क्या है, red है embryo, और ये green part क्या है, ये है इसके उपर का seed, जिसने क्या किया, embryo को सूखने से बचा लिया, अभी तक मैंने आपको क्या पढ़ाया, कि aquatic life से terrestrial life में आने के लिए बहुत सारे challenges face करने थे, उसमें से एक major challenge क्या था, embryo को सूखने से बचाना था, ब्रायोफाइट्स और टेरेडोफाइट्स ने क्या किया, उन्होंने वो रहते ही ऐसी जगा पे थे, जहां पे थोड़ा सा moisture हो, है ना, जिससे कि उनका embryo जो है, वो सूखने से बच जाए, लेकिन जब हम बात करते हैं terrestrial life की, जहां पे हम dry regions में जाते हैं, ऐसी जगा पे, जहां पे पानी की availability काफी कम होती हो, तो वहाँ पे क्या होगा, embryo तो सूख जाएगा, इस embryo को सूखने से, सूखने से, बचाने के लिए क्या होता है, seeds आते हैं, यह seeds क्या होती है, एक तरह की covering होती है, जो की dry regions में भी embryo को सूखने नहीं देंगे, यानि कि embryo जब तक जब जिम्नो स्पर्म नाम कहां से आया, दो बेसिकली जिम्नो स्पर्म जो term है, वो दो Greek words से derive हुआ, कौन कौन से, एक था अपना जिम्नो और एक था स्पर्मा, स्पर्मा का मतलब होता है, Greek language में, seed, ठीक है, और जिम्नो का क्या मतलब होता है, without cover, यानि कि इनके पास, क्या था, seed यानि कि embryo को protect करने के लिए seed था, लेकिन seed की ऊपर कोई और covering नहीं थी, हम normally जब fruits खाते हैं, तो fruit का हमने pulp खा लेते हैं, और इसके बार में उसके अंदर आपको seed दिखता है, लेकिन जब हम जिम्नो स्पर्म की बात करेंगे, तो उसमें आपको fruit नहीं दिखेगा, सिर्फ क् आया है, embryo को protect करने के लिए है, यानि कि embryo protected होता है seed से, लेकिन seed के पास कोई और cover नहीं होता है, यही जिम्नो स्पर्म का एक special characteristic होता है, तो जिम्नो स्पर्म टम कहां से आया है, दो ग्रीक वर्ट से आया है, जिसमें जिम्नो का मतलब होता है without cover, और seeds का मतलब, sperma का मतलब हो यानि कि ऐसे seeds जिसके उपर fruit की covering नहीं होगी यह वाला point clear है आपको second point में हम बोलते हैं they are primitive and simple seed plants सबसे पहले seed लेके आने वाले यही plants थे तो सबसे पुराने हुए, सबसे पहले आये थे तो हमने इनको primitive बोल दिया और यह काफी simple होता है तो most primitive and simple seed plants थे यह कौन? gymnosperms फिर usually perennials, evergreen and mostly woody plants याने कि evergreen हमेशा इनके पास पेड जो है वो लदा रहता है हरी पत्तियों से इसलिए इनको हमने बोला evergreen हमेशा इसको आपको इनके पास greenery दिखेगी हमेशा यह green दिखेंगे ठीक है इसके बाद में mostly woody plants होते है और perennials होते है perennials पे हम बोलते हैं कि इनकी जो life span है वो काफी जादा होती है काफी सालों तक ही survive करते है तो यह perennials हो गए, evergreen होते है हमेशा green leaves होगी, इनके पास कभी सूखते नहीं है और इसके बाद में mostly woody plants होते है फिर इसके बाद में इनके पास true roots, stems और leaves भी present थे अभी तक जो हम division देख रहे थे उसमें हमने देखा था कि root like, stem like, leaf like structure थे लेकिन जब हम बात करेंगे gymnos pumps की तो इसमें कोई भी confusion नहीं होगा true roots, stem, leaves सब present होगी फिर इसके बाद में इनके पास xylem यानि कि जो हम vascular tissues की हम बात कर रहे थे तो vascular tissue में भी xylem present होगा और phloem present होगा लेकिन xylem में जो हमने, जब हम xylem बढ़ रहे थे तो उसमें हमने पढ़ा था कि xylem जो होता है वो चार टाइप के cell से बनता है एक टाइप का cell कौन था उसमें vessels तो xylem में vessels absent होगे कहां? जिम्नो स्पर्म में और phloem में भी companion cells absent होगे यानि कि vascular tissues तो present है लेकिन xylem में vessels absent होगे और phloem में companion cells absent होगे फिर इसके बाद में इनके examples है आपकी NCRT ने mention किया है pines and deodor अब देखो, यहाँ पे आपको pine tree का एक example देख रहा है ठीक है? यह actually pines क्या होते हैं? यही क्या होंगे? seeds होंगे. यह seeds ही है जो आपको brown color का structure देखने को मिल रहा है, यह इनके seeds है और seeds जो होंगे, वो fruit से covered नहीं होंगे ठीक है? वही उसे तो हमारा gymnosperm का नाम आया है seeds हैं लेकिन without fruits फिर इसके बाद में यह है एक deoda tree जैसे आप देख रहे हैं characteristics मैंने आपको बताया थे कि evergreen होते हैं और perennial होते हैं woody trees होते हैं तो यह आपको देखने में बिलकुल एक normal tree जैसा देख रहा है लेकिन यह है क्या एक gymnosperm है? राइट? और जैसे कि हमने बोल दिया कि इसके seeds के पास fruit की covering नहीं होती है और एक और point है world का जो largest tree है वो भी एक gymnosperm है और उसका नाम क्या है? उसका नाम है coastal redwood tree यह एक ऐसा tree है जो की world में सबसे ज़्यादा लंबा है, tallest tree है और यह भी क्या है? एक gymnosperm ही है इसका नाम क्या है? coastal redwood tree इतना समझ में आया अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया? हमने पढ़ा था आज division gymnosperms के बारे में gymnosperms में हमने बोला कि यह ऐसे plants थे जिनके पास seeds तो आये embryo को protect करने के लिए लेकिन इनके पास seed के पास कोई covering नहीं थी याने की fruit नहीं था इसी तरह से जैसा कि gymnosperm में हमने बोला कि ग्रीक वर्ट से derived किया गया है यह term gymnos का मतलब होता है without cover और sperma का मतलब होता है seeds याने की seeds के पास fruit की covering नहीं होगी seeds क्यों आये थे? embryo को protect करने के लिए क्योंकि यह जो plants थे यह terrestrial plants थे यह land पे आ गए थे इनको पानी इतने easily available नहीं था ठीक है तो embryo कहीं सूख न जाए उसको protect करने के लिए फिर seeds आए फिर इसके बाद में यह primitive थे सबसे पहले seed लेकर के यहीं आये थे और simple seed plants थे फिर इसके बाद में यह perennial होते हैं evergreen होते हैं और mostly woody plants होते हैं फिर इनके पास true stems और leaves present होते हैं xylem के पास vessels absent होंगे और flowem के पास companion cells absent होंगे लेकिन हम यह नहीं बोलेंगे कि vascular tissues हैं ही नहीं हैं लेकिन एक एक जो है element है जिसे xylem का vessel absent है phloem का companion cell absent है लेकिन vascular tissues present है फिर इसके बाद में examples थे इनके pines and deoda तो यह हमने आज division हमारा gymnast pumps पढ़ लिये हैं हमने अच्छी तरह से एक एक characteristics को देख लिये हैं क्या इनके main characteristics थे किस नाम से किस चीज के लिए जाने जाते हैं और हमने सब कुछ एक quick recap भी हमने इसका देख लिया अब हम next video में बात करेंगे 5th और last division की angios pumps के बारे में तो complete course के लिए magnet brains plus में जरूर upgrade करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone आज हम इस video में पढ़ेंगे division angios pumps हमने start किया था plant kingdom के साथ kingdom planting के साथ और उसमें हमने देखा था कि किस तरह से अलग-अलग plants को अलग-अलग divisions में divide किया गया कि उनमें vascular tissues हैं या नहीं seeds बना पाते हैं या नहीं flowers produce कर पाते हैं या नहीं अलग-अलग basis पे उनको 5 divisions में divide किया गया था अभी तक हम पढ़ चुके हैं कौन-कौन से थेलोफाइट, प्रायोफाइट, टेलोफाइट अड जिम्नोस pumps आज हम बात करेंगे एंजियोस pumps की और इसी की साथ हमारा kingdom planting भी complete हो जाएगा So welcome to magnet brains मैं हूँ विबूती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic अजियोस pumps के साथ अब जैसा कि हमने जिम्नोस pumps में देखा था कि पानी की availability के नहीं था पानी available उसके कारण उनके embryo कहीं सूख न जाए इसके लिए उनने seed की एक covering डवलप कर ली थी embryo के around अब हम जब बात करेंगी एंजियोस pumps की तो एंजियोस pumps जिम्नोस pumps से भी जादा evolved plants हुए trees हुए जिसके कारण इनमें और कहे नहीं नहीं changes आये, modifications आये सबसे पहले जिम्नोस pumps में seed, embryo के उपर आगया seed अब जब हम बात करेंगी एंजियोस pumps के बारे में तो उनमें seed के उपर further एक और covering आएगी जिसको हम बोलते है fruit, ठीक है fruit हम सब खाते है for example, आज हमने खाया apple तो हमने उसका pulpy portion खा़ लिया ठीक है, pulp के अंदर हमें क्या देखा हमें ये दो black color के दो structures देखने को मिलते हैं और ये क्या कहलाते हैं seeds कहलाते हैं और इन्ही seeds के अंदर क्या present होता है embryo embryo जब seed germination का time होता है तो ये seed coat क्या करेगा rupture करेगा, फटेगा और ये ही embryo एक new plant में develop होता है इसकी roots आ जाती है, stems आ जाती है shoot आ जाती ही, leaves वगेरा आ जाती है तो हमने क्या पड़ा gymnos pumps में embryo के ऊपर था seed जब हम बात करेंगे angios pumps की, तो further इस seed के ऊपर एक और covering आ जाएगी जिसे हम कहते हैं fruit अब ये fruit actually बना कैसे देखो सभी plant जो होते हैं उनमें male reproductive organ भी होते हैं और female reproductive organ भी होते हैं ठीक है, female reproductive organ जो होता है plants में उसे हम कहते हैं ovary अब ये बहुत ही एक basic चीज में आपको बता रही हूँ मैं आपको pollination की process बताने वाली हूँ ठीक है, आपको इसे याद करने की जरुवत नहीं है रटने की जरुवत नहीं है, बहुत basic चीज है समझने की कोशिश करिएगा आएगी आपको समझ में देखो, ये है मेरे पास एक flower ठीक है, flower जब हम देखते हैं फूल, उसमें हमें क्या देखने को मिलता है सबसे पहले उसकी petals देखने को मिलती है colored petals जिसे हम पंखुडियां भी बोलते हैं उसके नीचे जहां से आप flower को पकड़ते हो ठीक है, एक swollen एक फूला हुआ पार्ट देखने को मिलेगा उसे हम कहते हैं pistol, याने की सबसे पहले आयकॉन से, कौन से पार्ट आया petals आई, पंखुडियां आई पंखुडियों के center में आपको इस तरह से yellow color करके structures देखने को मिलते हैं बहुत fine होते हैं, बहुत soft होते हैं जुने में ठीक है, फिर इसके बार में उसके नीचे जहां से हम फूल को पकड़ते हैं तो एक swollen part होता है जिसे हम कहेंगे pistol actually, pistol के अंदर जब आप जाओगे उससे dissect करोगे तो वहीं पर आपको plant की ovary मिलेगी इस ovary के अंदर क्या होता है egg already present होता है याने कि female gamete already present होता है gametes क्या होते हैं यह हम अच्छी दर से पढ़ चुके हैं ठीक है, तो pistol के अंदर है ovary ovary के अंदर female gamete already present है अब यह जो आपको fine structures नजर आते हैं petals के बीच में इन में क्या होता है कि male gamete ठीक है, male gamete या तो किसी दूसरे flower का उड़के आ जाता है या फिर यह होता है actually male reproductive organ ठीक है, इन के पास male gamete होता है तो यह male gamete इस ovary के पास पहुंच जाता है और ovary के पास already female gamete है तो male और female gamete का क्या होता है fusion होता है, fertilization होता है और क्या बन जाएगा zygote बनेगा, zygote के बाद क्या बनेगा embryo बनेगा, तो इस तरह से इस ovary के अंदर embryo आया, embryo के उपर seed की coating आ गई, gymnosperm से ही हम पढ़ रहे हैं, इसके बाद में क्या होगा यह पूरी process जो चल रही है यह चल रही है ovary के अंदर तो क्या होगा, जब flower mature करेगा, तो पत्तियां वगेरा सब ज़ड़ जाएंगी और जो ovary है वो बड़ी हो जाएगी, mature हो जाएगी और वो ही fruit में convert हो जाती है, एक बहुत ही basic चीज मैंने आपको बताई है pollination बताई, pollination क्या होता है जब male gamete आकर के female gamete में female में जो pistol part होता है, जहाँ पर ovary present होती है उसमें आ जाएगा तो उसे हम कहते है pollination ठीक है, कैसे? यह फूलों की पंखुडियां है, नीचे एक swollen part है, जिसको हम कहते हैं pistol अब फूलों के बीच में, अमतलब की पत्तियों के बीच में, पंखुडियों के बीच में इस तरह के कुछ yellow structures आपको देखने को मिलेंगे यह होते हैं male reproductive organ अब इनसे male gamete निकलेगा और कहां पहुँचेगा, ovary तक पहुँचेगा ovary में already female gamete है तो वहाँ पे male or female gamete का fusion होगा, fertilization होगा और embryo बन जाएगा embryo के उपर further seed की है coating आएगी और यह पूरी process चल रही थी ovary के अंदर इसलिए ovary mature होगी बड़ी हो जाएगी और एक fruit बना लेगी इतना clear है आपको तो यह fruit आया कहां से है fruit आया है ovary से ही जहां पे पूरी reproduction की process चलती है अब ज़रा एंजियो स्पर्म में आने वाले जो organisms हैं, plants हैं, उनके कुछ basic characters हम देख लेते हैं सबसे पहले तो यह एंजियो स्पर्म नाम कहां से आया है तो देखो, यह एंजियो स्पर्म दो Greek word से derive किया गया है कौन कौन से, एंजियो जिसका मतलब होता है covered फिर दूसरा है sperma, sperma का मतलब होता है seeds, याने कि ऐसे seeds जो कि covered हो, किस से covered हो fruit से covered हो, ठीक है तो एंजियो स्पर्म टर्म कहां से आया दो Greek word से आया फिर इसके बाद में हम बहुते हैं कि highly evolved plants होते हैं अभी तक जित्ते भी हम पूरा जो kingdom plant पढ़ते आ रहे हैं उन में से सबसे ज़्यादा modified और evolved plants कहां मिलेंगे, आपको angio sperms में ही देखने को मिलेंगे इनके पास vascular tissues होते हैं और trues, tam, leaves वगएरा सब present होती हैं यहां तक कि embryo के ओपर covering seed coat और उसकी भी covering fruit भी develop हो जाता है, तो यह highly evolved plant है, जित्ते भी planted kingdom में आप plants देखेंगे, उन में से सबसे ज़्यादा evolved और modified plants आपको angio sperms की category में मिलेंगे इतना clear है, फिर इसके बाद में produce seeds enclosed within the fruit यह हमने अच्छी तरह से पढ़ लिया है plants के पास क्या होते हैं, flowers होते हैं इसलिए इन्हें हम flowering plants भी कहते हैं angio sperms में हमने क्या देखा gymnosperms हमने क्या देखा था कि flower नहीं था, है ना और seed के ओपर कोई coating भी नहीं थी लेकिन जब हम बात करेंगे angio sperms की, तो इनमें flowers produce कर सकते हैं इसलिए इनको हम flowering plants भी कहते हैं फिर seeds develop inside the ovary यह हमने बहुत अच्छे तरह से अभी जब हमने start किया था तो हमने इसी चीज़ से start किया था कि किस तरह से pollination होता है male or female gamet आकर के plant की ovary में fertilize होते हैं और क्या बनेगा, embryo बनेगा embryo के बाद seed की coating आएगी और ovary gets modified into fruit इतना clear है फिर seeds के पास क्या होगा? embryo होगा, यह तो हम gymnosperms से पढ़ते आ रहे हैं तो यह कुछ basic characters हैं उन plants के जो की angiosperms की category में आते हैं फिर इसके बाद में अब हम थोड़े आगे की बात करते हैं आगे हमने बोला कि embryo के पास भी एक structure होता है जिसे हम cotyledons कहते हैं ठीक है? यह cotyledons और क्या कहलाते हैं? seed leaves भी कहलाते हैं जब seed germination का time होगा तो यह leaves की तरह soil से बाहर आ जाते हैं देखो, एक diagram है सबसे पहले हमने शुरुआत करी एक seed के साथ, beach के साथ ठीक है? इसके अंदर क्या है? यह जो brown covering दिख रही है यह क्या है? seed है, seed coat है और उसके अंदर present है embryo अब क्या होगा? seed germination start होगा इससे क्या होगा? जो seed coat होगा ना वो जैसे कि अपन fruits चीलते हैं उसका हम peeling करते हैं peeling करते हैं उसी तरह से जो seed coat है ठीक है? वो भी ऐसे छिलके की तरह खुलने लगेगा अंदर present होते हैं cotyledon ठीक है? यही embryo भी present है यह embryo further क्या बनाएगा? roots बनाएगा और shoot बनाएगा और embryo के अंदर क्या present होता है? cotyledons सबसे पहले हमने start के था seed के साथ seed coat के साथ germination हुआ तो seed coat खुलने लगा फिर इसके बाद में seed के अंदर क्या था? embryo embryo उन्हें root बना ली और shoot बना ली embryo के अंदर क्या था? cotyledons थे यह cotyledons देखो यह जो आपको structure दिख रहे हैं leaf-like यही है क्या? cotyledons ठीक है? embryo के अंदर cotyledons थे और जब seed germination हुआ तो यह छोटे-छोटे leaf-like structures इन्होंने बना लिए इसलिए embryo के अंदर जो cotyledons होते हैं उन्हें हम seed leaves कहते हैं इतना clear है आपको अब इसके बाद में cotyledons कहाँ पाया जाएगा? embryo के अंदर seed germination के टाइम पे seed coat जो होगा वो खुल जाएगा embryo बाहर आएगा embryo ने root और shoot बना ली और embryo के अंदर जो cotyledons थे उन्हें क्या बना ली? leaves बना ली ठीक है? इसलिए इनको हम seed leaves भी कहते हैं क्योंकि ये seed के अंदर present है, embryo के अंदर present है ठीक है? अब इन्ही cotyledons के basis पे angiosperms को further divide किया गया दो categories में एक हमने बोल दिया dicords और एक हमने बोल दिया monocords नाम से ही समझ में आ रहा है mono मतलब 1 और dia मतलब 2 यानि कि ऐसे angiosperms जिनके पास 2 cotyledons होंगे उनको हमने नाम दिया dicord और जिनमें केवल एक ही cotyledon present होगा उनको हमने बोल दिया monocord इतना clear है, dia मतलब 2 तो ऐसे angiosperms जिनके पास 2 cotyledon है और mono मतलब 1 जिनके पास सिफ एक ही cotyledon है अब monocords और dicords में कुछ और basic differences भी होते हैं बड़े interesting होते हैं, देखो पहला तो हमने पढ़ लिया एक cotyledon और दूसरा cotyledon ठीक है भई, फिर दूसरा हमने क्या बोला इनके flower parts होते हैं 3 के multiple में किसके? Monocord के Monocord के flower parts होंगे 3 के multiple में, यहाँ आपको diagram दिख रहा है अब जरा आप मुझे यह बताइए इसमें total कितने आपको flower parts दिख रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 ठीक है? 3 के multiples क्या होते हैं? 3 की table लाद कर लो 3, 6, 9, ठीक है? इस तरह से इनके multiples 3 के multiples में इनके flower parts प्रेजन्ट होंगे किसके? Monocord में वही जब हम बात करते हैं diecords की तो इनके flower parts प्रेजन्ट होते हैं 5 के multiples में जरा इनकी flower की petals को हम गिनते हैं कितनी है? 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पे हमने देखी 6 यहाँ हमने देखी 5 याने की 5 के multiples में 5 के multiples क्या होते हैं? 5 की table याद कर लो 5 1 is a 5 5 2 is a 10 5 3 is a 15 तो इस तरह से multiples में इनके 5 के multiples में flower parts present होंगे और monocords में 3 के multiples में flower parts present होंगे next उम बोलते हैं देखो आपने कोई भी एक basic leaf देखी होगी ठीक है? उसमें आपको कुछ इस तरह के structures देखने को मिलते होंगे leaf बना रहे हैं तो थोड़ी green color का use करेंगे ठीक है? ऐसे आपको कुछ veins देखने को मिलती है ये जो बीच में एक मोटी सी pipe जिससा जो structure होता है ठीक है? उसमें उसको हम कहते हैं leaf की mid rib क्या कहेंगे? mid rib कहेंगे और इसी mid rib के दोनों side में आपको कुछ thread like structures actually structures थी जो कि leaf के अंदर ही होते हैं ठीक है? बहुत पतली पतली ऐसी lines देखने को मिलेंगी yes lines एक correct word है इनके लिए तो एक मोटी line मिलेगे आपको leaf के बीच में उसे हम कहेंगे mid rib और इसी mid rib के दोनों तरफ आपको fine छोटी-छोटी lines देखने को मिलेंगी ठीक है? इन lines को हम क्या कहते हैं? veins कहेंगे क्या बोलेंगे? veins ठीक है? अब क्या होगा? अब दो तरह की leaves होती है ठीक है? एक तो यह इस तरह की leaves हैं जो आपको commonly देखने को मिलती है और दूसरी टाइब की leaf होती है घास घर जाना ठीक है? बहाँ जाना गार्डन में और एक leaf को घास को देखना आपको कुछ इस तरह की देखने को मिलेगी और इसके अंदर आपको यही lines कैसे देखने को मिलेगी? इस तरह से ठीक है? याने की parallel ही देखने को मिलेंगी एक दूसरे के parallel होती है ये veins तो दो type की leaf हमने देखी एक ऐसी जिनमें की जो veins थी वो parallel थी दूसरे के और दूसरी type की leaf जिसमें की veins कैसी थी एक net like structure बना रहीं थी तो monocots में क्या होगा? leaves की जो veins होंगी वो parallel होंगी याने की घहांस किसकी category में आएगी? monocot की category में और diacot की leaves में क्या होगा? reticulate मने की एक net like structure बना लेंगी veins ठीक है? फिर इसके बाद में monocots में जो vescular bundles होते हैं वो scattered होते हैं ठीक है? इस तरह से red color के आपको जो structure देख रहे हैं ये है monocots के vescular bundles vescular bundles किसके बन रहे थे? vescular tissues कौन थे वो? xylem and floya अब हम बात करते हैं dicot की dicot में vescular bundles कैसे देखने को मिलेंगे? देखो, जैसे ये है एक dicot का stem मान लिया ठीक है? ये है एक vescular bundles, ये है दूसरा ये है तीसरा, ये फोर्थ और ये फिफ्थ याने की से थे, scattered थे, लेकिन dicot में उन्होंने bundles बनाये हैं और एक ring के form में भी present हैं, तो ये चार basic difference है monocots और dicots में हर एक difference को मैंने बहुत clearly explain किया है, ठीक है? फिर से देख लेते है, monocot में मैंने बताया देखो, angios pumps में मैंने बोला कि उनको दो categories में divide किया था on the basis of number of cotyledons, monocot कौन से थे? जिन में सिर्फ एक ही cotyledon था dicot कौन से थे? जिसमें की 2 cotyledons से, monocot में जो flower parts है, वो 3 के multiple में होते हैं, 3 की table याद करना फिर dicots में, जो flower parts है वो 5 के multiples में होते हैं 5 की table याद कर लेना फिर monocot में जो leaves होती हैं उनमें veins parallelly run करेंगी और dicots में जो veins होती हैं, वो एक net बना लेती हैं, ठीक है? फिर इसके बाद में monocots में जो vescular bundles होते हैं, वो scattered होते हैं और यहाँ पे bundles के form में present होते हैं और एक ring भी बना लेंगे इतना clear है आप सबको तो इस वीडियो में हमने क्या-क्या पढ़ लिया? हमने पूरा angiosperms कवर किया basic हमने characteristics पढ़ लिया angiosperms के, क्या-क्या पढ़ा था? Greek words से जो है डिराइब किये गए थे दो words लिये थे हमने Greek के angio and sperma, angio का मतलब होता है covered और sperma का मतलब होता है seed जाने की, ऐसे seed जिनके उपर further coating हो, covering हो embryo के उपर होता है seed, seed के उपर further covering आएगी तो वो किस के category में आएंगे? angiosperms में आएंगे अब ये covering कौन सी होती है seed के उपर? तो fruit की होती है reproduction, fertilization कहा होता है? male of female gamete का ovary के अंदर होता है ठीक है? ovary ही बड़ी होकर के mature हो जाती है और किस तीज में modify हो जाती है? fruit में convert हो जाती है और यही fruit further seed की coating बना लेता है covering बना लेता है इतना clear है फिर इसके बाद में ये highly evolved plants होते हैं जित्ते भी आपको plants मिलेंगे kingdom plantay में सब ही में से सबसे जादा जो evolved है जो modified है वो है angiosperms की plants फिर इसके बाद में इनके पास ये flowers भी produce करते हैं इसलिए इनको हम flowering plants भी बोलते हैं further हमने देखा seeds के अंदर क्या present होता है embryo ठीके आगे की बात करते हैं embryo के पास क्या present होगा cotylidens cotylidens को हम और क्या बोलते हैं seed leaves कहते है ये cotylidens leaf-like structure बना लेंगे इसलिए इनको हम seed leaves कहते हैं on the basis of number of cotylidens angiosperms दो टाइप के होते हैं monocods and dicods और इनके बीच में क्या difference होता है 4 basic difference था number of flower parts के बीच में ये 3 के multiples में होते हैं dicods में 5 के multiples में होते हैं monocods में leaves में veins कैसी होंगी parallel run करेंगी और dicods में net like structure बनाएंगी network बनाएंगी फिर इसके बार में monocods में vesicular bundles scattered थे और dicods में bundles में एक ring में arranged होते हैं इतना clear है इस video में हमने पूरा जो हमारा angiosperms है वो हमने cover कर लिया है और इसी के साथ हमारा kingdom प्लांटे भी complete होता है अब हम next video में start करेंगे new kingdom जिसको हमने बोला है Enemilia तो complete course के लिए Magnet Brains Plus में जरूर अपग्रेड करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone आज हम इस video में start करेंगे kingdom Enemilia के साथ हम पढ़ रहे थे 5 kingdom classification जिसमें हमने देखा कि किस तरह से scientist ने सभी living organisms को अलग-अलग kingdoms में divide किया हमने अभी तक बहुत सारे kingdom पढ़ लिये हैं या मैं कहूँ Enemilia को छोड़ करके बाकी सारे ही पढ़ लिये हैं कौन-कौन से Monera, Protista, Fungi, Plante आज हम start करेंगे हमारा सबसे ज़ादा evolved kingdom के साथ जिसका नाम है Enemilia So, welcome to Magnet Brains मैं हूँ विभूती खरे तो चलिए start करते हैं आज का हमारा वीडियो आज का हमारा topic Enemilia से सबसे पहले तो Enemilia में आने वाले जो organisms हैं या जो animals हैं उनके कुछ basic characters देखो ये होते हैं eukaryotic याने की इनके पास membrane bound cell organs भी present होते हैं और well defined nucleus भी present होता है जैसा कि मैंने आपको बताया अभी तक हमने जितने भी organisms पड़े हैं उनमें से सबसे ज़ादा evolved animals या organisms जो होते हैं वो kingdom animila के अंदर आते हैं ठीके? तो obvious सी बात है जब ये इतने ज़ादा evolved होंगे ठीके? तो इनका eukaryotic होता होना बनता ही है इनके पास एक अच्छा सा well defined nucleus भी present होता है और membrane bound cell organs भी present होते हैं फिर इसके बाद में ये होते हैं multi cellular अब ये इतने ज़ादा evolved है इनको बहुत सारे functions perform करने की ज़रुवत है तो obvious सी बात है एक cell से तो इनका काम होने नहीं वाला याने की इनको ज़रुरत है बहुत सारे cells की इसलिए ये होते हैं multi cellular फिर ये होंगे heterotrophic plants की तरह ये अपना खाना photosynthesis से synthesize नहीं कर पाएंगे अपना खाना ये खुद नहीं बना पाते इनने बाहर से लेना ही पड़ेगा तो इसलिए ये हो गए heterotrophic इनमें cell wall absent होती है हम जब cell chapter परड़ रहे थे उसी में हमने देखा था कि plant cell में cell wall present होती है और उसके अंदर plasma membrane होती है लेकिन animal cell में हमने देखा था कि सिर्फ plasma membrane outermost covering जो होती है animal cell की वो होती है सिरफ plasma membrane उनमें cell wall absent होती है similarly animal kingdom के अंदर जो भी animals आएंगे उनने cell wall absent होगी but plasma membrane is present definitely 100% plasma membrane present होगी फिर इसके बाद में most of them are mobile जबी भी हम term या word सुनते है animal तो हमारे दिमाग में animal के नाम से ऐसा आता है कि कुछ organisms जो की move कर सकते यानि कि locomotion शो करेंगे इधर से एक जगा से दूसरे जगा जाएंगे लेकिन यहां हम बोल रहे हैं कि most of them are mobile यानि कि बहुत सारे ऐसे होते हैं जो की mobile होते हैं यानि कि locomotion शो करेंगे most का मतलब है कि कुछ ऐसे भी होंगे जो mobile नहीं होंगे तो वो कौन होंगे वो भी हम पढ़ेंगे ठीक है तो यह basic characteristics है उन animals के उन organisms में जो कि kingdom animal के अंदर आते हैं क्या-क्या eukaryotic होंगे 100% होंगे क्योंकि यह evolved animals हैं सबसे ज़्यादा modified है तो well defined nucleus और membrane bound और भी present होगी उसके बाद में हम बोलते हैं कि यह होंगे multicellular एक cell से काम नहीं चलेगा बहुत सारे functions perform करने हैं इनकी body काफी complex होती है ठीक है तो multicellular होंगे ज़्यादा cells की requirement होगी फिर heterotrophic होंगे अपना खाना खुछ synthesize नहीं कर पाएंगे plants की तरह और इनमें cell wall absent होगी लेकिन plasma membrane present होगी फिर हमने बोला कि most of them कैसे होंगे mobile होंगे रोको मोशन शो करेंगे अब further animal kingdom को बहुत सारे phylum में divide किया ठीक है तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे first type का phylum जिसे हमने बोला porifera क्या बताए मैंने kingdom animalia को further बहुत सारे phylum में divide किया गया था ठीक है कि उनमें level of organization कैसा है कौन-कौन से organs उनमें present है अगर वो cellular level होगा तो obvious सी बात है अभी तक organs बने नहीं होंगे फिर दीरे जो है न grade of organization gradually जो है न बढ़ता गया cellular से फिर टिशू हुआ टिशू से फिर organ हुआ organ से further organ system level of organization हुआ ठीक है अलग-अलग जगा पे अलग-अलग habitats में ये पाया जाते हैं उनका mode of nutrition क्या होता है level of organization कैसा है ठीक है germ layers कितनी present है germ layers क्या होती है देखो हमने reproduction पढ़ा है basic हमने reproduction पढ़ा है कि male और female gamit fuse होता है ठीक है fertilization होता है और एक zygote बनता है zygote क्या होता है बच्चो एक diploid cell होता है further जब इस zygote में बहुत सारे cells form हो जाएंगे ठीक है तो जो एक cellular ball रहेगी अपने पास ठीक है यह एक ऐसी ball जिसमें बहुत सारे cells होंगे तो इसे हम क्या कहते हैं इसे हम कहेंगे क्या आप कैस कर सकते हो इसे हम क्या कहेंगे zygote की next वाली stage ठीक है अब क्या होगा जैसे कि हमने बात करी थी कि level of organization grade of organization धीरे धीरे बढ़ रहा है cellular से फिर क्या हुआ tissue tissue से फिर क्या हुआ organ organ से फिर क्या हुआ organ systems ठीक है फिर हमने बोला different habitats में present होते हैं mode of nutrition भी इनका अलग होआ फिर हमने germ layers की बात करी थी ठीक है तो क्या हुआ कि zygote के बात फिर क्या बना embryo बना ठीक है इस embryo ectoderm, endoderm और mesoderm ectoderm का काम क्या होगा body का skeleton बनाना mesoderm का क्या होगा body के organs बनाना और endoderm का क्या होगा इन ही organs की lining बनाना याने कि zygote से जो embryo बना है यही embryo further तीन layers बनाएगा और यह layers किस की बनी होँगी और वसी बात है cells की बनी होगी तो इस embryo ने क्या बनाई तीन layer बना दी cells की ecto, endo and mesoderm ecto क्या करेगी skeleton बनाएगी mesoderm क्या करेगी organs बनाएगी और endoderm जो organs बने हैं उनकी lining बनाएगी तो कितनी germ layers present है grade of organization क्या है और habitat कौन से habitat में मिलते हैं mode of nutrition क्या है इन अलग-अलग basis पे further kingdom animal को किं में divide किया गया बहुत सारे phylum में डिवाइड किया गया आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे first phylum जिसका नाम है pori phara अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जबी भी हम animal term सुनते हैं हमारे दिमाग में आता है एक ऐसा organism जो कि move कर सकता है locomotion शो करता है लेकिन अगर मैं आप से बोलू कि बहुत से animals ऐसे भी होते हैं जो कि mobile नहीं होते हैं immobile होते हैं वो इधर से उधर नहीं जा सकते तो अगर मैं ऐसा बोलूँगी तो मैं गलत नहीं होंगी क्यों क्योंकि हमारे जो पौरिफेरेंस है याने कि पौरिफेरा फायलम में आने वाले animals जिनको हम पौरिफेरेंस कहते हैं वो कैसे होते हैं कुछ इसी तरह के stationary या हम बोलेंगे कि immobile animals होते हैं जो कि एक जगा से दूसरे जगा तक नहीं जा पाते हैं ठीक है वो stationary होते हैं एक solid substance से जो है ना fixed होते हैं उस substance को हम क्या कहते हैं substrate term कहेंगे ठीक है तो उससे fixed होते हैं और immobile होते हैं अब समझ में आना चीए आपको कि ये पौरिफेरा term आया कहां से देखो पौरि का मतलब होता है pores ठीक है पौरि का मतलब क्या होगा pores होगा और सेरा का मतलब क्या होगा beer याने कि ऐसे animals जो कि अपनी body में pores beer करते हैं ठीक है pores बियर होते हैं pores का मतलब holes, shade ठीक है तो ऐसे animals जिनकी body में pores present होते हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे poriferans कहेंगे और जो कि यह एक sponge को resemble करते हैं, इसलिए इनने हम sponges भी कहते हैं, ठीके क्या बता है मैंने, इनकी body में बहुत सारे pores present होते हैं, ठीके pores bearer होते हैं, इसलिए इनको हमने नाम दिया porifera और यह sponges जो होते हैं, उससे resemble करते हैं, इसलिए इनको हमने नाम दे दिया sponges, इतना clear है, फिर इसकी बाद में, इनके जो pores होते हैं, वो अंदर की तरफ, याने की body के अंदर की तरफ, एक cavity में जाके खुलते हैं, ठीक है, इस cavity को हम क्या कहेंगे, sponge o seal कहेंगे, sponge o seal, क्या बताया, बहुत सारे छोटे-छोटे pores, body के अंदर जाकर एक cavity में खुलते हैं, जिसको हमने बोल दिया sponge o seal, अब ये जो sponge o seal होता है, ये further बाहर की तरफ, एक cavity के तुरू, के बाहर एक ही opening, cavity नहीं, एक ही opening के तुरू, बाहर खुलेगा, और उसको हमने नाम दे दिया, osculum, अब ये जो जितन चोटे-छोटे pores की हम बात कर रहे हैं, उन्हें हम कहते हैं, ostea, तो ostea, spongosil और osculum, ostea और osculum में confuse मत होना, ostea क्या होंगे, चोटे-छोटे pores जो की body में present होते हैं, वो अंदर जाके किस में खुलेंगे, spongosil में, ठीके, और ये spongosil जो होती है, बाहर की तरफ, एक ही opening के तुर बनाते हैं, ये बनाते हैं, एक water canal system, कैसे, ostea के तुरू, पानी अंदर आएगा, उस पानी में क्या होगा, oxygen होगा, और इनके लिए खाना होगा, food होगा, ठीक है, cavity के अंदर गया, oxygen की जितने requirement थी, वो ले ली, खाना जितना चीए था, वो ले लिया, बात में जो waste material होगा, वो इस osculum के थुरू, बाहर निकल जाएगा, इतना clear है, तो ये एक water canal system की तरह काम करता है, ठीक है, और water canal system further किसमे help करेगी, circulating water throughout the body to bring in food and oxygen, खाने को और oxygen को लाने के लिए, body के अंदर लाने के लिए, water canal system एक circulatory system की तरह काम करेगी, इतना clear है आपको, ठीक है, austria क्या होता है osculum क्या होता है, और spongosil क्या होती है, अब ज़रा यह आप एक diagram देखी, यह है psychon का diagram, ठीक है, यह बाहर से, जब आप ocean floors पर जाएंगे, तो आपको कुछ इस तरह के structure देखने को मिलेंगे, यह होते है psychon, यह external view है, यह कुछ इस तरह से देखते हैं, अब जब हम इनका diagrammatic representation द हटा दिया, तो हमें अंदर की तरफ क्या मिलेगा, यह जो white color की जो आपको space दिख रही है, यही है क्या spongosil, ठीक है, यह pores किस में जाके खुलते हैं, इसी spongosil में, और यह spongosil, यह जो एक brush like आपको structure दिख रहा है, इधर भी और इधर भी, यह क्या है, एक osculum है, opening है, इसी के through spongosil, बाहर की तरफ खुलती है, इतना clear है आपको, यही चीज़ में आपको अभी explain कर रही थी, फिर इसके बाद में और कुछ characteristics देख लेते हैं, इनकी, commonly इंको हम क्या कहते हैं, sponges कहते हैं, यह भी हमने देख लिया, body में holes होते हैं, जिसके बीर से body कैसी होती है, perforated होती है इन holes को हम क्या कहेंगे, pores कहेंगे, फिर यह होते हैं non-motile animals, यानि कि एक solid support की साथ attached हैंगे, फिर pores lead to a large body cavity, जिसको हमने बोला spongosil, spongosil and pores and osculum क्या बनाते हैं, water canal system, water canal system circulating system की तरह काम करती है, जो कि body में water लेके आएगी, उसके अंदर खाना भी रहेगा और oxygen भी रहेगी, फि मैं आपको बोलू कि इन animals को आपको दो equal halves में divide करना है, आप नहीं कर पाऊगे, किसी भी plane से नहीं कर पाऊगे, इसलिए ये कहलाएंगे asymmetrical, इनकी body में कोई symmetry नहीं मिलेगी, और क्या points हैं, endoskeleton present होता है, अब endoskeleton calcium carbonate और silica का present होता है, endoskeleton का extended form होता है, जिसे को हम कहते है spikeules, वो help करता है, इनको predator से defend करने में, obvious सी बात है, plants की तरह इनका case हो रहा है, plants को भी अपनी ही जगा पे खड़े रह करके, अपने आपको protection दिलवानी थी, उसी तरह से भी, ये भी stationary होते हैं, ठीक है, और इनको भी अपने आपको, जो predator से उनसे बचाना है, तो क्या होगा, end skeleton का extended form होता है, जिसको हम कहते हैं, spikeules, और यही spikeules इनको predator से defend करते हैं, इसके बाद में cellular level of organization होता है, याने कि यहाँ पे सिफ cells present होंगे, cells ने अभी team नहीं बनाई है, tissues की, ठीक है, तो cellular level of organization है, और individual cell ही सारे functions परफॉर्म कर लेगा, फिर diploblastic होते हैं, जैसे कि हमने बताया थ कि जो embryo होता है, वो further 3 layers बनाता है, ectoendo और mesodum, यहाँ पे किवर 2 germ layers present होंगी, ठीक है, फिर इसके बाद में exclusively aquatic होते हैं, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ पानी में ही देखने को मिलेंगी, यह, mainly कैसे होते हैं, marine habitats में, marine याने की salty water, हैना, और कुछ ऐसे होते हैं, जो कि fresh water animals में भ power of regeneration, power of regeneration मतलब क्या होता है, अगर मैं, जो अभी हमने साइकों देखा था, यहाँ भी हम आपे spongosil देख रहे हैं, spongosil को अगर मैं बहुत सारे parts में divide कर दू, तो हर एक part जो होगा, वो एक new animal spongosil बना सकता है, इसी को हम कहते हैं, power of regeneration, ठीक है, तो हमने क्या-क्या पढ़ लिय हमने अभी, हमने स्टार्ट किया था, जल्दी से एक quick recap करते हैं, हमने स्टार्ट किया था, एनी मीलिया किंग्डम के साथ, इसमें हमने कुछ basic characters देख लिये थे, इन इस category में आने वाले animals की, यू केरियोटिक होंगे, multi-cellular होंगे, अपना खाना कुछ synthesize नहीं करेंगे, तो ह metrotrophic होंगे, cell wall in में क्या होगी, absent होगी, फिर इसके बाद में most of them कैसे होते हैं, mobile होते हैं, फिर इनको अलग-अलग phylum में divide किया गया था, grade of organization के basis पे, habitats के basis पे, germ layers के basis पे, ठीक है, फिर इसके बाद में हमने first phylum पढ़ा कौन सा, pori phara, pori का मतलब होता है pores और phara का मतलब होत होते हैं, और यह sponges भी कहलाते हैं, क्योंकि यह sponges की तरह दिखते हैं, फिर यह चोटे-चोटे pores प्रेजेंट होते हैं इनकी body में, इनको हम कहेंगे ostea, यह ostea body के अंदर, एक common cavity में जाके खुलते हैं, जिसे हम कहते हैं, spongosil, spongosil further एक opening के तरु बाहर खुलती है, जिसका ना करती है, पानी लेकर के आती है, अंदर, spongosil में और उस पानी में water भी होता है, फूट भी होता है, ठीक है, फिर इसके बाद में यह asymmetrical होते हैं, याने कि इनकी body को आप किसी भी plane से दो equal half में divide नहीं कर पाओगे, symmetry नहीं दिखती है, फिर इसके बाद में इनमें endoskeleton present होता है ठीक है, cellular grade of organization होगा, याने कि सिर्फ cells present होंगे, अब इनने tissues नहीं बनाये हैं, individual cell ही सारे functions perform कर लेते हैं, फिर diplo-blastic होते हैं, केवल दो germ layers बनाता है embryo, exclusively aquatic होते हैं, सिर्फ पानी में ही मिलेंगे, most of them marine water में मिलते हैं, ठीक है, salty water में, बाकी कुछ ऐसे होते हैं, जो कि fresh water में देखने को मिलेंगे, और इसके बाद में ये power of regeneration भी show करते हैं, कई parts में divide कर दो, हर एक part एक new individual form कर लेता है, अब आपकी NCRT ने तीन example दिये हैं, इसके पहले हमने देखा था कौन सा, साइकॉन, ये हमने इसका structure देख लिया था, external view इसका ऐसा कुछ होता है, ठीक है, जब तरह के दिखते हैं, तो इस वीडियो में हमने kingdom animalia start किया और इसका एक phylum भी हमने complete कर लिया, अब हम next वीडियो में बात करेंगी एक और phylum की, तो complete course के लिए Magnet Prince Plus में ज़रूर अप्ग्रेड करें, और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर, magnetbrinks.com पर, thank you for watching. Hello everyone, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे second phylum, जो की है sealantrata, हमने start किया था previous वीडियो में animal kingdom के साथ, और हमने देखा था कि किस तरह से अलग-अलग basis पे उनको बहुत सारे phylum में divide किया गया है, और हमने first phylum वहाँ पे cover कर लिया था, porifera, आज हम इस वीडियो में start करेंगे second phylum के साथ, sealantrata के साथ, ओके, so welcome to magnet brains, मैं हूँ वी बुति खरे, तो चलिए start करते हैं, आज का हमारा topic sealantrata, सबसे पहले तो हम नाम पर ही चले जाते हैं, कि नाम sealantrata क्यों पढ़ा, तो देखो, इनके पास होती है एक cavity, जिसको हमने बोला gastro-vascular cavity, ठीक है, अब यह जो gastro-v opening जिसको हम कहते हैं, एनस, वो इसमें absent होगी, तो याने कि sealantrata के पास होती है, एक gastro-vascular cavity, body के अंदर, एक ही opening होगी, mouth और एनस absent होता है, इस mouth के पास बहुत सारे tentacles, tentacles को हम green color से बना देते हैं, tentacles कुछ इस तरह से present होते हैं, ठीक है, और इन tentacles का का काम क्या होता है, इनक organism की body को move कराना, ठीक है, movement में भी help करेगा, प्लस external environment को sense भी करने का काम करता है, तो क्या बोला मैंने, कि sealant traits की body में present होती है, एक gastro-vascular cavity, इसके पास होती है, एक single opening, जिसको हमने बोल दिया mouth, एनस absent होता है, mouth के पास होते हैं, बहुत सारे tentacles, और ये tentacles क्या काम करेंगे, external environment को sense करेंगे, और body को, organism की body को move करने में help करेंगे, ठीक है, अब ये जो cavity होती है, ठीक है, ये कैसी होती है, intestine like होती है, कैसी होगी, intestine, और intestine को ही हम क्या कहते है, enteron कहते हैं, क्या बोला हमने, कि इनके पास present होती है, एक cavity, जिसको हमने बोला, gastro-vascular cavity, cavity, intestine like होती है, और intestine को क्या कहते है, enteron भी कहते है, याने की, और cavity को हम क्या बोलेंगे, seal, तो intestine जैसी cavity के कारण, इनका नाम पढ़ गया, seal and treta, ठीक है, इतना समझ में आया, अब कुछ और basic characters, ये होते है, aquatic animals, पानी में मिलेंगे, फिर tissue level of organization present होता है, अब हमने जब बात करी थ में, तो polyference में हमने देखा था कि, cells present है, cellular grade का organization था, cell ने अभी tissues नहीं बनाए थे, teen नहीं बनाए थी, लेकिन जब हम बात करेंगे, seal and treta की, तो यहाँ पे cells, tissues बना देते हैं, फिर इसके बाद में, इनकी body होती है, soft, लेकिन क्या होता है, body के surface पे, calcium और other minerals के deposition के कारण, calcium औ और other minerals आकर के, जम जाते हैं, इनके body surface पे, जिसके कारण body surface हो जाता है, hard, और वो जो hard body surface होता है, वो काम करता है, एक exoskeleton की तरह, एक ऐसा skeleton, जो की है body के बाहर, हमने पढ़ा था, जैसे हमारी body में भी, जब हम muscles पढ़ रहे थे, है ना, जब हम tissues पढ़ रहे थे, उसमें हमन एक type की muscular tissue देखा था, skeletal muscular tissue, उसमें हमने क्या देखा था, कि जो muscular tissues होती है, वो skeleton से attached होती है, हमारी bones से attached होती है, और हमारी body में भी skeleton present होता है, ठीक है, उसी तरह से, एक और skeleton इन में भी present होगा, लेकिन ये body के बाहर होगा, इसलिए exo, इसका नाम दे दियागा, exo मतला बाहर एक ऐसा skeleton जो की है body के बाहर, और ये कैसे बना है, इनकी body के surface पे, इनकी body होती है soft, ठीक है, लेकिन body के surface पे calcium और other minerals के जमने के कारण, deposition के कारण body surface हो गया hard, और उस hard body surface को हम बोलते हैं exo skeleton, और इसी exo skeleton के साथ, corals हमारे oceans में rule करते हैं, जब आप ocean floats पे जाओगे, ocean के अंद minerals आपको देखने को मिलेंगे, बहुत सुंदर होते हैं, अलग-अलग colors के होते हैं, ठीक है, और इनका structure भी अलग-अलग होता है, तो जो hard होते हैं वो, उपर से वो क्यों होंगे, वो होगा उनका exo skeleton, जो की कैसे बना है, body surface पे calcium और minerals के deposition के कारण, अब आगे की बात, some are colonial, others live solitary life span, जैसे की hydra, देखो, कुछ colonies में रहेंगे, जैसे की आपको coral colony दिख रही है, यहाँ पे कोई एक coral नहीं है, यहाँ पे आपको बहुत सारे corals देखने को मिलेंगे, याने की यहाँ पे corals ने बना रखी है, एक colony, ठीक है, तो colonial भी होते हैं, फर हम बोलते हैं की यह solitary भी ह होते हैं, याने की अकेले भी रहते हैं, example है hydra, hydra कैसा देखता है, वो हम देखेंगे अभी next slide में, अभी आप इतना समझो, कि यह colonies में भी रह सकते हैं, और अकेले भी रह सकते हैं, colonial जैसे की हमने corals का example देखा है, और अकेले कौन रहेगा, hydra, ठीक है, फिर इसके बाद में body बनी होती है, दो layers की, ठीक है, one makes up cells on the outside of the body, जिसे हम कहते हैं, ectoderm और एक होती है, जो कि inner living body को line करेगी, जिसे हमने बोल दिया, endoderm, याने की फिर सह, यह कैसे हुए, diploblastik हुए, embryo ने सिफ दो jump layers बनाई थी, ectoderm और endoderm, ectoderm बहा वाली और endoderm अंदर वाली, फिर इसक क्या बोला, gastro-vascular cavity is present, यह हमने start 20C किया था, mouth के पास क्या present होते है, tentacles, और tentacles help करते, organisms को move करने में, और sense करने में environment को, इस gastro-vascular cavity में एकी opening present होती है, which is mouth और annus absent होगा, फिर हम बोते हैं कि यह होते है, radially symmetrical, याने कि आप इनको दो equal halves में divide कर सकते हो, ठीक है, जैसे यह jellyfish है, jellyfish हम सबने देखिए, jellyfish को अगर मैं बोलू कि आप divide कर दो half में, तो आप इस तरह से भी कर सकते हो, ठीक है, फृदर मैं बोलू कि मैं इसको ऐसे भी divide कर सकती हूँ, ऐसे भी divide कर सकती हो, याने कि मैं इसको किसी भी plane से 2 equal halves में divide कर सकती हैं, उन्हें हम कहते हैं, radially symmetrical organisms, ठीक है तो sealant rates कैसे होते हैं, radially symmetrical और हमने जब बात करी थी, polyference की तो उनके पास तो symmetry ही नहीं थी, वो asymmetrical थे ठीक है, फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि mostly कैसे होते हैं marine होते हैं, यहने कि salty water में मिलेंगे और कुछ fresh water में भी होते हैं, जैसे कि hydra hydra को हमने पहले भी देखा था कि hydra colony बना के नहीं रहता है, वो solitary life जीता है यानि कि अकेला जीता है, यह है hydra का example जैसे कि आप देख रहे हो, यह है इसका mouth, mouth के पास बहुत सारे tentacles भी present है, ठीक है और यह colonies नहीं बनाएगा, यह कैसा रहेगा, अकेला रहेगा ठीक है, और यह fresh water में मिलेगा इसके बाद में हमारी NCRT ने दो example और दिये है sea animal का दिया है और jellyfish का दिया है ठीक है, तो इसमें अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया है जल्दी से हम करते हैं, एक quick recap हमने start किया था second phylum के साथ kingdom animalia का phylum sealantrator हमने क्या बोला था, कि इनके पास होती है एक gastrovescular cavity इस gastrovescular cavity का केवल एक ही opening होती, जिसे हम कहते है mouth, ठीक है, कैसी बनाई थी मैंने cavity, कुछ इस तरह की बनाई थी ठीक है, एक cavity होती है एक opening होती है इस cavity की, ठीक है, इसे हम कहते है mouth और इसके पास बहुत सारे tentacles होते हैं, इन tentacles का का क्या होगा, organism को move करने में help करेगा और external environment को sense भी करेगा, यानि कि यह antenna का का काम भी करता है, ठीक है, फिर इसके बाद में, यह जो gastrovescular cavity है, इसके पास anus नहीं होगा absent होगा, फिर हम बोलते हैं कि यह जो cavity होती है, यह intestine like होती है, intestine को हम enteron भी कहते हैं, तो enteron like cavity की presence के करण इनका नाम रद दिया हमने sealant treta, ठीक है फिर इद बे cells ने tissues बना लिए ठीक है, team बनाई और tissues बना लिए तो tissue level of organization होता है, फिर हमने बोला कि यह soft bodied animal होते हैं याने कि इनकी body soft होती है, लेकिन body surface पर calcium और other minerals आकर के deposit हो जाते हैं, जम जाते हैं जिसके कारण body surface hard हो जाता है उस hard body surface को हम कहते हैं exoskeleton और इसी exoskeleton की help से corals हमारे oceans में rule करते हैं, ठीक है, फिर इसके बाद में, again यह हम बोलते हैं कि यह diploplastic होते हैं दो layer के बने होते हैं, कौन-कौन सी, ectoderm and endoderm ठीक है, फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि यह कैसे होंगे, colonial होंगे या तो colonies बनाके रहेंगे corals का हम में diagram देख लिए, फोटोर देख लिए और हम बोलते हैं, या फिर solitary life जीएंगे hydra के समान, ठीक है आगे बढ़ते हैं, आगे हमने बोला कि कैसे होंगे, radially symmetrical होंगे याने कि इनकी body को आप किसी भी plane से दो equal halves में divide कर सकते हो next हमने बोला, यह mostly marine होते हैं salty water में मिलेंगे और कुछ ऐसे होते हैं, जो कि fresh water में भी मिलेंगे, example इनका hydra, hydra की image आपने यह देख ली, corals हमने उधर देखिए, first slide में और यह है, NCRT ने दो और examples mention करें है, sea animal and jellyfish, देख रहा है आपको sea animal कैसा देखता है, यह भी radially symmetrical है मैं इसको, ऐसे भी divide कर सकती हूँ ऐसे भी, ऐसे भी और ऐसे भी, दो equal हाफ में jellyfish के साथ भी यही है और hydra के साथ भी यही है तो इस वीडियो में हमने cover कर लिया है हमारा second phylum, जो की है phylum sealant trata, अब हम next वीडियो में आगे और एक नए टाइब का phylum पढ़ेंगे, ठीक है तो complete course के लिए magnet brains plus में जरूर upgrade का रहें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website magnetbrains.com पर thank you for watching Hello everyone, आज हम इस वीडियो में start करेंगे third phylum के साथ जो की है phylum platyhelminths, ठीक है हमने start किया थे animal kingdom के साथ और हमने अभी तक उसके दो phylum complete कर लिए हैं कौन-कौन से एक हमने पढ़ा porifera और एक हमने पढ़ा sealant reta आज हम बात करेंगे phylum platyhelminths की, ठीक है so welcome to magnet brains, मैं हूँ विबूती खरे और हमारा आज का topic स्टार्ट करते हैं platyhelminths के साथ सबसे पहले तो नाम से ही स्टार्ट कर लेते हैं platyhelminths क्यों पढ़ा helminths का मतलब होता है worms ठीक है और platy का मतलब होता है flat याने कि ऐसे worms जो की होंगे flat helminths का क्या मतलब हुआ worms और platy का क्या मतलब हुआ flat तो ऐसे worms जो की flat हो चप्टे हो उनी को हम क्या कहते हैं? platy helmets कहते हैं जैसे की body is dorsal ventrally flattened like ribbon ribbon देखा है ribbon कितना चप्टा रहता है? वो broad होता है इस तरह का होता है broad होता है लेकिन dorsal और ventral surface जो होता है उसका वो चप्टा रहता है flattened होता है इसी ribbon like structure के होते हैं platy helmets इसे लिए उनका नाम क्या पढ़ा है? क्यों पढ़ा है? क्योंकि platy का मतलब होता है flat और helmets का warm तो ऐसे worms जो की flat होते हैं वो किसकी कैटेगरी में आएंगे? platy helmets के कैटेगरी में आएंगे इतना clear है अब हम बात करते हैं थोड़े और आगे की अब यहाँ पे हमें देखने को मिलता है bilaterally symmetrical body अब भी तक हम पढ़ रहे थे asymmetry फिर हमने पढ़ा था sealant rate में radiator याने की आप animal को किसी भी plane से दो equal halves में आप divide कर सकते हो लेकिन जब हम बात करेंगे platy helmets की तो यह होते हैं bilaterally symmetrical याने की आप इनकी body को दो equal halves में divide तो अभी भी कर पाऊगे लेकिन सिर्फ एक plane के साथ जैसे कि यह है एक planaria की body planaria को मैं सिर्फ इस plane पे दो equal halves में divide कर सकती हो ठीक है और अगर मैं किसी और plane के साथ करना चाहूँ तो मैं नहीं कर पाऊँगी ठीक है तो यह है planaria जिसमें present होती है bilaterally symmetrical body यानि कि उसको मैं सिर्फ एक plane से divide कर पाऊँगी दो equal halves में फिर हमने बोला कि भाई यह organ level of organization आ गया हमने start क्या था cellular level organization से porifera में फिर हमने देखा कि sealant rate में इन cells ने एक team बना ली थी तो उसमें tissue level organization आ गया हम बात करते है प्लेटी हेलमेंस की तो यहाँ पे tissues ने और आगे चले गए और advance हो गए और क्या बना ली है organ बना ली है तो यहाँ पे क्या आ गया organ level of organization फिर इसके बाद में triploblastic होते हैं अभी तक हम diploblastic पढ़ रहे थे कि ectoderm present थी endoderm present थी लेकिन यहाँ पे हम बोलते हैं कि triploblastic है यानि कि embryo ने तीनो germs बना ली ecto, endo और meso फिर इसके बाद में layers help in outside and inside body lining और विसी बात है ectoderm का मैंने आपको function बताया था ectoderm क्या बनाएगी? skeleton mesoderm क्या बनाएगी? organs और endoderm क्या करेगी? इनी organs की lining form करेगी यहाँ पे भी बोल रहे हैं कि triploblastic animals, यह मतलब triploblastic होते हैं यह तीनो germ layers present होती है ठीक है? उन में से जो दो layers होंगी वो outside और inner lining बनाएगी और एक layer क्या बनाएगी? organs भी बनाएगी ठीक है? क्योंकि यहाँ पे organ level of organization आ गया है क्यों आया है? क्योंकि यहाँ पे mesoderm आ गई है organ बनाने के लिए फिर इसके बाद में true internal cavity और celom है absent अब इनके पास true internal cavity यह celom absent होती है ठीक है? इसलिए इन्हें हम कहते हैं acylomate, celom नहीं है इसलिए acylomate फिर इन्हीं celom के अंदर क्या होते हैं? organs होते हैं, तीनो germ layers present है अब एक्टो एंडो तो हमने celan trata में भी देखी थी, ठीक है? अब यहाँ पे mesoderm भी आ गई है mesoderm ने क्या बना दिये? organs बना दिये जिसकी वज़से यहाँ पे organ level of organization आ गया इनके पास true body cavity जिसे हम celom कहते हैं वो नहीं होती है इसलिए यह acilomate कहलाते हैं इस celon के अंदर ही organs present होते हैं, accommodated होते हैं फिर इसके बाद में इधर यह कैसे होंगे? free living होंगे या parasitic होंगे and terrestrial होते हैं, land पे पाय जाते हैं ठीक है? और free living भी हो सकते हैं या फिर किसी host organism के उपर किसी दूसरे animal के उपर अपने nutrition के लिए उनके उपर present होते हैं ठीक है? host organism से अपना nutrition या food derive करते हैं फिर इसके बाद में आप देखो free living अगर होए, ठीक है? किसी के उनको जरुवत नहीं है तो किसी के साथ वो attached नहीं है लेकिन अगर वो होए parasitic तो किसी ना किसी host organism के उपर उनको attach होना पड़ेगा और इसी attachment के लिए उनके पास होते हैं hooks and suckers ठीक है? इनी hooks और suckers के तुरू ये जो parasitic organisms होते हैं ठीक है? जो parasites होते हैं वो host organism के उपर उनसे attached रहेंगे राइट? फिर इसके बाद में ये होते हैं हर्मो फ्रोडाइट याने की male और female reproductive organs एकी animal में present होते हैं तो अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया? सबसे पहले हमने नाम से start किया था platy helminths से flat worms होते हैं ribble like होते हैं, dorsal ventrally flattened bodies होती है इसलिए इनको हमने platy helminths बोला फिर हमने बोला कि यहां पे आ गई थी bilateral symmetry याने कि ऐसे animals को हम सिर्फ एक ही plane से दो equal halves में divide कर सकते हैं फिर यहां पे हमने बात करी थी triploblastic animals की याने कि इन animals में तीनो germ layer ectodum, endodum और mesodum आ चुकी हैं mesodum आ गई है तो obvious सी बात है वो organs भी बनाने लगेंगी इसलिए यहां पे organ level of organization होता है फिर हमने बोला कि इनके बास true ceilum या cavity absent होती है इसलिए इनको हम a ceilumate कहते हैं इसी ceilum के अंदर organs accommodated होते हैं फिर इसके बात में यह free living भी हो सकती है या parasitic भी हो सकती है और suckers भी present होते हैं फिर इसके बाद में hermophrodite animals होते हैं याने की male और female reproductive organs दोनों ही present होंगे अब हम बात करते हैं थोड़े आगे की यह कुछ original pictures है ठीक है यह tape warm है tape like होता है tape होता है कितना पतला उसी तरह से इसका structure भी देखने को मिलता है ठीक है यह होता है tape warm फिर इसके बाद में यह है planaria और यह है liver fluke ठीक है यह कुछ original picture से इस तरह के platy helmets दिखते हैं यह तीनों आपकी NCRT ने mention करें हैं तो हम भी इसको discuss कर लेते हैं यह कैसा है tape warm है और यह कौन है यह है planaria और वो है liver fluke अब ज़रा NCRT की picture वे वापस आते हैं NCRT कैसे दिखाती है कुछ इस तरह से ठीक है अज़र बता सुरह इसको liver fluke क्यों बोला गया है actually यह ज़र liver fluke होता है यह cows और sheep और goat इन सब की liver पर जाके attack करती है ठीक है उनकी liver में यह present होती है और जब इनी animals का हम uncooked meat खाते है या properly cooked नहीं किया जाता है meat वो हम जब consume कर लेते हैं तो यह हमारी body में भी आ जाएंगे और अब इससी बात है infection तो cause करेंगे यह करेंगे ठीक है और tape warm जो होता है यह भी parasitic होता है ठीक है human beings में भी serious infections cause करता है जैसे कि आप देख रहे हो यह है इसकी neck और neck के पास present है क्या सकर इसी सकर की health से यह host की body में जाकर के चिपक जाता है attach हो जाता है ठीक है यह है planaria, liver fluke and tape warm जब हम बात कर रहे थी sealant rate की तो आपके diagram में NCRT में एक जगा mesoglia भी जो है न दिया हुआ है mesoglia actually skeleton की तरह काम करता है body को support provide करता है यह हम बात कर रहे है sealant rate की sealant rate के एक किसी diagram में mesoglia उनने label किया है तो mesoglia क्या क्या करता है skeleton होता है और body को support provide करता है ठीक है तो अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया करते है एक विक री क्या सबसे पहले हमने बोला flat worms होते है इसलिए नाम है इनका petty helmets ठीक है और body जो होती है वो dorsal ventrally flattened होती है फिर triple plastic होते है तीनो germs layer आ गई है ठीक है germ layer आ गई है mesoderm आ गई है इसलिए organ भी बन गई है इसलिए यहाँ पर organ यह free living भी हो सकते है parasite भी हो सकते है land पे भी मिलेंगे अने की terrestrial भी होंगे अगर parasitic है तो hooks और suckers प्रेजन्ट होंगे जिससे की यह host organism की body में चिप के रहते हैं ठीक है हर्मोफ्रोडाइट होंगे यानि की male और reproductive organs same body में present होते हैं ठीक है यह कुछ examples है NCRT ने mention किये है यह tapeworm ऐसा दिखता है originally planaria ऐसा और liver flu कैसा है liver flu kettles और goats वागरा कि जो sheep होती है उनकी liver में जाकर के attack करेगा और जब हम इन एनिमल्स का uncooked या तीक से पका हुआ meat नहीं खाएंगे तो फिर यह एनिमल्स हमारी body में भी entry कर जाएंगे और अभवसी बात है infections cause करेंगे ठीक है इस वीडियो में हमने पूरा अपना platyhelminz phylum cover किया है अब हम next वीडियो में एक और phylum पढ़ेंगे complete course के लिए Magnet Brains Plus में ज़रूर अपग्रेड करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone आज हम इस वीडियो में start करेंगे एक new phylum जिसका नाम है Nimetoda ठीक है हमने start किया था Kingdom Animalia के साथ जिसमें हमने देखा था कि Animalia को यानि कि Animalia Kingdom को अलग-अलग phylum में डिवाइट किया गया है और उसमें भी अभी दग हम तीन फाइला कवर कर चुके हैं कौन-कौन से पौरिफेरा, सीलन्ट रेटा और प्लेटी हेल्मिन्स आज हम इस वीडियो में start करेंगे एक और फाइलम की साथ जिसका नाम है Nimetoda So welcome to Magnet Brains मैं हूँ विभूती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक Nimetoda के साथ ठीक है देखो इसमें Nimetoda में आने वाले जो एनिमल्स होंगे न वो भी कैसे होंगे उनकी बॉडी होती है सिलेंडिकल रादा दन फ्लेटन याने कि इनकी बॉडी होती है ट्यूब लाइक anatomically इनकी बॉडी होती है कुछ इस तरह से ट्यूब देखी है किसी ना पाइप देखा है ठीक है तो ट्यूब लाइक या पाइप लाइक इनकी बॉडी होती है इसलिए ये निमेटोडा जो है न क्या कहलाते है राउंड वॉड्म भी कहलाते है क्यूँ? क्योंकि जब आप इनका cross section देखेंगे cross section मतलब ये है एक round worm ठीक है और मैंने इसको horizontally cut कर दिया cut करने के बाद अब मैं इसको कुछ इस तरह से देख रही हूँ ये था एक round worm मैंने इसको horizontally cut किया और अब मैं देख रही हूँ इसका cross section तो देखो ये है एक round worm की image ये दिख रहा है आपको एक pipe like structure ठीक है cylindrical body दिख रही है यापे अब जब मैं इसका cross section देखोंगी तो cross section देखो ये कैसा दिख रहा है circular दिख रहा है round दिख रहा है इसलिए इसको हम round worm भी बोलते हैं इतना clear है और क्या-क्या होता है और characteristics है ये होते हैं bilaterally symmetrical याने कि ये सिफ एक ही plane से दो equal halves में divide किये जा सकते हैं फिर ये होंगे triploblastic animals याने कि इनके पास तीनो germ layers present होती है ectoderm, mesoderm and endoderm mesoderm आई है तो organs भी बने होंगे तो यहाँ पे organ level of organization भी हमें मिलेगा लेकिन organs जो होते हैं वो इनके rudimentary होते हैं rudimentary याने कि अभी ठीक से develop नहीं हुए है immature है उतनी अच्छे तरह से function नहीं कर पा रहे हैं ठीक है? undeveloped है लेकिन at least बन तो गए है क्योंकि mesoderm आ गई है इसलिए इनके पास organ level of organization होता है फिर cedo-celome is present इसलिए इनको हम cedo-celomate भी कहते हैं याने कि true celome true cavity अभी इनके अंदर नहीं आई है लेकिन celome या cavity like कुछ cavity आ गई है इसलिए इसे हम क्या कहते है cedo-celomate भी कहते हैं ठीक है? फिर इसके बाद में elementary canal is complete with mouth and anus ठीक है? elementary canal में आपे mouth भी present होता है और anus भी present होता है तो complete हो जाती है elementary canal और क्या-क्या अभी तक हमने जो भी इनके characteristics पढ़े हैं फिर से देखते हैं body कैसी होगी? cylindrical होगी rather than flat end जब हम platy helmets पढ़ रहे थे तो हम ने देखा था उनकी body ribble like होती है dorsal, ventrally flat end होती है लेकिन यहाँ पे flat नहीं होती है इनकी body anatomically tube like या फिर एक pipe like होती है ठीक है? इसलिए उनकी body क्या होती है? cylindrical होती है और इसे हम round warm क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जब हम इनके cross section को देखेंगे तो आपको cross section है वो circular देखेगा round देखेगा इसलिए round warm भी कहते हैं फिर इसके बाद में bilateral symmetrical होते हैं याने कि एक plane से ही इनको two equal halves में divide किया जा सकता है mesoderm आ गई है triplobrastic है mesoderm भी आ गई है ectoderm और endoderm के साथ इसलिए mesoderm क्या करेगी? organs भी बनाएगी तो organ level of organization आ गया लेकिन ये जो organs होते हैं ये rudimentary होते हैं अब भी ये ठीक से डबलप नहीं होते हैं इसलिए लेकिन at least organ आ गए हैं बन चुके हैं इसलिए organ level of organization फिर true cavity ये seloam तो present नहीं होते हैं लेकिन कुछ-कुछ उसके जैसी seloam ये cavity present है इसलिए इनमें seedo-seloam होता है और इनको हम seedo-selomate भी कहते हैं फिर elementary canal इनकी complete होती है mouth भी होता है और anus भी होता है ठीक है next क्या हमने बात करते हैं most forms are parasitic butter free living in soil और water most of जो nematodes हैं वो कैसे होते हैं parasites होते हैं याने की host organism की body पे रहेंगे और nutrition derive करेंगे अगर free living हुए तो soil और water में देखने को मिलते हैं parasitic forms जो होते हैं वो pathogenic होते हैं infection cause करते हैं in fact human beings में भी करेंगे दो main ऐसे diseases हैं जो की निपटोट्स के कारण होते हैं human beings में कौन कौन से elephantiasis elephantiasis याने की हिंदी में से हम हाती पाऊ भी कहते हैं जिसमें की पैर जो होता है वो काफी elephant like हो जाता है elephant के पैर जितना मोटा हो जाता है किस के कारण होता है philarial worms के कारण होता है फिर इसके बाद में worms हमारे intestine में भी आ जाते हैं ठीक है कौन कौन से round worms और उनको हम pin worms भी कहते हैं तो obviously बात है intestine में आएंगे तो intestine की functioning में करेंगे ही disturbance cause और infections भी cause करेंगे ठीक है ठीक है elephantiasis और यह हमारे intestine में भी invade कर जाते हैं और infections cause करते हैं sexism इन में कैसे होंगे separate होंगे यानि की male और female reproductive organs अलग-अलग animals में present होते हैं प्लस यह show करते हैं sexual dimorphism अब इसको आप कर लो star mark कैसे देखो यह है एक ascaris का example यहां पर है एक male body और यहां पर है female body इन में होशो होता है sexual dimorphism याने की आप दो animal body को देख के बता सकते हो कि कौन सी female body है कौन सी male body है कैसे जो female body होती है वो थोड़ी लंबी होती और वो थोड़ी सी straight भी होती है लेकिन जो male body होती है वो छोटी होती है female body के comparison में और उसकी tail कैसी होती है coiled होती है coiled मतलब इस तरह से घूमी हुई ठीक है तो female body कैसी होगी लंबी होगी और straight होगी और male body कैसी होगी छोटी होगी और इसके tail भी coiled होगी याने की इन्होंने शोग किया sexual dimorphism male और female body को आप देखके पहचान सकते हो is that clear फिर इसके बाद में और इसके examples हमारी NCRT ने एक तो राउंड वर्म का हमें देई दिया दूसरा ascaris का दे दिया तीसरा ये है एक woker area तो अब हम करते है एक quick recap हमने क्या-क्या पढ़ लिया है अभी था हमने start किया था nematoda के साथ इनकी body anatomically कैसी होती है tube like होती है या pipe like होती है cylindrical shape की होती है cross section कैसा होता है circular होता है या round होता है इसलिए इन्हें हम round worms भी कहते हैं फिर इसके बाद में bilateral symmetrical होती है याने की body को एकी plane से सिरफ एकी plane से दो equal halves में divide कर सकते है next हम बोलते हैं triple plastic होती ectoderm, endoderm, mesoderm तीनो present है mesoderm आ गई है तो organs भी आ जाएंगे इसलिए organ level of organization हो गया लेकिन organs अभी इनके rudimentary है यानि के भी ठीक से develop नहीं हो पाए है undeveloped है फिर इनमें true celome तो present नहीं है लेकिन celome like कुछ present होता है इसलिए उसको हम कहते हैं cedo-celome और animals को बोलते हैं cedo-celome mate फिर elementary canal complete होती है mouth और anus दोनो present होते हैं आगे की बात करते हैं आगे हमने बोला कि most यह कैसे होते हैं यह parasitic होते हैं अगर free living हुए तो soil और water में मिलेंगे parasitic worms जो होते हैं वो human beings में भी serious disorders illness cause करते हैं जैसे कि अगर intestine में घुश गए तो intestine में कौन घुशेंगे round worms जिनको हम pin worms भी कहते हैं और intestine की functioning को disrupt करेंगे और infection तो cause करना ही है ठीक है फिर एक आता है elephantias जिसको हम हाती पाउ कहते हैं पैर हाती की पाउं की तरफ फूल जाता है philarial worm की तरफ के कारण होता है फिर इसके बाद में sex is separate होते हैं male और female reproductive organs अलग-अलग body में होते हैं प्लस यह sexual liomorphism भी शो करेंगे याने कि animal body को आप देखके बता सकते हो कि male body है और या female body है जैसी कि यह है एक example ascaris का female body होती है लंबी और straight male body होती है छोटी और coiled एक और example NCRT ने mention करा है worker area का तो यह वो कुछ इस तरह से देखने को मिलता है तो आज इस वीडियो में हमने अपना phylum निमे टोड़ा भी cover कर लिया है अब next video में हम एक और phylum के साथ देखेंगे introduce करेंगे कि वो कैसा देखता है क्या उसके पास character sticks है कौन-कौन से examples उनमें आते हैं जो शायद हमने कभी देखे भी हो तो complete course के लिए Magnet Brains Plus में जरूर upgrade करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrains.com पर तैंक यू पर वाचिंग जिसका नाम है एनलेडा So welcome to Magnet Brains वेहू विभूती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic हमारे सबके प्यारे earthworm से यह हमारा best friend होता है क्या? Actually नहीं यह हमारा नहीं होता बट हाँ farmers का होता है किसानों का जरूर होता है क्यूं? क्योंकि यह soil की plugging में help करता है soil को fertile बनाता है तो यह उनका तो best friend होता है लेकिन अगर हमें कहीं देख जाए तो हमें अच्छा नहीं रखता तो earthworm आते कहां है? earthworm आते हैं phylum एनलेडा के अंदर तो अब आपको यह पता चल गया कि earthworm कौन से phylum में आते हैं तो चलिए कुछ basic characteristics परते हैं इस phylum के बारे में सबसे पहले हम बोलते हैं कि bilaterally symmetrical body होती है यानि कि again earthworm को आफ सिर्फ एक ही plane में दो equal halves में divide कर सकते हैं Is that clear? फिर इसके बाद में आता है triploblastic animals triploblastic animals होते हैं तीनो germ layers present होती है ectoderm, endoderm, mesoderm अब mesoderm आई हैं तो obvious सी बाते organs भी बने होंगे ये थोड़े और advance हो जाते हैं इनोंने पूरा-पूरा organ system ही जना ये बना लेते हैं इसलिए इनके पास organ system level of organization आ जाता है जो कि ये हैं triploblastic mesoderm आ चुकी है ectoderm और endoderm के साथ तो mesoderm ने क्या बना लिए organs बना लिए organs ने भी एक system बना लिए जिसको हमने बोला organ system और इसलिए इनके पास organ system level of organization होता है किसके पास? any leads के पास फिर इसके बार में इनकी body कैसी होती है soft होती है और elongated body होती है earthworm की भी body को अगर आपने कभी closely observe किया हो काफी soft होती है और लंबी होती है elongated होती है फिर इसके बार में cylindrical भी होती है या फिर dorsal ventrally flattened भी होती है platy helmets में हमने देखा था कि उनकी body river like होती है dorsal ventrally flattened होती है फिर इसके बार में हमने बात करी थी nematodes की nematodes में हमने देखा था कि सिर्फ cylindrical body होती है लेकिन analytes के cases में body cylindrical भी हो सकती है और dorsal ventrally flattened भी हो सकती है फिर इनका color कैसे होता है brown color का होता है फिर true celomate animals या ने कि इनमें true celom present होता है true body cavity, true celom is present इसलिए इनको हम क्या कहेंगे celomate कहेंगे next, true organs कहां packed होंगे इनही celom में arrange होती है फिर इसके बाद में body is differentiated into segments body बहुत सारे mouth से लेकर इसके एनस तक पूरी body जो है metamerically segmented होती है बहुत सारे segments में body divided होती है अब ज़रा आप अधवम की photo पे आएं अधवम की photo में आपको यह एक band जैसा structure मिलेगा body पे जो की segmented नहीं होगा पूरी body देखो छोटे-छोटे segments में divided है लेकिन अधवम की case में एक ऐसा band होता है ठीक है जो की unsegmented होता है उसमें segments present नहीं होते है actually यहाँ पे reproductive organs present होते है ठीक है और यहाँ पे छोटे-छोटे pores भी present होते है जिनने हम genital papillae भी कहते है यह genital papillae pores या holes की तरह होते हैं और क्यों present होंगे? sperms की entry के लिए यानि की male gamit की entry के लिए इतना clear है क्या बताया? सभी analytes की body metamerically segmented होती है बहुत सारे segments present होते है earthworm के case में एक band like structure present होता है जो की unsegmented होता है उदर पे reproductive organs present होते है छोटे-छोटे pores present होते है छेद present होते हैं जिनने हम कहते है genital papillae और यही genital papillae sperm की entry की entrance का काम करते हैं इतना clear है अब आगे पढ़ते हैं फिर इसके बाद में segments जो होते हैं वो segments lined up one after the other from head to tail head से लेकर के tail तक पूरी body में present होंगे एक के नीचे एक फिर reproductive means क्या होता है sexually होता है यानि की male or female gamit के fusion से ही होता है reproduction फिर sex हम बोलते हैं की united भी हो सकते हैं यानि की animal हर्मोफ्रोडाइट भी हो सकता है या फिर हम बोलते हैं की separated भी हो सकता है जब reproductive organs एक ही एनिमल में present होते हैं तो वो कहलाता है हर्मोफ्रोडाइट और अगर अलग अलग body में present होते हैं अलग और female reproductive organ अलग body में तो उन्हें हम क्या कहते हैं unisexual organism ऐसे animals जिनकी बोड़ी में reproductive organs अलग अलग body में present होते हैं उनिसेक्श्वल और जहाँ पे एक ही बॉड़ी में, एक ही एनिमल में दोनों रिपरड़क्टे, male और female organs present होते हैं ऐसे animals को हम कहते हैं हर्मोफ्रोडाइट तो यह हर्मोफ्रोडाइट भी हो सकते हैं और unisexual भी हो सकते हैं इतना clear है, क्या-क्या पढ़ लिया? bilateral symmetrical होते हैं, एक ही ब्लेंस दिवाइट कर सकते हैं triploblastic होते हैं, यानि कि 3 germ layers आज गई हैं इनमें mesoderm आ गई है, तो obviously बात है organs भी बनेंगे यह थोड़े से और evolved होते हैं, इनने organ system भी मना लिया है तो यहाँ पर organ system level of organization देखने को मिलेगा फिर इसके बाद में इनकी body कैसी होती है, soft होती है काफी और लंबी होती है, elongated होती है cylindrical भी हो सकती है और dorsal ventrally flattened भी हो सकती है फिर इनकी skin का color कैसा होता है, brown होगा फिर हम बोलते हैं कि यह true silomate animals होते हैं true silom, true body cavity present है, इसलिए इनको हम silomate भी कहते हैं अब इसी silom के अंदर organs accommodated होते हैं, जो mesodermal organs बनाए हैं, वो इसी silom में रहेंगे फिर organ system level of organization, यह हमने point देख लिया body further हम बहुते हैं कि differentiated होती है, segments में metamerically segmented body होती है हमने देखा है कि head to tail तक, पूरी body segments में divide होगी earthworm के case में हम देखते हैं कि एक band like structure होता है, जो कि unsegmented होता है, वहाँ पे present होता है genital papillae, फिर reproduction कैसे होगा, sexual means से होगा, male और female gametes के fusion से होगा फिर hermophrodite भी हो सकते हैं और unisexual भी हो सकते हैं अब हम बोलते हैं कि locomotory organs जो होते हैं, वो paired होते हैं, lateral होते हैं याने कि body के side में present होते हैं, lateral appendages जिसे हम कहते हैं parapodia जिसको, ये parapodia किस में present होते हैं, neres में present होते हैं NCRT ने neres को भी mention किया है, ये देखो, ये है एक typical picture of neres और यहाँ पर आप देखो, इसकी body में laterally, याने कि side में छोटे-छोटे ऐसे pair present हैं इन्हें हम क्या कहते हैं, parapodia और इन्ही parapodia की help से ये move करेगा फिर इसके बार में elementary canal जो होती है, वो tube-like होती है mouth से लेकर के इनस तक extended होती है फिर animals जो होते हैं, वो variety of habitats में देखने को मिलेंगे fresh water में भी, marine water में भी और land में भी एक example हमने पढ़ लिया, इसका earthworm, दूसरा है neres तीसरा है ये leech, leech जो होती है, ये होती है ectoparasite याने कि host की body में ये बाहर की तरफ attach हो जाती है endo याने कि जब host की body के अंदर कोई parasite चला जाए तो उसे हम कहते है endoparasite और जब कोई organism host की body में body surface पे attach होता है तो उसे हम कहते है ectoparasite तो ये जो leech है, ये ectoparasite होती है और ये human body में भी attack करती है और blood suck करती है ठीक है, इतना clear है, एक quick recap करते हैं हम जो भी अभी तक हमने पढ़ लिया है सबसे पहले हमने start किया था phylum analida के साथ हमने बोला था कि इनकी body कैसी होती है, bilaterally symmetrical होती है याने कि हम bilaterally symmetrical होती है, हम इसकी body को केवल एक ही plane से दो equal halves में divide कर सकते हैं नेक्स point हमने बोला, triple plastic होते हैं, तीनो layers present है, mesoderm present है तो organs भी बनेंगे, organs ने organ system बना लिया है जिसकी वज़े से यहाँ पर organ level, organ system level of organization देखने को मिलेगा किसमें? एनलीड में फिर इसके बाद में इनकी body काफी soft होती है, elongated होती है और इनकी body कैसी होगी, cylindrical भी हो सकती है, या dorsal ventrally flattened भी हो सकती है brown color की skin होती है इनकी और true, ceilum या cavity present है, इसलिए इनको हम ceilomate भी कहते है और ceilum के अंदर ही जो organs बने हैं, वो present होते है फिर body differentiated होती है, बहुत सारे segments में head से लेकर के tail तक, metamerically segmented body कहते हैं हम, earthworm की case में, बीच में एक band दिखता है, जो की unsegmented होता है ठीक है, यहाँ पर reproductive organs present होते हैं, छोटे-छोटे pores present होते हैं यह इस तरह के छोटे-छोटे pores present होते हैं, जिनने हम कहते है genital papillae, और यह genital papillae क्या काम करते हैं, sperm की entry का काम करते हैं इतना clear है आपको, फिर इसके बाद में, reproduction कैसे होता है, sexual means से होता है male or female get weight आगर के combine होते हैं, fusion होता है sex is separate भी हो सकते हैं, यह हम बोलते हैं कि united भी हो सकते हैं harmophrodite animal भी हो सकते हैं, यह unisexual animals भी हो सकते हैं next point हम में देखा क्या, कि locomotory organs याने कि locomotion में कौन help करता है parapodia, ठीक है, parapodia help करेगा nares में, फिर इसके बाद में elementary canal extend होती है कहां से कहां तक, mouth से लेकर के inner तक, फिर animals variety of habitats में पाया जाएंगे fresh water में भी, marine water में भी और land में भी, तीनों example हमने देख लिए earthworm देख लिया, nares देख लिया और leech देख लिया, leech एक ectoperasite होता है ठीक है, animal की body में, उपर जाकर के attach हो जाता है, human being से भी जाकर के attach हो सकता है और blood सक करता है, इतना clear है आपको, तो आज इस वीडियो में हमने पूरा अपना phylum analyida पढ़ लिया है, क्या-क्या characteristics होते हैं, इसमें बहुत से ऐसे animals हैं, जो आप daily life में, daily basis पे देखते हो कहीं ना कहीं, ठीक है, अब next वीडियो में हम एक और phylum पढ़ेंगे complete course के लिए, magnet brains plus में ज़रूर अपग्रेट करें और इस topic के notes आपको available है, हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone, आज हम इस वीडियो में start करेंगे, एक और phylum के साथ, जिसका नाम है ortho poda हमने start किया था kingdom enamelia के साथ, और हमने देखा था कि उसको बहुत सारे phylum में divide किया गया है अभी तक हमने बहुत सारे phylum पर्ड भी लिए है, कौन-कौन से Porifera पर लिया, Sealantreta पर लिया, Platyhelmin's पर लिया, Nemetoda पर लिया और आज हम start करते हैं phylum ortho poda के साथ, ठीक है, सबसे पहले तो यह word आया कहां से है, ठीक है ortho pod का मतलब होता है jointed legs, याने कि ऐसे animals जिनके पास होते हैं jointed legs उन्हें हम कहते हैं ortho poda के category में आने वाले animals, इतना clear है, नाम का आपको मतलब समझ में आ गया ortho pod का मतलब क्या होता है jointed legs, तो ortho poda phylum में आने वाले animals कैसे होंगे, jointed legs वाले होंगे फिर इसके बाद में हम बोलते हैं, यह largest group of animals है, देखो भई, kingdom animalia में इस phylum में बहुत सारे animals, अलग-अलग species के उन species के भी अलग-अलग number इस phylum में देखने को मिलते हैं, इसलिए kingdom animalia का यह largest phylum बन जाता है बहुत species, बहुत तरह के इनमें species आती हैं और उन species के भी बहुत सारे अलग-अलग numbers होते हैं ठीक है, तो यह largest group of animals बन जाता है, बहुत सारे animals ऐसे होते हैं, जिनको हम daily life में देखते हैं और कुछ ऐसे भी होते हैं, जिनको हम consume भी करते हैं as a coastal food, जैसे कि हमारे prawns, ठीक है इनको हम as a coastal food consume भी करते हैं, खाते भी हैं, तो इनमें बहुत सारे animals ऐसे आएंगे, जो हम daily basis में अपनी life में देखते हैं तो चलो, start करते हैं इनके basic characters के साथ सबसे पहले हम बोलते हैं कि bilaterally symmetrical animals होंगे, याने कि एक ही plane से आप divide कर सकते हों इनको दो equal house में फिर segmented body होती है, body में अभी तक हमने क्या देखा था? हमने देखा था एनलिडा में कि जैसे यह है एक earthworm, earthworm जो है, बहुत सारे छोटे-छोटे segments में divided था है ना, लेकिन जब हम बात करेंगे orthropoda की, तो यहाँ पर इस तरह के segments नहीं होते हैं, body divided तो होती है, लेकिन किस-किस में head में thorax बे कभी-कभी ऐसा होता है कि head और thorax combine हो जाते हैं, और मिलके क्या बना लेते हैं? सिफेलो-thorex, क्या बना लेंगे? सिफेलो-thorex, यह कब बनता है? कुछ-कुछ animals के cases में head और thorax आकर के fuse हो जाते हैं, और वो बना लेते हैं सिफेलो-thorex, या फिर हम बोल सकते हैं कि body divided होती है head में, thorax में और abdomen में, segments प्रेजेंट नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी body divided तो होग किस में head, thorax या abdomen, कुछ cases में head और thorax fuse हो जाते हैं, और क्या बना लेते हैं? सिफेलो-thorex, फिर इसके बाद में इनके पास होता है open circulatory system, देखो, हम human beings की body में क्या होता है? heart present होता है, heart से जोड़ी होती है blood vessels, ठीक है? और ये blood vessels और छोटी-छोटी tubes में जाकर के divide हो जाती, ज ये ही blood capillaries पूरी body में present होती हैं और हर एक body cell को जाकर के blood provide करती है, लेकिन यहाँ पे orthopoder में open circulatory system होता है, यहने कि heart तो present है, लेकिन blood vessels present नहीं है, सीधे से जितने भी cell और tissues हैं, वो सब blood से नहा जाते हैं, blood vessels absent होती हैं, ठीक है? blood doesn't flow in well developed blood vessels, blood vessels नहीं होंगी, heart से सीधे tissues जो होते हैं, वो सारे blood में नहा जाते हैं, इतना clear है, फिर इनमें cilom भी present होता है, तो cilomate भी कहलाए जाएंगे, cilom में cavity जो होती है, यह blood filled होती है, और विस यह बात है, blood vessels तो है ही नहीं, तो किसी ना किसी चीज में भारा होगा इनमें ब्लड किस में present होता है, इसी cilom में present होगा, फिर triploblastic होते हैं, याने कि तीनों germ layer present है, फिर elementary canal complete होती है, mouth and anus lie at opposite ends, ठीके, elementary canal complete होगी, mouth भी होगा और anus भी होगा, और दोनों opposite ends में, ठीके, जैसी कि यह mouth है, तो anus कहा होगा, यहाँ होगा, यह mouth है, तो anus यहाँ हो लिविंग भी होते हैं, aquatic में हम बोलते हैं कि marine water में भी मिलेंगे और fresh water में भी मिलेंगे, फिर हम बोलते हैं कि यह free living भी हो सकते हैं, या parasitic भी होते हैं, या free living भी हो सकते हैं, बिना किसी के association के साथ, फिर हम बोलते हैं कि इनमें respiration होगा, किस से होगा, gills के तुरू हो सकता ह फिर excretion के लिए इनके पास आ जाती है Melfigian Tubules, हम युमन भी इसके पास excretion के लिए क्या होता है Kidneys और Orthopods के पास क्या होता है Melfigian Tubules, इसको कर लो star mark क्योंकि यहां से Melfigian Tubules आ चुकी है फिर हमने बोला भाई इनके पास होता है Exoskeleton, Exoskeleton किसका बना होता है? कभी आपने Cockroach को देखा हो तो इसके उपर का जो सरफेस होता है इसकी जो covering होती है वो थोड़ी सी कैसी होती ही? हार्ड होती है, ठीक है? क्यों? क्योंकि इसकी body के उपर present होता है Exoskeleton, जो कि कैसा होता है? काइटेनस याने की काइटेन का बना है Next हम बोलते हैं कि इनमे सेक्से सेपरेटेड होते हैं याने की animals कैसे होंगे? इतना clear है आपको, अब NCRT ने कुछ basic diagrams भी दिये हैं जो कि हम daily life में देखते हैं जैसे कि beautiful butterflies कितनी variety की होती है, कितने अलग-अलग colors की होती है, है ना? फिर इसके बाद में cockroach हर जगा पाया जाता है, infection cause करता है, food और water को contaminate करता है, फिर ये हैं spiders, spiders की भी कितनी अलग-अलग varieties होती हैं, अलग-अलग habitats में होती हैं, अलग-अलग structure की, अलग-अलग colors की होती हैं, बहुत सारी varieties की होती हैं, याने कि इसमें मिलने वाले जितने भी, इनिमल्स हैं, जितनी भी species, कई सारे species के होते हैं, वो उनकी उतनी variety होती है, उत्ते ही जादा उनके numbers होते हैं, इसी लिए जो हमारा orthopoda है, वो largest group है kingdom, एनिमीलिया का, इतना clear है आपको, अब जो भी अभी तक हमने पढ़ा है, उसको हम करते हैं, एक quick revision उसका, सबसे पहले हमन orthopoda की category के अंदर, फिर bilaterally symmetrical animals होते हैं, यानि की body को दो equal house में divide कर सकते हैं, सिरफ एक ही plane से, फिर हम बहुते हैं कि body divided होती है, further head, thorax और abdomen में, कभी-कभी head और thorax combine होके क्या बना लेते हैं, सिफेलो thorax बना लेते हैं, फिर होता है इनके पास open circulatory system, heart present होगा, लेकिन blood vessels नहीं हो होंगी, blood vessels नहीं होंगी, तो direct tissues और cells जो होते हैं, वो blood से नहा जाते हैं, इसके बाद इनके पास silom भी होता है, तो ये silomate animals हैं, इसी silomate cavity में blood भरा रहता है, फिर हम बोलते हैं, triploblastic obvious सी बात है, तीनो germ layers present होंगी, elementary canal भी इनकी कैसी होती है, complete होती है, mouth से anus तक extended होती है, और दोनो mouth और anus opposite ends पे present होते हैं, terrestrial होते हैं, land पे पाया जाएंगे, aquatic भी हो सकते हैं, पानी में पाया जाएंगे, aquatic होंगे तो fresh water भी हो सकते हैं और marine water भी हो सकते हैं, फिर हम बोलते हैं कि free living भी होते हैं और parasitic भी होते हैं, अब आगे की बात करते हैं, आगे हमने क्या किया के थुरू, excretion कैसे होगा, malphigion tubules के थुरू होगा, human beings में जैसे होती है kidney, जैसे ही orthoboards के पास present होती है, malphigion tubules, फिर इनकी body के उपर एक skeleton भी present होता है, body के उपर present है, इसलिए हमने उसको exoskeleton नाम दिया है, और ये किसका बना होता है, kaitin का बना होता है, next हमने बोला, sexes are separate याने की animals होते हैं, unisexual, अब इसमें आती है, butterflies, cockroach, spider, इसके पहले हमने क्या-क्या देखा था, इसके पहले हमने scorpion देखा था, ठीक है, poisonous भी होता है, scorpion का जो sting होता है, इसमें poison होता है, ठीक है, फिर इसके वार्ण, prawn को हम ऐसा coastal food भी खाते हैं, तो ये था हमारा largest group of animals, phylum orthopoda, इस वीडियो में हमने पूरा orthopoda cover किया है, इसमें malphigen tubules आई, ठीक है, और open type का circulatory system आया, बहुत सारी कुछ नहीं नहीं चीज़े थी, जो हमने इस phylum के अंदर देखी, अब हम next वीडियो में एक और type का नया phylum पढ़ेंगे, complete course के लिए Magnet Brins Plus में ज़रूर अप्ग्रे इस वीडियो में देखेंगे, second largest phylum of kingdom animalia, हम पढ़ रहे थी kingdom animal, जिसमें की हमने देखा था कि सभी animals को अलग-अलग phylum में divide किया गया है, previous video में हमने largest phylum पढ़ा था kingdom animalia का जो की था आत्रोपोडा, आज इस वीडियो में हम cover करेंगे second largest phylum, जो की है phylum malusca, so welcome to Magnet Brains, मैं हूं बुति खरें, जो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज का हमारा topic phylum malusca के साथ, सबसे पहले तो phylum malusca में आने वाले जित्ते भी animals हैं, उनके basic characters परते हैं, स्टार्ट करते हैं, बॉडि से, तो बॉडि होती है इनकी काफी soft, फिर इसके उपर हम वहते हैं कि अब जब बॉडि तो किसी भी तरह से damage से बचने के लिए इनके पास skeleton भी होना चाहिए, तो yes, कुछ animals के पास exoskeleton भी होता है, exo मतलब बाहर की तरफ, एक ऐसा skeleton, एक ऐसा protective structure जो की organism की body के बाहर हो, तो वो कहलाता है exoskeleton, तो कुछ animals के पास, कुछ species के पास exoskeleton होता है, example है snails, snails हम साब ने देखे हैं, चलो एक देखते हैं, आद snail कैसा देखता है, इस तरह से वो creeping एक animal होता है, ठीक है, और उसकी body पे आपने इस तरह का एक structure देखा होगा, देखा है न, और यहाँ पे दो इनकी eyes भी होती है, तो इस तरह का structure हम सबने देखा है, इनी को हम क्या कहते हैं, snails कहते हैं और इनकी body में आपने इस तरह का एक circular structure देखा होगा, इसी को हम कहते हैं exoskeleton, तो यह exoskeleton इनकी body को protect करता है, क्यों? क्योंकि इनकी body होती है काफी soft third point हम देखते हैं कि यह होते हैं bilaterally symmetrical या फिर asymmetrical भी होते हैं, यानि कि या तो आप इनकी body को दो equal halves में divide कर सकते हो, सिर्फ एक plane के साथ, या फिर कुछ species या कुछ animals ऐसे भी होते हैं, कुछ maluskans ऐसे भी होते हैं, जिनको कि आप divide ही नहीं कर सकते हो, उनकी body में symmetry होती ही नहीं हैं, next point हम बोलते हैं कि little segmentation is present, थोड़ा बहुत present होगा, body is divisible into head, foot and visceral mass, अब हमने बोला कि segmentation बहुत जादा नहीं होता, थोड़ा बहुत होता है, लेकिन further body divided होती है, तीन parts में, कौन-कौन सा, head, foot and visceral mass, right, जो foot होता है, वो basically क्या काम करेगा, वो help करता है, locomotion में, animals को चरने काम करेगा, कौन-foot, right, फिर इसके बाद में ये होता है, visceral mass, third हमने बो देखा, visceral mass, visceral mass क्या होता है, इनके पास होते हैं, organs, इनहीं visceral mass में जाकर के store होते हैं, तो हमने क्या बोला, body में little segmentation होता है, further body divided होती है, तीन parts में, head, foot and visceral mass, foot help करता है, locomotion में, और इस visceral mass में, organs accommodated हो याने कि इनके पास आजाएगा, organ system level of organization, फिर हम बोलते हैं कि पूरी body covered होती है, mental से, ठीक है, ये mental क्या होता है, ये actually एक thin fold होता है skin का, यानि कि आप ऐसा समत सकते हो, कि ये है एक animal की body, animal की body further एक बहुत ही thin skin का fold होता है, जिसे हम कहते हैं mental, mental को हम green color से बनाते हैं, ठीक है, इस तरह से वो covered होती है, पूरी body, mental से, इतना clear है, फिर इसके बाद में have open circulatory system, open circulatory system का मतलब हमने क्या पढ़ा था, कि proper blood vessels अभी develop नहीं होई है, heart पूरा blood जो है cells और tissues को ऐसे ही दे देता है, ठीक है, मतलब blood के flow होने के लिए कोई proper pipes नहीं है, vessels नहीं है, इसलिए उसे हम कहते है, open type of circulatory system, अब इसमें देखो जरा, एक है मज़ेदार बात कि इनका blood होता है, blue color का, हाम human beings का कैसा होता है, red color का होता है, लेकिन जब हम बात करेंगे मलसकन्स की, तो यहाँ पे इनका blood होता है, blue color का, क्यों? क्योंकि जैसे हमारे blood में pigment होता है, hemogloven, जो की एक red color का pigment होता है, जिसके कारण हमारा blood red color का देखता है, लेकिन जब हम बात करेंगे मलसकन्स की, इनके blood का color होगा blue, क्यों? क्योंकि इनके पास होता है hemocyanin pigment, हमारे पास है hemoglobin और मलसकन्स के पास क्या है? hemocyanin pigment, hemoglobin red color का होता है, इसलिए human beings का blood का color क्या होगा? red, लेकिन इनके पास है hemocyanin, इसके कारण इनके blood का color कैसा हो जाएगा, blue हो जाएगा, right, इतनी चीज़े आईन समझ में, क्या-क्या मैंने बताया, सबसे पहले इनकी body होती है soft, काफी soft होती है, तो obviously बात है, किसी भी तरह के damage से खुद को protect करने के लिए इनके पास एक skeleton भी होगा, तो yes, कुछ species के पास होता है exoskeleton, ठीक है, example है snail, snail का हमने diagram देखा था, ठीक है, यह होती है इनकी body, और यहाँ पे हमने देखा था कि किस तरह से एक circular structure इनकी peat पर रहता है, ठीक है, यह क्या कहलाता है, exoskeleton कहलाता है, फिर इसके बाद में body bilaterally symmetrical होती ही, या फिर asymmetry भी होती है याने कि आप इनकी body को two equal halves में divide कर सकते हो, एकी plane में, ठीक है, एकी plane में या फिर करी नहीं पाओगे, फिर इसके बाद में little segmentation is present, थोड़ा बहुत present होगा, further body divided होगी किसमे head में, foot में और visceral mass में, foot जो है help करता है किसमें locomotion में और visceral mass में organs जाकर के accommodate होते हैं, ठीक है, याने कि इनके पास organ system level organization भी होगा, triploblastic भी होगे ही, फिर हमने बोला है कि इनके पास होता है open circulatory system, open circulatory याने कि blood vessels नहीं है, blood किसी tube like structure या vessels में flow नहीं होता है, blood होगा इनका blue color का क्यों, क्योंकि इनके पास होता है hemosinin pigment, further इनकी body पूरी covered होती है, एक thin fold of skin से, जिसे हम कहते हैं mental, अब करते हैं थोड़े आगे की बाद, आगे हमने बोला कि इनकी elementary canal complete होगी, याने कि mouth भी होगा और inner भी होगा, फिर kidney like organs present होते हैं, जब हम पढ़ रहे थे ओत्रोपोडा, तो आपको याद होगा, मैंने आपको बोला था कि star mark कर लो, क्योंकि वहाँ पे excretion के लिए malphigian stubules जब हम बात करेंगे malaska की, तो यहाँ पे kidney like organs आ चुके हैं excretion के लिए, फिर respiration कैसे होगा भाई, गिल से होगा, mostly aquatic होते हैं, marine होते हैं, salty water में मिलेंगे, कुछ ऐसे भी होते हैं, जो कि fresh water में भी मिलते हैं, और कुछ ऐसे भी होंगे, जो कि land पे मिलेंगे, याने कि वो organisms होते हैं, याने कि male or female reproductive organs अलग-अलग animal में होते हैं, तो अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया, एक बात quick हम उसका summarize करते हैं, हम start किया था, phylum मलस्का के साथ, जो की animal kingdom का second largest phylum होता है, largest कौन सा होता है, ओत्रोपोडा होता है, जो कि हमने previous वीडियो में पढ़ा है, इधर प हमने दिया था, snails का, फिर हमने बोला था, body कैसी होगी, biliterally symmetrical होगी, या फिर, यानि कि आप उसकी body को दो equal house में divide कर सकते हैं, या फिर आप curry नहीं पाऊगे, क्योंकि वो दिखाएंगे asymmetry, फिर little segmentation is present, body divide होगी, head, foot में और visceral mass में, foot help करेगा, locomotion में, और visceral mass में क्या होगा, जाकर के organs store होते जाएंगे, फिर पूरी body covered होती है, एक thin skin के fold से, जिसे हम कहते हैं mental, और इनके पास होता है open type of circulatory system, यानि की blood vessels नहीं होगी, blood होगा इनका blue color का, क्योंकि इनके पास होता है hemocyanin pigment, further हम बोलते हैं कि elementary canal complete होती है, mouth भी होगा, anus भी होगा, फिर kidney like organs आच चुके ह लिए, respiration करेंगे ये gills के थू, mostly कैसे होते हैं, aquatic होते हैं, marine होते हैं, कुछ fresh water में मिलेंगे और कुछ land पे भी मिलेंगे, यानि कि ये terrestrial भी हो सकते हैं, unisexual organisms होते हैं, यानि कि male औ female reproductive organs अलग-अलग body में present होंगे, इसके अलावा ये triple lasting होंगे, तीनो germ layers नहीं में आ चुकी है ectoderm, endoderm and mesoderm, इसके अलावा इनके पास organ system level of organization भी होता है, अब हमारी NCRT ने दो जो हैं, तीन examples हमको दिये हैं बुक में, एक है paila, एक है union और एक है हमारा octopus, ठीक है, octopus हम सब जानते हैं, animated cartoon movies हमने देखी हैं, और इस तरह का paila और union देखेगा, ठीक है, ये actual photos है, paila ऐसा दिखता है, union ऐसा दिखता है, आप जब आप अपनी NCRT खोलोगे, और जब आप पढ़ोगे कि हाँ, paila कैसा दिखता है, और union कैसा दिखता है, तो आपके दिमाग में NCRT के diagram जो होते हैं, वो थोड़े से, अविस सी बात है, उसमें उनको labeling अगेरा करनी होती है, तो diagram उनक वीडियो में हमने पूरा phylum मलस्का complete कर लिया है, नेक्स्ट वीडियो में हम एक और phylum पढ़ेंगे, जानेंगे कि उसमें किस तरह के animals आते हैं, और क्या नई modifications हुई हैं उसमें, complete course के लिए Magnet Brains Plus में ज़रूर अपग्रेड करें, और इस topic के notes आपको अवेलिबल हैं हमारी official website Magnetbrains.com पर, thank you for watching. तो चलिए, start करते हैं आज का मारा topic, welcome to Magnetbrains, मैं हूँ विबुति खरे, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं इनके नाम के साथ, Echinodermata इनका नाम पढ़ा ही क्यूं, तो देखो, Echinodermata का मतलब होता है spiny, और dermata का मतलब होता है skin, याने कि ऐसे organisms, जिनकी skin कैसी होती है, spiny होत हैं, Echinodermata में, तो हमने ये समझ दिया कि Echinodermata का मतलब क्या है, इस word का, Echinodermata मतलब होता है spiny, dermata का मतलब होता है skin, याने कि ऐसे organisms, जिनकी skin होती है, काफी spiny, वो कहलाते हैं, या वो किसकी category में आते हैं, Echinodermata की category में आते हैं, इतना clear है, actually, इनकी जो body होती है, calcareous, याने कि calcium carbonate की बनी, spiny plates से बनी होती है, पूरी body covered होती है, किस से? Calcareous plates, याने कि calcium carbonate से बनी, plates से, पूरी body covered होती है, ठीक है, और यही जो structure है, plates है, ये इनकी endoskeleton का काम करता है, तो पूरी body calcareous plate से या फिर spine से covered होती है इसलिए इनको हम क्या कहते हैं Echinodermates कहते हैं इतना clear है तो देखो अब shape पे जाते हैं star shaped होते हैं, spherical होते हैं या फिर elongated होंगे अब जैसे हमने बोला कि star shaped हैं तो हमारे दिमाग में चला कि star shaped का तो एक animal हमने देखा है वो कौन हैं? हम सब की प्यारी starfish है ना? starfish हमने देखी है, कैसी होती है? star shape की होती है तो आज हम पढ़ेंगे starfish के ही बारे में, ठीक है? अब आपको समझ में आए कि इस phylum में हम कौन से animals देखने वाले हैं तो एक तो हमने देख लिए कि starfish तो हम आज पढ़ेंगे ही तो starfish की body कैसी होती है? star shape की होगी और इन में आने वाले animals की body कैसी हो सकती है? spherical भी हो सकती है और elongated भी हो सकती है next point क्या है? Radially symmetrical organisms होते हैं याने की आप इन organisms की body को किसी भी plane के साथ दो equal halves में divide कर सकते हो फिर इसके बाद में exclusively free living marine animals होते हैं parasite नहीं होंगे, किसी के साथ attached नहीं होंगे free living होते हैं और marine animals होते हैं याने की salty water में ही देखने को मिलेंगे triploblastic होते हैं याने की तीनो germ layers, ectoderm, endoderm and mesoderm सब प्रेजेंट हैं celomate cavity जो है वो present है याने की कैसे होंगे? celomate होंगे next, no segmentation is present इनकी body में कोई segmentation present नहीं होता है organ system level of organization भाई इसके पास organ systems बन गए हैं तो organ system level of organization आ गया they have water driven tube system for locomotion अब इसका क्या मतलब है? देखो, ये है हमारी starfish अब starfish को मैंने पकड़ा और उसको मैंने इसे पलट के देखा पलट के मुझे क्या देखेगा? देखो, सबसे पहले तो एक starfish बनाते हैं ठीक है? कुछ इस तरह की रहती है starfish ये मैं देख रही हूँ ये पकड़ी मैंने starfish अब मैं इसको पलट के देख रही हूँ ठीक है? क्या देखा? मैंने मुझे यहाँ पे tubes देखी इनकी जितनी भी arms होती है पांच arms है तो इन पांचों arms में मुझे इस तरह की tubes देखने को मिलती है ठीक है? इन tubes के पास क्या होते है? छोटे छोटे पैर होते है यह रही tubes यह जो red color का structure है यह है इनकी arms इनकी arms के अंदर क्या present होती है? tubes present होती है green color की आपको tubes दिख रही है अब इन tubes के ऊपर लगे रहते हैं छोटे छोटे पाउं ठीक है? feet लगे होते हैं और यह tube के ऊपर है इसलिए इन्हें हम क्या कहते हैं? tube feet कहते हैं क्या कहेंगे? tube feet tube के ऊपर है अब इन tube feet का काम क्या होता है? यह help करेंगे starfish को move करने में कैसे? यह जो tube feet है यह किस से attached है? tube से attached है अब क्या होगा? कि जो tubes होती है इसके अंदर आएगा पानी पानी को हम बनाते हैं yellow color से ठीक है? इन tubes के अंदर आएगा पानी पानी के कारण क्या होगी? tubes जो है उनका structure थोड़ा change होगा उनसे लगे जो feet है tube feet है उनका structure भी change होगा और इसलिए वो help करेंगे starfish को move करने में याने कि खुलेंगे बंद होगे जिसके कारण क्या होगा? कि starfish move कर पाएगी ये होता है एक type का water vascular system ठीक है? याने कि सभी echinodermates के पास होता है एक water vascular system हमने example किसका लिया? starfish का लिया कैसा लिया? starfish उठाई उसको हमने ऐसे पलट के देखा पलट के हमने क्या देखा? उसकी जितने भी arms हैं ये red color की arms हैं ठीक है? उनके उपर क्या present होती है? tubes present होती है green color की क्या है? tubes हैं इन tubes के उपर लगे होता है छोटे-छोटे feet ठीक है? इसलिए इने हम क्या कहेंगे? tube, feet कहेंगे इन tube, feet के help से starfish move करती है कैसे? इन tubes के अंदर जब पानी भरा जाएगा ठीक है? तो ये feet क्या करेंगी? खुलेंगे, बंध होंगे जिसके कारण हमारी starfish move कर पाती है तो अभी हमने आपे क्या point देखा था? they have water driven tube system for locomotion और वेसी बात है ऐसी tubes हैं इनके पास जो की water से चलती है इसी के कारण ये move कर पाते हैं तो इनके पास क्या है? water driven tube system इतना clear है आपको basically ये जो पूरा system होता है इसे हम कहते है water vascular system water vascular system locomotion में तो health करी रहा है tube feet के तुरू इसके साथ में और क्या करेगा? वो transportation का भी काम करेगा और respiration का भी काम करेगा भाई जब पानी अंदर लेके आएगा body के अंदर आएगा तो वो oxygen भी लेकर के आएगा तो उन्हें respiration का काम भी कर दिया इसके साथ में कुछ अच्छी चीज़े जैसे खाना है खाना भी पानी के साथ अंदर जाएगा इनकी body में जो waste produce होता है वो भी बाहर निकलेगा तो यह क्या हुआ? transportation का भी काम हो गया याने कि यह जो पूरा water vascular system है यह respiration का काम करेगा locomotion का काम करेगा और transportation का काम भी करेगा अभी तक हमने क्या पढ़ा? फिर से देखते हैं echino dermata यह term कहां से आया है? दोनों को हमने divide कर दिया echino का मतलब होता है spiny और dermata का मतलब होता है skin याने कि ऐसे animals या ऐसे organism जिनकी skin होती है काफी spiny उन्हें हम कहते हैं echino dermates और कौन से phylum में आएंगे? वो echino dermata में आएंगे इनकी body covered होती है calcium carbonate के scales के साथ जिनको हम calcareous scales भी कहते हैं और वो काफी spiny होती है और यही जो scales है spines हैं यह क्या बनाती है? इनका endoskeleton बनाती है जो कि इनकी body covered होती है calcareous plates के साथ spines के साथ इसलिए इनको हम किसकी category में डालते हैं? echino dermates की category में डालते हैं फिर इसके बाद में इनकी body का shape कैसा होगा? star shape भी हो सकता है spherical भी हो सकते हैं और elongated भी हो सकते हैं जैसे हमने word सोना star हमारे दिमाग में आया एक animal जिसको हमने अच्छे से देखा है उसे हम कहते हैं starfish फिर इसके बाद में radially symmetrical होते हैं याने की मैं इनकी body को दो equal halves में divide कर सकती हूँ किसी भी plane में exclusively marine animals होते हैं सिर्फ salty water में ही मिलेंगे और free living होते हैं किसी के ओपर चिपके नहीं होते हैं ट्रिपलो plastic होते हैं तीनो germ layers present होती हैं ectodum, endodum and mesodum फिर silomic cavity is present इसलिए हम silomates भी कहेंगे no segmentation is present in the body body कोई segments में divided नहीं होगी organ system level of organization is present organ systems आ चुके हैं अब ये locomotion कैसे करते हैं water driven tube system से इनके पास होता है एक बड़ा अच्छा water vascular system example के लिए हमने लिया था starfish starfish हमने पकड़ी और इसको बार हमने उठा करके ऐसे पलट के देखा पलट के हमने क्या देखा कि इनकी सभी arms में green color की अभी जो हम diagram में देख रहे हैं green color की tubes हैं इन tubes के उपर लगे होते हैं छोटे-छोटे feet tubes के उपर present है इसलिए इनको हमने नाम दिया tube feet क्या नाम दिया? tube feet अब क्या होगा? जब इस tube के अंदर पानी भरेगा तो ये feet क्या करेंगे? खोलेंगे, बंद होगे shape change होगा है इन feet का जिसकी help से starfish move करेगी water vascular इस पूरे structure को हम कहते हैं water vascular system water vascular system locomotion में तो help करी रहा है tube feet के help से इसके साथ में transportation का भी काम करेगा यानि कि खाना अंदर लेके आएगा और जो इनकी body waste produce करती है उसको बाहर लेके जाएगा इसकी साथ में जब पानी अंदर आएगा तो अपने साथ oxygen भी लेके आएगा यानि कि water vascular system ने respiration का काम भी कर दिया तो transportation, respiration and locomotion तीनो functions परफॉर्म करता है कौन? water vascular system इत्ती चीज आपको clear है diagram clear है अब हम बात करते हैं आगे की आगे हमने देखा ये वाला point हम पढ़ चुके हैं कि body covered होती है spiny, hard and calcareous plate से जो कि क्या बनाता है इसका endoskeleton बनाएगा फिर body lacks head but has oral and aboral surfaces इसके पास head नहीं होता है ठीक है? लेकिन oral और aboral surfaces होती है फिर excretory system अभी इनमे absent है nervous system इनमे primitive type का है nervous system आ गया है लेकिन पुराने जमाने का है ठीक है? primitive है आप हमने क्या देखा? अब हमारी NCRT ने और examples दिये हैं हमने साफ इस बहुत अच्छे से देख लिए इसके अलावा इनने दिया है C. cucumber, cucumeria और C. urican, echinus ये कुछ इस तरह के देखते हैं original pictures इनकी ऐसी है साफ इस हैं साफ इस हमने देखी है लेकिन ये शायद हमने ना देख लिए हो आज ये भी हम देख लिए है C. cucumber, originally ऐसा देखता है cucumeria जिसे कहते हैं और C. urican, echinus ये कुछ इस तरह का देखने को मिलता है अब जब आप अपनी NCRT के डाइग्राम पढ़ोगे तो आपको ये इनकी original pictures आपको याद हैंगी की हाँ originally ऐसे दिखते थे तो आप relate कर पाओगे जाद अच्छी तरीके से तो अभी तक हमने क्या पढ़ा recap कर लेते हैं एक echinodermata, echinom मतलब होता है spiny dormita मतलब होता है skin याने की ऐसे organism जिनकी skin काफी spiny होती है उन्हें हम कहते हैं echinodermates और वो आते हैं phylum echinodermata के अंदर इनकी body में होती है calcium carbonate की बनी हुई plates ठीक है या हम बोल सकते हैं की calcareous, spiny and hard calcareous, spiny, hard scales present होती है जो की इनको endoskeleton की तरह भी ये काम करती है इसके अलावा readily symmetrical होते हैं याने की body को divide कर सकते हैं दो equal house में किसी भी plane के साथ star shaped भी होती है spherical भी होती है और elongated भी होती है exclusively marine होते है fresh water में नहीं मिलेंगे और free living होती है triploplastic होती है tino germ layers present है silomic cavity present है इसलिए silomate कहते है no segmentation organ system level of organization present है इनके पास होता है water vascular system tubes लगी होती है tube के उपर लगे होते हैं feet तो जब इन tubes के अंदर पानी एंटर करता है तो tube जो feet होते है वो उनका shape change होता है जिसके कारण animals move कर पाते हैं हमने बड़ अच्छे से diagram की साथ समझाए इसे further जब ये water vascular system में पानी आएगा तो अपने साथ oxygen ले करके आएगा और खाना ले करके आएगा और जब ये बाहर जाएगा body से तो waste materials जो इनकी body में produce होते हैं वो भी बाहर लेके जाएगा तो transportation, respiration और locomotion तीनों काम कर देता है हमारा water vascular system हमारा नहीं किनका? Echinodermates का फिर इसके बाद में body के पास head नहीं होता लेकिन oral and aboral surfaces present होते हैं excretory system अभी इन में absent है और nervous system कैसा है? primitive type का है, थोड़ा पुराना type का है इतना clear है आपको तो आज इस वीडियो में हमने पूरा phylum echino dermata finish किया है सब देख लिया कुछ examples जो कि हमारी NCRT ने दिये थे star vision सब ने देखी है इसके अलाबा C cucumber, cucumeria और C hurricane यह हमने देखा नहीं था तो आज हमने यह भी देख लेकि originally देखते कैसे है NCRT जब आप पढ़ोगे तो आप relate कर पाओगे कि हाँ हमने original picture तो देखी है यानि कि originally animal ऐसा देखता है इतना clear है आपको अब हम पढ़ेंगे next video में एक और टाइप का phylum और देखेंगे कि उन में कौन से animals आते हैं और क्या-क्या modifications अब उन में नई आई है ठीक है तो इस वीडियो के लिए इतना है complete course के लिए Magnet Prince Plus में ज़रूर अपग्रेड करें और इस topic के notes अवेलेबल हैं आपको हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे एक और टाइप का phylum जो की होगा काफी new इसमें कुछ ऐसी modifications आपको मिलेंगी जो अब तक हम phylum पर चुके हैं उसमें नहीं थी आज हम पढ़ेंगे phylum core data अब इन्हें हम core data क्यों बोलते हैं और अब तक जो हमने phylums पढ़ेंगे उनमें ऐसा क्या नहीं है जो इनमें है वो सब आज हम इस वीडियो में cover करेंगे प्रिविएस वीडियो में हमने देखा था phylum echinodermata आज इस वीडियो को हम स्टार्ट करेंगे phylum core data के साथ राइट So welcome to magnet brains मैं हुवे बुत्ती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक phylum core data के साथ सबसे पहले तो अभी तक हमने जित्ते भी phylums पढ़े हैं कौन-कौन से porifera, sealant reta, platy helmets nimetoda, enelida, echinodermata, orthropoda ये सब जो हैं वो non-cordates कहलाते हैं अब ऐसा क्यूं होता है वो देखते हैं देखो, सबसे पहले तो core data को core data क्यूं कहते हैं उसको समझने के लिए यहाँ पे एक basic diagram है वो आप समझो ये वाला, देखो ये है एक basic structure of core dates इसमें होता क्या है? इनके पास ये है एक body ठीक है? सबसे उपर एक nerve cord क्या present होती है? nerve cord ये nerve cord किस से बनती है? nerve fiber से बनती है जब हम पढ़ रहे थे nervous tissue उसमें हमने देखा था कि किस तरह से neurons मिलके nerve fibers बनाते हैं अब यही nerve fibers मिलके क्या बनाते है? nerve cord बनाते हैं. ये nerve cord कैसी होती है? तो हम बोलता है कि organism की body में कैसी होती है? tube like होती है कैसी होगी? tube like होगी इतना clear है nerve cord कहां से आई? nerve cord nerve fibers आके combine हो गए और combine होके उनने क्या बना लिया? एक tube like structure बना लिया जिसे हमने बोला nerve cord ये nerve cord कहां होती है? देखो ये जो आपको diagram में yellow color की एक tube दिख रही है इसी को हम कहते है nerve cord ठीक है? और ये कहां present होती है? organism की body में जो dorsal side होता है वहां present होती है अब इसके बाद में इस nerve cord की नीचे एक और rod like structure present होता है जो की throughout the length of the organism present होता है उसे हम क्या कहते है? notocord कहते हैं ये notocord करता क्या है? nerve cord का तो ने बता दिया कि हाँ ठीक है nerve fiber से बना है ठीक है? तो वो एक tube like structure बना लेते हैं nerve fibers मिलके अभी notocord क्या करता है? तो notocord भाईया body को एक structure provide करता है support provide करता है ये site होती है muscles के attachment की इस stage पर अभी अब तक हमने क्या पढ़ लिया? सबसे पहले हमने बोला कि एक tube like structure बनाते हैं जिसे हम कहते हैं nerve cord nerve cord के tube to ye है nerve cord rod like structure present होगी जो की ओगनिजम की body की पूरी length में present होती है और उसे हम क्या कहते है? notocord कहते है notocord क्या करेगी? एक structure provide करेगी organism की body को strength provide करेगी और इससे muscles attach होती है प्लस ये nerve cord को जो gut होता है organism का उससे separate भी करेगी इतना clear है इस जैसे कि ये जो muscles है ये जैसे मैंने आपको बताया था muscles जो होती है वो इस notocod से एक bright yellow color की आपको tube दिख रही है ये है nerve cord उसके ventral surface पे आपको एक dull yellow color की rod दिख रहा है इसे हम कहते हैं notocod और जैसे कि आप देख रहे हो ये muscle segments हैं ये muscle segments भी इससे attached है तो muscles के attachment की side होती है प्लस nerve cord को gut से separated रखता है इसी notocod की presence के कारण जो जिन animals में notocod present होती है उन्हें हम कहते हैं cordates और वो जाते हैं phylum cord data के अंदर अभी तक हमने जितने भी phylum पढ़े हैं उन्स सब में इस तरह की notocod नहीं थी इसलिए वो कहते हैं noncodates notocod की presence जिन animals में होती है उन्हें हम कहते हैं cordates और जिन में नहीं होगी उन्हें हम क्या कहेंगे noncodates यानि कि अभी तक हमने जितने भी phylum पढ़े हैं उन्स सब में notocod नहीं थी इसलिए वो क्या कहलाते हैं noncodates कहलाएंगे अब आगे आने वाले जितने भी animals हैं उन्स सब में इस नोटocod दिखेगी इसलिए वो किस की category में आते हैं phylum cordata की category में आते हैं इनकी category में हम भी आते हैं यानि कि हम human beings यानि कि अब जो हम structure पढ़ेंगे वो सब हमारी body में भी present होता है अगर नहीं था तो embryonic state में था ही था exactly यानि कि ये जो notocod है ये हमारी body में भी present थी लेकिन embryonic stage में present थी अब embryonic stage के बाद जब हम बढ़े हुए तो क्या हुआ इस notocod का वो भी हम पढ़ेंगे इस stage में आपको क्या बताया एक बहुत ही basic structure हम में देखा है cordates का जिसमें मैंने आपको बताया कि organism का जो dorsal surface होता है body का वहाँ पे एक tube like structure present होती है जिसे हम कहते हैं nerve cord nerve cord कौन बनाता है nerve fibers बनाते हैं फिर इस nerve cord के ventral surface पे ventral side में एक और rod like structure होता है जो की organism की पूरी length के across run करता है ठीक है along run करता है उसे हम क्या कहते हैं notocord कहते है notocord और organism की body को strength देगा support देगा plus हम बोलते हैं कि muscles भी इससे attach हो जाती है ठीक है फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि ये notocord nerve cord और जो muscles होती है जो gut होती है उसको अलग-अलग रखता है separated रखता है और जिन animals में notocord present होती है उन्हें हम कहते हैं cordage और जिन में नहीं होती उन्हें हम कहते हैं non-cordage तो अब आपको समझ में आ गया कि phylum cord data में होगा क्या याने कि nerve cord होगी और notocord भी होगी इसके अलावर भी इनमें कुछ structure present होते हैं जैसे कि paired gill slits in the pharynx याने कि pharynx में gill slits होते हैं उनको हम pharyngeal gill slits भी कहते हैं पेर में होंगे इसलिए paired कहला रहे हैं ये तो cordage में paired gill slits in the pharynx होंगे ही होंगे present फिर इनके पास post annal tail भी होती है याने कि organism की body में एक होगा एनस एनस के बाहर एक और tail like structure present होता है तो post annal tail भी present होगी मनलब कि एनस के बाद में तो post annal tail भी present होगी paired gill slits present होगे pharyngeal gill slits notocord present होगी और dorsal hollow tubular nerve cord भी present होगी तो ये basic बहुत ही basic चीज़े हैं phylum quad data के बारे में ठीक है इसके अलावा ये कैसे होते हैं biliterally symmetrical body होती है याने कि आप इनकी body को two equal half में divide कर सकते हो सिर्फ एक ही plane के साथ इसके अलावा ये होगे triploblastic, tino germ layers present होगी ectodum, endodum and mesodum silomate है याने कि silom present है body cavities present organ system of level आच चुका है organization का organ system बन चुके है अब यहाँ पर आप देखो closed vesicular system आप ही तख हमने open open vesicular system देखा था blood vesicular system जहाँ पर blood जो है वो blood vessels में flow नहीं करता था लेकिन अब codates में जो animals आते हैं उनकी body में closed type का blood vesicular system है याने कि blood flow करेगा किस में blood vessels में इतना clear है heart ventral है याने कि organism का ventral portion होता है ventral side होता है जैसे हमारी human beings की body का ventral side क्या है यह है और dorsal पीछे है ठीक है? तो ventral side हमारा heart कहां होता है ventral side में होता है cordata को further divide किया गया है दो sub-faila में जिसे हम कहते हैं proto-cord data और vertebrata यह basic चीजे थी जो कि सभी cordates में आपको मिलेंगी ही मिलेंगी ठीक है? हो सकता है कि noto-cord के case में pharyngeal gillslets के cases में कि embryonic stage पे हो लेकिन किसी ना किसी life के stage में यह चीजे present होंगी ही होंगी एक बार फिर से देखते हैं structure से देखते हैं जल्दी समझ में आएगा यह हमने देखा था कि यह है एक basic structure of cordates ठीक है? इसमें हमने देखा कि एक bright yellow color की आपको tube दिख रही है hollow होती है यह खोकली होती है किस की बनी होती है? nerve fibers की बनी होती है इसलिए हमने इसको बोला nerve cord ठीक है? dorsal, hollow and tubular इसके ventral side क्या present होती? एक और rod like structure present होती है जो की organism की पूरी length में जो है ना present होती है इसे हमने कहा notocord notocord क्या करेगी? सबसे पहले तो body को strength और support देगी और nerve cord को gut से separated रखती है plus यह muscles के attachment की side भी होती है जोने की muscles इसी notocord से attached होती है ठीक है? इस notocord की presence के कारण ही animals को हम क्या कहते है cordates कहते है और जिनमें यह नहीं होती उन्हें हम कहते है non-cordates अभी तक हमने polyfera से लेकर के echinoderm सक जो हमने जितने भी phylum पड़े है वो सब कौन है? non-cordates है इसके अलावा इनके पास होते है pharyngeal paired pharyngeal gillslits और post anal tail यानि की analis के बाहर उसके बाद tail भी present होती है फिर इसके बाद में biliterally symmetrical होते है triple plastic होते है तीनो germ layer present होंगी silomate होंगे यानि की body cavity true body cavity is present cilum is present organization आ गया है closed vesicular system इसको कर लो star mark actually अभी हम cordates में जितनी भी चीज़े पढ़ रहे हैं वो सभी star mark कर रहे हैं nerve cord को भी करो notocord को भी करो paired gillslits को भी करो और post anal tail को भी करो यहां से closed vesicular system blood vesicular system आया है यानि की blood vessels आ चुकी है अब blood cavity में flow नहीं करेगा blood vessels में flow करेगा इसके अलावा heart भी यहां पे ventral है ठीक है ventral position होती है heart की further इनको divide किया गया है दो sub phylum में जिनका नाम है proto cordata and vertebrata आपको इस वीडियो में मैंने cordates में जो basic characters हैं जो कभी न कभी सभी cordates में किसी ना किसी stage of life में मिलेंगे वो में सब आपको explain कर चुकी हूँ अब next video में हम start करेंगे first sub phylum के साथ जो की है proto cordata तो इस वीडियो में cordates के सभी basic characteristics हमने देख लिये हैं तो इस वीडियो के लिए इतना ही next video में हम start करेंगे first sub phylum के साथ जो की है sub phylum proto cordata तो complete course के लिए MagnetBrainz Plus में जरूर अपग्रेड करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone आज हम इस वीडियो में start करेंगे sub phylum proto cordata के साथ previous video में हमने पढ़ा था phylum cordata और जिसमें हमने देखा था कि किस तरह से nerve cord, notocord, pharyngeal gills, lates, post anal tail आए और एक नया ही phylum बन गया cordata जिसमें कि अभी तक हमने बाकी जित्ते भी phylum हमने पड़े हैं पौरी फेरा से लेकर कि echinodermata तक वो सब non-cordates हो गए क्यों? क्योंकि उनमें notocord नहीं थी फिर हमने देखा कि further phylum cordata को दो सब phylum में divide किया गया protocord data and vertebrata तो आज हम deal करेंगे first sub phylum के साथ protocord data के साथ राइट? So welcome to magnet brains मैं हुवे बुत्ती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic sub phylum protocord data अब नाम से ही समझ में आ रहा है cordata मतलब तो हम previous video में अच्छी तरह से समझ चुके हैं notocord की presence के कारण animals को हम क्या कहते हैं? cordates कहते हैं proto का मतलब क्या होता है? पुराना या primitive तो ये है primitive cordates यानि कि हमारे दादाजी ठीक है? बहुत पुराने हैं इसलिए हमने इनको नाम दिया proto-cordata, primitive cordates सबसे पहले cordates जो आये थे वो यही थे सबसे पुराने cordates हैं इसलिए इनको हमने नाम दिया proto-cordates यानि कि primitive cordates next हम बोलते हैं कि इनमे proto-cordata life की सभी stage में present नहीं होता है embryonic stage पे present होगा जैसे-जैसे organism बड़ा होता जाएगा develop होता जाएगा धीरे-धीरे ये notocord disappear होती जाएगी example है herd mania अब देखो herd mania कैसा दिखता है? कुछ इस तरह का दिखता है ये है हमारा herd mania ठीक है? अगर इसका मैं एक structure बनाओ rough structure बनाओ तो ये कुछ इस तरह का देखने को मिलता है ठीक है? इसमें क्या होता है कि जब इसकी larval stage होती है जब ये larva होता है तब ये move करता है ठीक है? और इसकी locomotion में कौन help करती है? notocord help करती है क्योंकि notocord से muscles भी attach होती है muscles notocord से attach क्यों होती है movement को locomotion को ease करने के लिए असान बनाने के लिए क्योंकि जितना animal move करेगा जितना वो locomote करेगा उत्ते नए एक्स्टरनल environment में जाएगा ठीक है exposure उसको मिलेगा इसलिए locomotion या movement easy हो जाए इसके लिए जो notocord होती है उससे muscles आकरके attach हो जाती है तो herd mania जो कि कुछ इस तरह का दिखता है original इसका जो picture है वो कुछ ऐसी है और अगर मैं एक rough diagram बनाओ तो ये कुछ ऐसा दिखेगा ठीक है तो herd mania जो होता है जब वो larval stage पे होता है यानि कि जब ये छोटा सा larva होता है तो क्या होता है ये move करता है ठीक है और इसमें notocord present होती है अब ये जैसे जैसे बड़ा होता जाएगा इसकी जो notocord होगी वो disappear हो जाएगी और finally जब ये herd mania बड़ा होगा तो ये रहेगा एक sedentary animal ये एक sedentary animal हो जाएगा फिर ये further move नहीं करेगा फिर इसको अपनी life sedentary life जो हना जीनी पड़ी फिर ये एक support से जाके चिपक जाता है substatum से जाके चिपक जाएगा और further move नहीं करेगा ठीक है याने कि जो proto-cordates है वो थे primitive cordates सबसे पराने cordates ये ही आये थे और इनकी body में notocord सब ही life के stages में present नहीं होती herd mania का हमने example देख लिया है अब muscles भी notocord से attach होती है for the ease of movement ये भी हमने देख लिया फिर nerve cord इसमें अब देखो cordates हैं तो सारे characters अभी तक हमने cordates में पड़े हैं वो यहाँ पे भी आ जाएंगे अब इनमें nerve cord भी present होगी ठीक है? एक ही plane के साथ triploblasting होगी याने की तीनो germ layers इनमें present है ectoderm, endoderm and mesoderm फिर ये हुए silomate animals याने की इनके पास true body cavity silom present होता है इसलिए इनको हमने नाम दिया क्या? silomate animals तो proto-cordates कौन थे? सबसे पहले आने वाले cordates primitive cordates थे इनकी body में जो notocord है वो life की सबी stages पे नहीं होती है और notocord से क्या attach होते हैं? muscles attach होते हैं क्यों? क्योंकि organism को move करना है locomotion करना है जितने जादा वो locomote करेगा उतने ही नय external environment में वो जाएगा और उसको नया exposure मिलेगा इसलिए उनमें notocord नोटocord जो होती है उससे muscles आकरके attach हो जाती है थाकि उनका movement, locomotion easy हो जाए ठीक है? लेकिन हमने फिर पढ़ा था herd mania का case herd mania का case हमने देखा था कि यह basic structure होता है original picture है herd mania की हमने एक basic structure बनाया था कुछ इस तरह का इसमें हमने देखा था कि जब यह larva होता है छोटा सा, ठीक है? larval stage पे होता है तो क्या होगा? यह move करता है locomode करता है लेकिन जैसी बड़ा होने लगेगा notocord जो है वो disappear हो जाएगी larval stage पे notocord थी है ना? और जिसे जैसे बड़ा होता गया notocord disappear होती गई और finally फिर यह एक sedentary life जीने लगा एक substrate की साथ जाकर के attach हो जाएगा और move नहीं करेगा locomotion show नहीं करेगा ठीक है? फिर इसके बाद में बाकी जो हमने characters देखे थे cordates के वो सब इसमें आ जाएगे nerve cord आ जाएगी pharyngeal gillslits भी होंगे post anal tail भी आएगी bilaterally symmetrical होंगी body और सभी germlias भी present होगी और body cavity भी present होगी true body cavity इसलिए इनको हम कहते हैं silo made animals तो एक example तो हमने देख लिया है herd mania दूसरा यह है bellanoglosses bellanoglosses को आपकी NCRT ने काफी जादा labeling के साथ present किया है तो देखो यह है इसका proboscis यह है collar यह एक ऐसा structure होता है bellanoglosses का जो की proto-cordates की category में आता है तीन parts में body divided होती है proboscis, collar और यह आपको trunk दिख रहा है collar से लेकर के पूरी tail जहां तक आ रही है यह पूरा कहलाता है उसका trunk उपर है proboscis, नीचे है collar और पूरी body collar से लेकर के tail तक क्या कहलाएगी trunk कहलाएगी इतना clear है एक और example दिया NCRT ने कौन सा amphioxis का amphioxis भी कुछ इस तरह का दिखता है तो तीन examples NCRT ने mention कर रहे हैं हमने भी देख लिया herd mania, bellanoglosses और amphioxis इतना clear है तो आज इस वीडियो में हमने first subphylum पढ़ लिया है protocol data next वीडियो में हम second subphylum की बात करेंगे जो की है vertibreta vertibreta में ही हम आते हैं याने की human beings आते हैं ठीक है इस वीडियो के लिए इतना ही complete course के लिए magnet bins plus में जरूर upgrade करें और इस topic के notes आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं second subphylum जो की है vertibreta हमने start किया था phylum core data के साथ और हमने देखा था कि किस तरह से उसको दो subphylum में divide किया गया है previous video में हमने first subphylum पढ़ लिया है कौन सा proto core data आज हम बात करते हैं दूसे subphylum की जिसका नाम है vertibreta right so welcome to magnet brains मैं हुए बुति खरे तो चलिए start करते हैं आज का हमारा topic subphylum vertibreta के साथ अब यहाँ पे आने वाले animals जो होते हैं उनके पास होती है vertebral column अब यह vertebral column कहां से आ गई यार हमने अब इतक पढ़ा था कि चलो ठीक है chordates में कुछ ऐसी चीज़े आई जो की बाकी पौरी फेरेंस से लेकर के इकाइनो डर्मेटा तक हम में नहीं देखी थी जैसे की nerve cord, notocard, pharyngeal gill slits और post-aneral tail यह सब चीज़े नहीं आई थी अब हमने उसको फिर दो sub-pylums में भी divide भी कर दिया था लेकिन अब यह vertebral column कहां से आ गई देखो क्या होता है कि कुछ animals में जो notocard होती है वो और दूसरे टाइप के cells के साथ combine होके vertebral column बना लेती है याने कि हम यह बोल सकते हैं कि notocard, vertebral column हमारी कहां से आई है, notocard से ही आई है, notocard in combination with other cells कुछ cells के combination के साथ एक नया structure बनाते हैं जिसे हम कहते हैं vertebral column ठीक है, human beings की body में भी vertebral column present होती है कहां? dorsal side में ठीक है, जिसे हम कहते हैं reed की हड़ी वो होती है vertebral column कैसे बनी है, notocard और कुछ other cells के साथ ऐसे animals जिनमें vertebral column present होती है उन्हें हम कहते है vertebrata अब आपको समझ में आया कि कैसे cordates को दो sub-faila में divide किया गया, proto-cordates में हमने बोला था कि primitive type के cordates है उनकी body में proto-cord जो notocard है, वो सभी life stages में present नहीं होती है ठीक है, जैसे कि हमने हर्ड मीना का case देखा था तो ऐसे animals जिनकी body में vertebral columns present होती है उन्हें हम कहते है vertebrata इतना clear है, आगे देखते है two vertebral column is present किसमें vertebrata में आने वाले animals में, याने की vertebrates में ये करती क्या है support and proper structure हमारी body को support provide करती है, कि कि अगर हम खड़े हैं और हमारा posture इस तरह का है, तो वो किसके कारण है, vertebral column के कारण ही है ये हमारी body को एक proper shape देती है, structure देती है और support भी provide करेगी इतना clear है, फिर इसके बाद में ये cartilaginus भी हो सकती है या boni भी हो सकती है, कुछ animals में ये bones की बनी होती है कुछ animals में ये cartilage की बनी होती है तो ये boni भी हो सकती है और cartilaginus भी हो सकती है next, इन में nerve cord भी present होती है हम पढ़ रहे हैं phylum cord data, तो अविसी बात है उसमें आने वाले जो characteristics है वो इनके सब phylum में भी दिखेंगे तो vertebrates में nerve cord भी present होती है next point क्या है in humans, nerve cord develops into nervous tissues of brain and spinal cord अब आपको वो वाला lecture याद होगा जहाँ पर हमने पढ़ा था nervous system, nervous tissue पढ़ा था हमने neuron पढ़ा था तो मैंने आपको एक GIF दिखाया था कि किस तरह से हमने brain एक body थी जिसके अंदर brain था spinal cord थी और बहुत सारी nerves पूरी body में फैली होई थी और nerve impulses उनमें ट्रांसपोर्ट हो रही थी अगर आपको वो वाला structure याद हो तो आप clearly यहाँ पर relate कर पाऊगे कि किस तरह से nerve cord human beings में brain और spinal cord के tissues में जाकर के develop हो जाती है इतना clear है फिर internal skeleton भी इनमें present होता है हमें present है? बिलकुल present है फिर bilaterally symmetrical होते है याने कि इनकी body को आप सिफ एक ही plane के help से दो equal half में divide कर पाऊगे फिर यह होंगे triploblastik याने कि तीनो germ layers present है ectoderm, endoderm and mesoderm next यह होते हैं celomate याने कि true body cavity is present celom is present इसलिए हमने को बोला celomate next हमने बोला segmented body होती है body में segment भी present होंगे आगे की बात करते हैं इतनी चीज़े आपको clear हो गई हो तो इनके पास होंगे pharyngeal gillslits ठीक है? जो की water में रहने वाले जो water के जो inhabitants हैं उनमें further modify हो जाते हैं किसमे? gills में coordinates की जब हम basic characters पट रहे थे हमने देखा था कि pharyngeal gillslits होते हैं तो vertebrates में भी present होंगे लेकिन पानी में रहने वाले जो animals हैं उनमें ये pharyngeal gillslits क्या हो जाएंगे? modify हो जाएंगे किसमे? gills में modify हो जाएंगे जहां से वो जो aquatic animals हैं वो respiration perform करेंगे next इनमें paired appendages भी present होते हैं किस चीज़ के लिए? locomotion के लिए हम में present हैं? हाँ है हमारे पास दो हाथ हैं, दो pair हैं यानि कि pairs में हैं ठीक है? अगर हम अपने pets को लेते हैं cats को लेते हैं या animals को लेते हैं उनके पास भी जो है चार जो है pair दो pair होते हैं, टोटल चार limbs होते हैं fold limb and hind limb फिर इसके बाद में heart is ventral तो यह हम पहले भी देख चुके हैं सभी coordinates में heart कैसा होता है? ventral position पे होता है अब heart के भी chambers होते हैं ठीक है? यह रहा heart तो इस heart के भी chambers होंगे कैसे? 1, 2, 3, 4 maximum 4 chambers तक हो सकते हैं यहाँ पे हम देख रहे हैं कि 2, 3, 4 chambers होते हैं देखो, vertebrata जो sub-filem में further इनको 6 classes में divide किया गया है जब हम इन 6 classes को पढ़ेंगे तब आपको gradually आप देखोगे कि किस तरह से heart जो है ना 2 chambers से start हुआ था और धीरे-धीरे human beings तक आते-आते 4 chambers का हो गया तो vertebrata में हमने बोला कि heart ventral होता है heart के भी अलग-अलग chambers होते हैं ठीक है, chamber मतलब की parts आप बोल सकते हो ठीक है, एक तरह से बोलो की rooms होते हैं heart में भी तो 2, 3 और 4 chamber आपको देखने को मिलेंगे, vertebrata के अंदर vertebrates में, फिर post, annal, tail तो present होगी ही होगी यह हमने caudates में भी पढ़ा था ठीक है, फिर इसके बाद में vertebrates are divided into further 6 classes, 6 classes बिनको divide करते हैं, अब जरा यहाँ पे आप इस structure को देखे, इस diagram को देखिए यह है एक human embryo ठीक है, अब आप देखो यह कैसा दिख रहा है, यहाँ पे येलो कलर का इतना बड़ा structure आपको दिख रहा है, यह क्या है हमारी body के dorsal surface, dorsal side में, सबसे पहले तो dorsal और ventral समझ लो, ठीक है जो पीछे वाला portion होता है इसे हम कहते हैं dorsal क्या कहेंगे, dorsal और आगे वाला जो portion होता है, ठीक है, जहाँ पे हमारा heart होता है, उसे हम कहेंगे ventral इतना clear है, तो dorsal समझ में आया और ventral समझ में आया, इसके बाद में dorsal side में देखो, एक yellow color की आपको बहुत बड़ी सी एक hollow tube like structure देखने को मिल रहा है इसे हम क्या कहते हैं, nerve cord कहते हैं, इस nerve cord के अंदर आपको इस red color, एक red color का rod दिख रहा है, दिख रही है red color की rod, इसे हम में क्या बोला, ये होती है notocord हमारी body में भी notocord होती है, लेकिन जैसे जैसे ये embryo बड़ा होगा, ये notocord further और cells के साथ combine हो जाएगी और क्या बना लेगी, vertebral column बना लेगी, ठीक है और इसमें क्या दिख रहा है, एक post anal tail भी दिख रही है, ठीक है याने कि human beings के पास भी post anal tail होती है, ठीक है लेकिन further वो जब हम बड़े होते हैं, तो वो fuse हो जाती है, राइट तो embryonic stage पे तो हमारे पास भी post anal tail होगी याने कि हम almost codates में जितने भी characters देखे हैं, वो सब हम अपने embryonic stage पे जो है ना show करते हैं, exhibit करते हैं लेकिन जैसे जैसे human beings जो है ना बड़े होते जाते हैं, ये चीज़ें modify होती जाती है, जैसे notocod हो गई किसमे, vertebral column में, और nerve cod किसमें हो गई brain और spinal cod के tissues होते हैं उसमें जो है develop हो जाती है post channel tail भी जो है, वो reduce हो जाती है अब इसके बाद में, हमारी body में pharyngeal gill slates भी present होते हैं जो कि आगे जाकर के disappear हो जाएंगे, तो ये है human embryo, हम किसके category में हम आते हैं, हम आते हैं vertebraids की category में ही हमने अभी तक human embryo क्यों नहीं पढ़ा था क्योंकि हमने start ही, आज vertebrae से किया है, हम आते हैं vertebraids की category में, हम भी vertebraids है इसलिए आज हमने human embryo भी देख लिया yellow color की आपको एक rod दिख रही है इसे हमने बोला nerve cod जो की आगे जाकर के जैसे जैसे embryo बड़ा होगा human being में transform होगा ये nerve cod किसमें जाके transform हो जाएगी develop हो जाएगी nerve cod brain और spinal cod के tissues में red color की आपको notocod भी देखेगी solid rod like structure होता है ठीक है, nerve cod कैसी होगी hollow and dorsally situated होगी khokli होगी और tube like होगी notocod कैसी होती है rod like होती है जो notocod है वो further other cells के साथ combine होके human being की body में क्या बना लेगी vertebral column बना लेगी post channel tail भी present होती है लेकिं जिसे जैसे embryo बड़ा होगा वो reduce होती जाएगी pharyngeal ginslet भी present होते हैं ये सब कुछ हम embryonic stage में peer करते हैं एक बार quick recap कर लेते हैं जो भी अभी तक हम पर चोके हैं vertebrata हमने start किया था subphylum vertebrata जिसमें हमने बोला था कि essay animals जिनकी body में essay chordates ठीक है हम इसको chordates बोलेंगे essay chordates जिनकी body में vertebral column होती है वो कौन सी category में आती है vertebrates की category में आती है ठीक है और vertebral column कहां से आई है notocod अलग फिर इसके बाद में ये cartilaginal भी हो सकती है और bones की भी बनी हो सकती है nerve cord भी present होती है nerve cord आगे जाके human beings में develop हो जाती है brain और spinal cord के tissues में फिर internal skeleton present होता है हम में भी होता है bilaterally symmetrical body होती है यानि कि body को two equal हाव में आप divide कर सकते हो triploblastik होते हैं geno germ layers present है siloam present है siloamate बोला है segmented body होती है और आगे की characters देखते है pharyngeal gill split भी present होंके जो की water inhabitants जो होते हैं उसमें gills में जाकर के modify हो जाएंगे और paired appendages भी present होते हैं हमारी body में भी present हैं हमारे दो हाथ हैं दो pair हैं dogs को देखे तो उनके पास भी चार pair होते हैं ठीक है दो pairs में दो होते हैं four limb आगे वाले और दो होते हैं पीछे दो hind limb यानि की दो pair फिर इसके बाद में heart कैसा होता है vental होता है vental position पे होता है इसके भी अलग-अलग chambers होते हैं rooms होते हैं heart के vertebrates में हम देखते हैं कि two, three और four chambered heart देखने को मिलेगा post anal tail भी present होती है obvious सी बात है फिर इसके बाद में vertebrates को further हम बोलते हैं कि six classes में divide करते हैं हमने यहाँ पे human embryo का भी structure देख लिया था अच्छे से समझ दिया था कि किस तरह से हम अपनी embryonic stage पे pharyngeal pouches भी bear करते हैं post anal tail भी exhibit करते हैं noto corby और nerve corby और जैसे जैसे हम बड़े होंगे चीजे modify हो जाएंगी इतना clear है आपको तो अब हम next video में start करेंगे first class के साथ याने की sub phylum vertebrata की first class के साथ हम start करेंगे इस video के लिए इतना ही आज हमने पूरा sub phylum vertebrata complete कर लिया है next video से हम start करेंगे first class के साथ किसकी sub phylum vertebrata की तो complete course के लिए magnet brains plus में ज़रूर upgrade करें और इस topic की notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrains.com पर thank you for watching Hello everyone आज हम इस video में पढ़ने वाले हैं class cyclostomita जैसा कि आप जानते हैं कि previous video में हमने देखा था कि phylum chord data को दो sub phylum में divide किया गया एक हमने पढ़ लिया proto chord data और दूसरा हमने sub phylum पढ़ लिया vertebrata vertebrata में मैंने आपको previous video में बताय था कि further इनको six classes में divide किया गया है तो आज हम पढ़ने first class जो की है सबसे पहले तो नाम से ही शुरवात कर लेते हैं stomata का क्या मतलब होता है stomata का मतलब होता है mouth और cyclo का क्या मतलब होता है cyclo का मतलब होता है circular याने कि ऐसे animals जिनका mouth कैसा हो circular हो उन्हें हम क्या कहते है cyclo stomates कहेंगे और वो आएंगे class cyclo stomata के अंदर यही इसका एक क्या है characteristic feature है जल्दी से कर लो इसको star mark क्या बता है मैंने ऐसे animals cyclo का मतलब mouth cyclo का मतलब circular और stomata का मतलब mouth याने कि ऐसे animals जिनका mouth कैसा होता है circular होता है उन्हें हम कहते हैं cyclo stomates और वो आते है class cyclo stomata के अंदर इतना clear है इनका जो mouth होता है वो होता है circular और होता है sectorial याने कि ये किसी भी चीज़ को सक कर सकते हैं ऐसा क्यूं? क्योंकि ये होते हैं ectoparasite याने कि use mouth to stick to back of other fishes ectoparasites होते हैं दूसरी fishes के ऊपर as a parasite होते हैं उनकी body के अंदर नहीं घुसेंगे बाहर ही रहेंगे इसलिए ये कैसे हुए? ectoparasite हुए और दूसरी fishes के ऊपर ये attach कैसे होते हैं तो अपने sectorial mouth की help से देखो एक example है ये है पेट्रोमाईजॉन ठीक है? पेट्रोमाईजॉन को हम lamprey भी कहते हैं इसका mouth देखो ये कुछ इस तरह का mouth दिखता है यानि कि ये है एक lamprey अब मैं आपको दिखा रही हूँ उसका mouth ये कुछ इस तरह का structure दिखता है ये देखो mouth इसका circular है न और इसके उपर आपको ये जो yellow structure दिख रहे हैं ये हैं इसके teeth ये हैं इसके dant ठीके teeth like structure होते हैं जिसकी help से जैसे कि ये एक fish है ठीके ये मैंने इसके fins बना दिये अब ये जो petromyzone होगी ये इसके उपर इस तरह से attached होगी यानि कि ये एक ectoparasite की तरह काम करेगी है ना ये रही एक fish और दूसरी fish ये green color से मैं बना देती हूँ आपको समझ में आएगा जल्दी ये देखो ये इस तरह से दूसरी fish के उपर attached होती है किस के तरू अपने sectorial mouth के तरू mouth कैसा हुआ circular हुआ इसलिए इसको हमने क्या बोला cyclostomate बोला और इसके mouth के पास होते हैं mouth में होते हैं बहुत सारे teeth like structure जिसकी वज़े से ये दूसरी fish के उपर as an ectoparasite वी जाके चिपक जाती है और अपना nutrition derive करेगी इतना clear है फिर इसके बाद में इनकी body कैसी होती है elongated होती है ये देख रही है elongated body लंबी होती है फिर fish like body होगी fish के जैसी ही दिख रही है लेकिन elongated है फिर इसके बाद में slimy skin होती है क्यों? क्योंकि इसके पास होती है mucous gland mucous gland क्या secrete करेंगी mucous secrete करेंगी जिसकी वज़े से इनकी body काफी slimy दिखती है चिप-चिपी सी लिखती है फिर इसके बाद में scale less होती है इनकी body पे scales absent होंगी बिल्कुल नहीं होंगी unpaired fins होते है देखो जब हम पढ़ रहे थे vertebrata को मैंने आपको बताया था कि paired appendages present होते है appendages क्या काम करते है locomotion का काम करते है हमारे हैं हाथ-pau ठीक है dogs के भी होते है दो होते है four limbs, दो होते है hind limbs, ठीक है birds के पास भी क्या होंगे wings होंगे जिसकी वज़र से help से वो fly कर दी है उसी ज़रा से fishes के पास भी fins होते है अब जब हम बात कर रहे हैं cyclostomates की तो यहाँ पे unpaired fins होंगे यानि की पेर में नहीं होंगे जैसे कि यह रहा एक fin, यह रहा दो fin अगर मैं बोल दूँ कि यहाँ पे भी एक fin है और यहाँ पे भी fin है तो यह हो जाएगा paired fin जब हम एक एक हम typical fish की जब हम diagram बनाते हैं ठीक है तो हम कुछ इस तरह से बनाते हैं हम एक fin ऐसे भी बनाएंगे और दूसरा ऐसे भी बनाएंगे यानि कि हम paired fin बनाते हैं तो ऐसे animals जिनके पास paired fins ना हो है ना कुछ इस तरह का structure आपको मिले तो यह क्या होंगे unpaired fins होंगे यानि कि pair में नहीं होंगे तो unpaired fins होते हैं इनके पास next point क्या है respiration होता है gills के through यह मैंने आपको vertebrates में भी बजाया था कि जो pharyngeal gillslets होते हैं वो water inhabitants में यानि कि ऐसे animals जो कि पानी में पाये जाते हैं पानी में रहते हैं उनमें modify हो जाते हैं gills में तो यहाँ पे gills में modify हो गए फिर cold blooded animals होते हैं अब यह cold blooded animals का क्या मतलब होता है ऐसे animals जो की अपने external environment के साथ उसके temperature के साथ अपना body temperature भी change कर लेंगे बाहर का temperature हुआ गरम तो इनकी body का temperature भी हो गया गरम बाहर external environment का temperature हुआ थंडा तो इनका जो body temperature है वो भी हो गया थंडा इसका मतलब बिसिकली यह एक survival technique है जिसकी वज़े से यह बहुत सारे climatic conditions में survive कर जाते हैं क्यों क्योंकि यह cold blooded animals इनके पास यह ability होती है कि external environment के according यह अपना body temperature भी change कर पाए next हम बोलते हैं कि two chambered heart होंगे जैसा कि मैंने आपको vertebrates में बताया था कि vertebrates के पास होता है heart जो कि ventrally positioned होता है अब यह two chambered भी हो सकता है यानि कि दो rooms भी हो सकते हैं तीन भी हो सकते हैं चार भी होते हैं जब हम बात करेंगे cyclostrometa की तो यहाँ पे heart कैसा होगा two chambered होगा यानि कि यहाँ पे two chambers होगे heart के इतना clear है क्या-क्या पढ़ लिया cycle का मतलब होता है circular stometa का mouth तो ऐसे animals जिनका circular mouth होता है ठीक है किस तरह का ऐसा circular mouth है ही साथ में sectorial भी होता है क्यों होगा sectorial क्योंकि इनको होना पड़ता है ectoparasite यह दूसरी fishes के body के उपर जाकी चिपक जाते हैं अब चिपकने के लिए कुछ तो चाहिए जैसे कि हमने worms में पढ़ा था worms में क्या होते हैं hooks and suckers होते हैं उसी तरह से इनका mouth कैसा होता है sectorial होता है teeth present होते हैं बहुत सारे जिसकी help से यह दूसरी fish के उपर जाकर के चिपक जाते हैं और अपना nutrition derive करेंगे ectoparasite हुए फिर इसके बाद में slimy skin है क्योंकि mucos gland present है mucos secrete करेगी जिसकी वज़े से इनकी body काफी slimy रिखती है फिर scale less होते हैं यह इनमें scales absent होंगी unpaired fins हमने देख लिया वो भी present होंगे respiration होगा gills है जैसे कि मैंने आपको बताया कि pharyngeal gillslits cyclostorms में याने कि water inhabitants में modify हो जाते हैं gills में फिर cold-blooded animals हैं याने कि external environment के according इनका body temperature भी change हो सकता है यह है एक survival technique फिर two-chambered heart है याने कि heart में two chambers present होगे आगे की बाद endoskeleton is cartilaginus इन में endoskeleton होगा और वो किसका बना होगा cartilage का बना होगा next notocod persist throughout the life यहाँ पे हम बोलते हैं कि notocod पूरे जिंदेगी इनकी present होती है जैसे कि हमने पहले बात करी थी कि caudates में हमने basic character क्या देखा था notocod की presence at least life के किसी stage पे अगर वो notocod present है body में तो वो आ जाते है caudates के cases में के अंडर जैसे कि हमने human beings की बात करी थी तो हमारे अंदर embryonic stage में होती है लेकिन further वो modify हो जाती है vertebral column में जब हम बात करेंगे cyclostomates की तो यहाँ पे throughout their life notocod present रहेगी हमेशा aquatic होते हैं और marine होते हैं यानि की salty water में ही मिलेंगे example कौन है petromyzone, lamprey and mixin हमारी NCRT ने दो example दिये है यह है एक mixin जैसा कि आपको इसकी body में clearly visible है ठीक है यह लगा देना यहाँ पे कैसी दिख रही है elongated दिख रही है fish like body है और काफी slimy दिख रही है क्यों क्योंकि इसके पास होती है mucous gland ठीक है mouth कैसा होगा circular होगा यह है mixin और इसके पहले हमने पड़ी थी यह petromyzone जिसको हम क्या कहते हैं lamprey भी कहते हैं इसका हमने sectorial mouth भी देख लिया था इतना clear है आपको अब जल्दी से हम करते हैं एक quick recap सबसे पहले हमने बोला कि cyclo का मतलब circular stomata का मतलब mouth ऐसे animals जिनका mouth circular होता है plus sectorial होता है क्योंकि यह होते है ectoparasite दूसरी fishes की body के उपर जाके attach होना पड़ता है तो obviously बात है mouth को sectorial होना पड़ेगा नहीं तो वो चिपकेंगे कैसे तो mouth कैसा है sectorial बहुत सारे minute teeth present होते हैं जिसके वज़से जाके चिपक जाते हैं फिर इसके बाद में jawless vertebrates होते हैं इनके पास jaws नहीं होंगे elongated body होती है fish like body होती है फिर यह scaleless होते हैं इनकी body में scales आपको देखने को नहीं मिलेंगी इतना clear है unpaired fins होते हैं याने की pair में नहीं मिलेंगे fins fins होंगे लेकिन pair में नहीं respiration होगा gills है pharyngeal gills leads water inhabitants में modify हो जाती है cold blooded animals याने की external environment के साथ में अपना body temperature भी उसके according change कर पाते हैं यह survival technique है यह इसे कर लो star mark फिर इसके बाद में two chambered heart है याने की heart के पास two chambers present होंगे इसको भी कर लो star mark जल्दी से फिर इसके बाद में आगे की बाद endoskeleton होता है cartilaginus अंदर जो skeleton होता है body का वो किसका बना होगा cartilage का बना होगा notocot throughout their life उनकी body में present होगी unlike human beings फिर इसके बाद में aquatic होते हैं और marine होते हैं salty water में मिलेंगे example हमारी NCRT ने दिया है petromyazone और mixing का petromyazone को हम lamprey भी कहते हैं और mixing को hackfish भी कहते हैं यह आपको टाइग रहा हैं अब एक clearly visible है actually ऐसी दिखती है mixing और petromyazone कैसी दिखेगी ऐसी दिखेगी इतना clear है तो आज हमने इस वीडियो में हमारा class हमारा class cyclostromata vertebrate subphylum की complete कर लिए इस वीडियो के लिए इतना ही next video में हम एक और class पढ़ेंगे subphylum vertebrate की इतना clear है आपको complete course के लिए magnet brains plus में जरूर अपग्रेड करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrains.com पर Thank you for watching Hello everyone आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं class Pisces जैसा कि हम पढ़ रहे थे कि subphylum vertebrate को दो classes में divide किया गया एक तो हमने previous वीडियो में cover किया cyclostromata आज हम बात करेंगे second class की जो की है Pisces So welcome to magnet brains मैं हुवे भूती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic class Pisces से देखो जैसा कि हमने देखा था कि वो animals जिनके पास notocot present होती है उनको एक separate phylum में डाला गया जिसका नाम था Cordata अब ये notocot throughout their life present है उनकी body में या फिर life की कुछी stages में या early stages में present है इसके basis पे further जो Cordata था फाइला उसको दो सब फाइला में डवाइड किया गया कौन-कौन सी proto-cordata and vertebrata proto-cordata ये primitive cordates थे और इनकी initial stages जो होती है उनकी life में उनमें notocot present होती है जैसे जैसे ये animals grow करते जाते हैं notocot इनकी body से disappear होती जाती है फिर इसके बाद में second सब फाइला कौन सा था vertebrata vertebrata में हमने पढ़ा था कि notocot other cells की साथ combine होकर के एक और structure form करती है जिसे हम कहते हैं vertebral column further subphylum vertebrata को हमने दो classes में divide किया था cyclostrometa and piscis cyclostrometa हमने previous video में cover किया था जिसमें हमने देखा था कि वो उनकी fish like body होती है और mouth circular होता है और ectoparasite होती है दूसरी fishes की उपर as a parasite survive करती है आज हम बात करेंगे piscis के साथ तो actually जो हमारी class है piscis इसमें आती है actual fishes जो हम different type की fishes देखते हैं और जो eatable भी होती है जो हम खाते हैं consume करते हैं as a coastal food ये सब आती है किसकी category में piscis की class में तो सबसे पहले हम बोलते हैं कि they are fishes यानि कि ये actual fishes होती है जो cyclostormata में हमने पढ़ा था उनकी fish like body होती है बहुत सारे characteristics है जो fishes के जैसे शो करती है लेकिन actual fishes कौन है piscis Is that clear? next हम बोलते हैं कि ये होती है exclusively aquatic animals सिर्फ पानी में ही मिलेंगी ठीक है marine water में भी यानि कि salty water में भी मिल सकती है या फिर fresh water habitat में भी ये देखने को मिलेंगी next cylindrical bodies and tapering ants देखो हमने cyclostormata में क्या पढ़ा था उनकी body कैसी होती है eel-like होती है ठीक है अब ज़रा इनकी body को हम देखते है कि इनकी body कैसी होती है cyclostormata में कैसी हो रही थी कुछ इस तरह की body हो रही थी cylindrical हो रही थी अब इनकी body कैसी होगी ये circular mouth था अगर आपको ध्यान होती हो अब fishes की body कैसी होती है एक basic diagram क्या होता है fishes का कुछ इस तरह का होता है है ना याने की ये मैंने यहाप इनके fins बना दिये इनकी क्या होती है streamlined bodies होती है बीच में ये कैसे होती है मोटी होती है cylindrical होती है लेकिन जैसे ही ends की तरफ जाएंगी tapering ends हो जाएंगे ठीक है कैसी हो tapering ends हमने उसमें पढ़ा था जब हम tissues पट रहे थे muscular tissues में smooth muscles कैसी होती थी tapering होती थी side में वो narrow हो जाती थी पतली हो जाती थी उसी तरह fishes की body भी होती है कौन से fishes जो की Pisces की category में आती है cyclos tomates में हमने क्या देखा था cylindrical body होती है circular mouth होता है लेकिन जब हम बात करेंगे Pisces की Pisces की body होती है streamlined याने की बीच से थोड़ी मोटी रहेंगी और जैसे ही हम ends की तरफ जाएंगे चाहे ये वालो हो चाहे ये हो जहाँ पे mouth हो या जहाँ पे tail हो वो कैसी हो जाती है पतले हो जाते है तो ये क्या हुआ streamlined body हुई इनकी इतना clear है फिर इसके बाद में इनको आप scales बनाते थे ये ही scales actually में ऐसा नहीं कि हमें सुंदर बनाना रहता था डायगराम इसलिए हम बनाते थे actually इनकी body इसी तरह से बहुत सारी scales और plates के साथ covered होती है ठीक है fishes की body में बहुत सारी scales और plates देखने को मिलती है ये हुआ हमारा एक point फिर इसके बाद में obtain oxygen dissolved in water by using gills अब इनके पास gills भी होंगी और विसी बात है हम पढ़ते आ रहे हैं chord data के से की chordates के पास क्या होती है paired pharyngeal gills lids होते हैं तो fishes के पास respiration के लिए क्या होंगे gills होंगे इन gills के तुरू water अंदर आता है और water अपने साथ oxygen ले किया आता है तो fishes में या pices में respiration किस से होगा gills से होगा इनकी body काफी slimy भी होती है क्यों? क्योंकि इनके पास होती है mucous gland mucous gland mucous secrete करते हैं जिससे की इनकी body काफी slimy हो जाती है काफी shiny देखने को मिलती है फिर इसके बाद में body is streamlined cylindrical bodies होती है ants कैसे होते है tapering होते है इसी तरह की structure को हम क्या कहते है streamlined bodies फिर इसके बाद में इनके पास muscular tail भी होती है movement के लिए फिर they are cold blooded animals cold blooded यानि की इनके body का temperature external environment के साथ change होता जाएगा बाहर अगर ठंड हुई तो इनकी body का temperature भी कम हो जाएगा बाहर अगर गर्मी हुई तो इनकी body का temperature भी बढ़ जाएगा ये एक होता है survival technique जिसकी वज़ा से ये adverse aquatic conditions में भी survive कर जाती है फिर इसके बाद में heart होता है इनका two chambers heart सभी vertebrates में कैसा होता है ventrally positioned होता है ठीक है body में ventral side में present होगा plus जो Pisces है उनका heart किते chambers होंगे heart के? दो होंगे एक auricle और एक ventricle अगर नाम याद नहीं हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है अभी आप इतना समझ लिए इनके पास होता है heart जो की होता है ventrally position प्लस इसके पास दो chambered heart होते हैं याने की heart के पास दो chamber है एक auricle और एक ventricle ठीक है? फिर इसके बाद में अब इनके पास भी क्या होता है एक endoskeleton होगा ठीक है? endoskeleton होगा किसी ना किसी चीज से तो बनेगा किस किस से बन सकता है? cartilage से बन सकता है और bone से बन सकता है इसी वज़ा से Pisces को further दो categories में divide किया जा सकता है अगर आपको भी नाम यार ना हो रहा हो तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मैं आपको एक additional point दे देती हूँ कि वो fishes, वो Pisces जिनका endoskeleton cartilage से बनता है उसे हम कहते हैं chondrecties और जिनका bone से बनता है उन fishes को, उन Pisces को हम कहते हैं austrecties यानि कि chondrecties and austrecties ये दो further Pisces को दो categories में divide किया गया है on the basis of endoskeleton जोनकी body में present होता है अगर cartilage का बना है तो chondrecties और bones का बना है तो austrecties तो ऐसी Pisces या ऐसे Fishes जिनका endoskeleton बना होता है किस के साथ cartilage के साथ उसके example हैं sharks और scolidon जिसे हम कहते हैं dogfish और एक होती है torpedo ठीक है बाकि जित्ते भी आपको Pisces मिलेंगी उनका जो endoskeleton है वो किस से बना होता है bone से बना होता है यानि कि endoskeleton होगा bony endoskeleton present होता है दो चीजों से बना होता है या तो cartilage या bone से cartilage का अगर बना होगा तो ऐसी Fishes को हम कहते हैं chondrecties जिसमें कि sharks आती हैं और sharks आएंगी और torpedo आएगा right, scolidon आएगा और जिनका endoskeleton bone से बना होता है उन्हें हम कहते हैं ostrich thies और उसमें कौन कोन आएंगी बाकी सारी fishes आएंगी tuna आजाएंगी stingray वगेरा ये सब आजाती है इतना clear है फिर इसके बाद में इनके पास होते है paired fins अब भी fishes को fins की तो बहुत requirement होती है fins की जो उनके जो function होता है वो depend करता है उनकी position पे कहाँ पे fins present है तो उनका function भी उस हिसाब से होगा लेकिन majorly fishes की fins होते है उनका function होता है fish को help करना swimming में ठीक है क्योंकि fish को रहना है पानी में तो उसको swim तो करना ही पड़ेगा तो जैसे आप की देख रहे हैं एक diagram इसमें हम बता रहे है different types of fins in fishes यहाँ पे आपको देखेगा आगे की तरफ एक है pectoral fin फिर आपको यहाँ देखेगा pelvic fin यह वाला जो है यह है pectoral यह कौन सा है pelvic यह क्या है dorsal body के dorsal side में present है इसलिए इसका नाम रख दिया dorsal fin फिर यह आ गया anal fin alal fin क्यों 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 यह anus के प्रास present है इसलिए इसका नाम रख दिया anal fin फिर इसके बार में इसको हमने छोटा सा fin है यह हुआ adipose fin फिर यह हुआ caudal fin caudal fin क्यों बोल रहे है क्योंकि यह tail के प्रास present है इतना clear है fishes में अलग-अलग type के fins होते है pectoral, pelvic, dorsal, anal, adipose, caudal fin इनकी जो function से वो depend करता है इनकी position पे कहां यह placed है fishes की body में उस इसाब से इनका function भी change हो जाता है लेकिन एक common function होता है इन सभी fins का वो है swimming क्योंकि fish को swim करने की बहुत जरुवत होती है पानी में इसलिए यह सब की सब major function इनका क्या होता है swimming करना लेकिन कुछ fish ऐसी भी होती है जिनमें यह fins जो होते हैं वो walking का काम करते हैं चलने में help करेंगे जैसे की हमारी mud skipper आप यह एक GIF देख रहा है वीडियो देख रहा है जहां पे यह दो fish इस वाली fish पे आप focus कर सकते हैं यह चल रही है mud में और इसकी walking में कौन help कर रहा है यही fins help कर रहा है तो major इनका सभी fins का का काम क्या होता है swimming perform करना लेकिन जैसे की हमारी muds के पर है इसमें fins क्या कर रहा है उसकी walking में help कर रहा है उसके चलने में help कर रहा है इतना clear है आपको फिर इसके बाद में देखो अलग-अलग fishes की अलग-अलग speed भी हो सकती है ठीक है जैसे की हमारी tuna जो होती है वो एक घंटे में 70 km तक जो हना cover कर सकती है और वही हम अपने horse sea horse की बात करें तो वो उसको एक घंटा लग जाता है सिफ 5 feet travel करने के लिए तो अलग-अलग fish होती है उनकी अलग-अलग speed भी होती है ठीक है अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया एक बार हम जल्दी से इसको summarize करते है यह actual fishes होती है ठीक है aquatic होती है सिर्फ पानी में ही मिलेंगी और marine water में भी मिल सकती है और fresh water में भी मिल सकती है फिर इसके बाद में इनकी body कैसी होती है cylindrical होती है लेकिन tapering ends होते है तो ऐसी body जो की cylindrical हुई और tapering ends होई उसको हम कहते है streamlined bodies ठीक है एक basic diagram जो हम बच्पन में बनाते थे fishes का वो कैसा बनता था इस तरह का बनता था है ना streamlined bodies होती थी यह हम tail बनाते थे यह fins बनाते थे और हम क्या बनाते थे scales भी बनाते थे तो of course इनकी body जो है further बहुत सारी scales के साथ covered होंगी फिर इसके बाद में streamlined bodies हो गई अब इनके पास respiration के लिए क्या होता है gills होता है gills के through water अंदर आएगा अपने साथ oxygen लेकर भी आएगा muscular tail होती है movement के लिए बहुत सारे fins होता है हमने इसके पहले diagram में देखा था अलग-अलग उनका functions होता है लेकिन एक major function होता है सभी fins का वो क्या है fishes को swimming में help करना एक हमने exception भी देखा था muds के पर जिसमें कि उसके fins हैं वो उसकी walking में help कर रहे थे फिर skeleton होता है endoskeleton cartilage का भी बना हो सकता है और bones का भी तो cartilage किस-किस में होता है sharks में होगा और torpedo में होगा scolidon में होगा बाकी जितनी भी fishes होती है उन सभी में endoskeleton कैसा होगा bony होगा, bone से बना होगा contact these और ostrich these इतना clear है फिर इसके बाद में इनमें heart भी present होता है two chambered heart, एक auricle और एक ventricle फिर ये होते हैं cold blooded याने की इनका body का temperature external environment के respect में change हो सकता है accordingly change होगा फिर इसके बाद में ये सभी points हम clear कर चुके हैं इसके अलावा इनकी body slimy होती है क्यों? क्योंकि mucus glands present होते हैं और ये सभी कैसी होती है ove paris होती है याने की eggs ले करती है इसका भी एक exception है shark shark सीधे जो है young ones produce करती है eggs produce नहीं करेगी और बाकी जित्ते भी होंगे वो सब eggs produce करते हैं इसलिए वो क्या हो गए? ove paris shark's exception है वो होते हैं vv paris इतना clear है अब कुछ अच्छे-च्छे diagram देखते हैं जैसे कि ये ये है एक mandarin fish ठीक है जो कि अपनी beauty के लिए बहुत जानी जाती है और विससी बात है poisonous है हम इसे खा नहीं सकते तो ये हुई mandarin fish इसको आप देखे कितनी सुन्दर है colorful है बहुत सारे colors इसमें देखने को मिलते हैं तो ये अपनी beauty के लिए जानी जाती है फिर इसके बाद में एक होती है angler fish angler fish भी बहुत जादा poisonous होती है फिर आती है lion fish lion fish के बाद आती है exocytus exocytus को हम flying fish भी कहते हैं क्यों कहते हैं? क्योंकि ये कुछ distance तक fly कर सकती है अपने infants के थुरू ये कुछ distance तक fly भी कर सकती है इसलिए इनको हम क्या कहते है exocytus कहते है इसके बाद में और example देखते हैं ये हमने बोला scoliodon scoliodon जिसके हमने बोला था dog fish ठीक है? और इसमें कौन सा cartilage होता है? किसका बना होता है? जल्दी बताइए ये तो हो गया बोनी के तो बहुत सारे examples हमने देखे थे हमने सिर्फ तीनी देखे थे torpedos, scoliodon and shark उनमें skeleton किसका बना होता है? endoskeleton cartilage का बना होता है इतना clear है ये होती है pristis pristis को हम sawfish भी कहते हैं क्यों? क्योंकि इसका mouth जा है वो एक saw की तरह होता है फिर इसके बाद में रोहू इसे हम खाते भी है as a coastal food फिर यह होता है seahorse seahorse के बारे में एक खास्यत ये है कि एक तो ये parental care show करता है यानि कि जो male seahorse होता है वो अपने young ones को इनके पास होता है एक brood pouch तो उसमें रखता है unlike other fishes जिसमें की other animals जिसमें की females अपने young ones को carry करती है लेकिन जो seahorse है male seahorse अपने young ones को carry करेगा अपने brood pouch में इतना clear है फिर इसके बाद में और एक और खास्यत है seahorse के बारे में कि ये vertically swim करता है बागी सारे fishes horizontally move करती है लेकिन seahorse vertically move करता है फिर इसके बाद में ये है stingray stingray जो होती है ये बहुत ही poisonous होती है torpedo torpedo जो है वो electric shock produce करती है जिसकी help से predators इन से दूर भागते है तो ये भी एक survival technique हो गई stingray ने क्या किया poisonous sting होता है इसका और torpedo ने electric shock produce करती है ये है एक survival method जिससे की अपने predator से बच जाती है फिर इसके बाद में अब एक बार हम quick recap कर लेते हैं सब ये points हमने एक साथ देख लिये हैं ये जो हमारी class है Pisces ये होती है original fishes इन में ये सब ही aquatic होती है कुछ marine होती है कुछ fresh water होती है इनकी body streamlined होती है scale से covered होती है slimy होती है क्यों क्योंकि mucle gland present है heart present है two chamber heart जिसमें की एक होता है auricle एक होता है ventricle फिर इसके बाद में endoskeleton है cartilageiness, bony cold blooded animals होती है इनके body count temperature surrounding environment के साथ change होता जाता है बहुत सारे fins इन में present होते हैं depend करता है कहां present है उस case आपका function होता है right इसके अलावा यह oviparous होती है oviparous यानि की eggs ले करेंगी exception है shark जिसमें की वो सीधे young ones जो है produce करती है यह सब point आपको clear है तो इसी के साथ हमारी जो class है Pisces वो हमने इस video में cover करी है next video में हम एक और class पढ़ेंगे vertibreta की complete course के लिए magnet brains plus में जरूर अपग्रेड करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrains.com पर thank you for watching Hello everyone आज हम इस video में पढ़ने वाले हैं subphylum vertibreta की third class जो की है amphibia जैसा कि आपको पता है हम पढ़ रहे थे subphylum vertibreta की अलाग अलाग classes जिसमें अभी तक हम पढ़ चुके हैं cyclostomates और Pisces आज हम बात करेंगे third class के बारे में जो की है amphibia So welcome to magnet brains मैं हुवे बूती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic amphibia के साथ सबसे पहले तो जैसी आपके पास ये term आया amphibia आपको कुछ और भी amphibia याद आया जो हमने पहले भी पढ़ चुका है या एक हिंट देती हूँ हमने plants में भी पढ़ा हुआ है तो plants के amphibians कौन कैलाते हैं bryophytes कैलाते हैं और अगर आपको याद हो तो हमने पढ़ा था कि वो bryophytes क्यों कैला रहे थे क्योंकि वो land और water दोनों में सर्वाइव करते हैं similarly animal kingdom में जब हम बात करते हैं amphibia की तो यहाँ पे भी वो animals आते हैं जो कि dual life सर्वाइव करते हैं याने कि वो land और water दोनों में रहते हैं so yes amphibians ऐसे animals होते हैं जो कि land और water दोनों में रहेंगे land पे तो ठीक है रह रहे हैं लेकिन अगर land पर आ ही गए हैं terrestrial बनी गए हैं तो फिर वापस पानी में जाने की जरुबत क्यों पड़ती है actually इनको eggs ले करने के लिए पानी में जाना पड़ता है यह अपने अंडे water में ही जो है ले करते हैं actually इनके अंडों को खत्रा रहता है, danger रहता है कि वो जब अगर land पे आएंगे तो sunlight के कारण और heat के कारण कहीं इनके eggs जो हैं वो सूख ना जाएं damage ना हो जाएं इसी वज़ा से यह एक डर के कारण अपने अंडे जो हैं जो eggs हैं वो पानी में ले करते हैं इसी लिए अपनी life के लिए survive करने के लिए इनको पानी में जाना पड़ता है aquatic life भी जीनी पड़ती है terrestrial life के साथ-साथ वैसे तो यह land पे comfortable थे आ चुके थे लेकिन reproduction के लिए eggs रे करने के लिए इनको पानी में जाना पड़ता है तो यहाँ पे दो life के जी रहे हैं पानी में भी जाते हैं और land में भी रहते हैं इसी वज़े से इन्हें हम कहते हैं amphibia ठीक है plant kingdom के amphibians कौन थे bryophytes और animal kingdom के amphibians कौन है amphibia ठीक है फिर इसके बाद में अब हम देखते हैं यह they live on land and lay eggs in water यह point हम clear कर चुके हैं ठीक है फिर इसके बाद में does lead two lives and called amphibians दो life यह जीते हैं इसलिए इनको हम amphibians कहते हैं और क्या-क्या इनके features होते हैं इनकी जो skin है वो काफी होती है smooth, rough rough भी हो सकती है moist हो सकती है और slimy होती है क्यों होती है moist और slimy क्योंकि इनके पास होती है mucous gland ठीक है mucous gland mucous secrete करते हैं जिसकी वज़े से इनकी body काफी moist गीली और slimy रहती है इसी वज़े से जब यह land पे रहते हैं तो इनके उपर sunlight या heat का impact नहीं पड़ता है ठीक है heat इनकी body को damage नहीं कर पाती क्यों क्योंकि mucous gland हमेशा mucous secrete करती रहती है जिसकी वज़े से इनकी skin moist रहती है इनकी skin dry नहीं हो पाती इसके अलावा इनकी body इनकी skin smooth भी हो सकती है और rough भी हो सकती है फिर scales are absent mucous gland is present यह हमने देख लिया mucous gland present होती है हम बात कर रहे थे जब Pisces की तो उसमें हमने देखा था कि बहुत सारी scales present होती है fishes की body पे लेकिन ऐसी कोई भी scales amphibians के उपर नहीं होती तो इनकी body कैसी होगी scale less होगी इतना clear है फिर body is divided into head and trunk body केवल head में और trunk में divided होती है neck नहीं होती है फिर इसके बाद में respiration होगा gills के दुरू भी और lungs के दुरू भी देखो जब इनको पानी में जाना रहेगा तो यह gills के दुरू respiration कर लेंगे और जब यह land पे रहेंगे तो lungs के दुरू respiration कर लेंगे याने कि gills और lungs दोनों के help से यह respiration परफॉर्म करते हैं फिर cold blooded animals होते हैं याने कि इनका body temperature भी अपने external environment के according change हो सकता है फिर इसके बाद में अब यहाँ पे हमने बोला कि यह 3 chambered heart होता है इनके पास कौन कौन से दो auricle और एक ventricle फिर इसके बाद में यह egg ले करते हैं याने कि यह कौन हो जाएंगे ove paris हो जाएंगे इतनी चीज़े clear है आपको अब करते हैं आगे की बात आगे हमने बोला कि external ear absent है देखो ear तीन पार्ट में divided होता है internal, middle and external लेकिन इनके पास internal, middle तो है लेकिन external ear नहीं है ear पिनना इनके पास present नहीं होते हैं इनके पास क्या होती है tympanum होती है जो की skin surface पे ही लाय करेगी इतना clear है इनके पास कोई पिनना नहीं होगा इनके पास होगी internal ear और middle ear लेकिन external ear absent होगा पिनना इनके पास नहीं होंगे इनके पास क्या होगी? टिमपैनन जिसे हम ear drum भी कहते हैं जो कि skin की surface पे present होगी फिर two pairs of pentadectile limbs present अब ये pentadectile क्या है? देखो, limbs इनके पास present होते हैं limbs में हम बोलते हैं एक frog है frog में हमने बोला कि ये एक इनका limb हो गया ये दूसरा हो गया उस direction में आप जाओगे तो वहाँ पे भी याने कि इनके पास paired limbs होते हैं limbs pair में present होते हैं ये हो गया four limb जो body के आगे की तरफ present है और ये हो गया hind limb जो कि body की पीछे की तरफ present है तो two pairs of limbs इनके पास होते हैं अब ये limbs कैसे होते हैं तो ये होते हैं penta ductile penta ductile ये जैसे हमारे हाथ के पास क्या होती है fingers होती है palm के बाद fingers होती है और toes भी होते हैं उसी तरह से amphibians के पास भी जो limbs हैं उसमें 5 toes होँगे या फिर fingers होँगी कुछ इस तरह से ये हो गई एक यह हो गई दो, यह हो गई तीन, यह चार और यह पांच और यह वैब-like structure याने कि इनके जो हाथ है वो कुछ इस तरह से दिखते हैं ठीक है? याने कि एक वैब-like structure बनाती है इनकी सभी digits जो है इनके हाथ की या पैर की मिलके digits जो है वो एक वैब-like structure बनाती है याने की इनके limbs कैसे हुए सबसे पहले हमने देखा Penta-Ductile याने की 5 digits होंगी 5 fingers होंगी हर एक limb में और वो एक web-like structure कुछ इस तरह का बनाएंगी सभी digits मिलके इतना clear है फिर limbs कुछ-कुछ cases में absent भी होंगे limbless body होगी अब देखो हमारी NCRT ने कुछ example दिये है यह है rana tigrina common frog हमारे घर के आसपास हर कहीं मिलता है अराम से मिलेगा फिर यह है hyla जिसे हम कहते हैं tree frog जो की घर के बाहर garden वगेरा में यह trees के उपर मिलता है इसके अलावा दो और example दिये हैं NCRT ने एक है हमारे पास toad और एक है हमारे पास salamander यह lizard जैसा दिख रहा होगा लेकिन यह है एक amphibian तो अभी तक हमने जो जो पढ़ा है उसको हम जल्दी से summarize करते हैं सबसे पहले हमने बोला कि यह है class vertebrata amphibia हमने देखा था कि जब हम plant kingdom पढ़ रहे थे उसको हमने plant kingdom के amphibians किसको बोला था bryophytes को बोला था क्यों क्योंकि dual life survive करते हैं उसी तरह से animal kingdom में भी हम बोलते हैं कि amphibians होते हैं जिसको हम वो animals जो कि dual life survive करते हैं क्यों क्योंकि वो रहते तो है land पे terrestrial होते हैं लेकिन अपने eggs ले करने के लिए उनको पानी में जाना पड़ता है क्योंकि उनको खतरा होता है कि कहीं उनके eggs land पे रहके sunlight heat की वज़े से कहीं सूक ना जाए कहीं damage ना हो जाए इसलिए उनको पानी में उतरना पड़ता है eggs ले करने के लिए basically reproduction के लिए वो water पे dependent है इसलिए terrestrial life की साथ साथ aquatic life भी survive करते हैं इसलिए उनका नाम पड़ा है amphibians फिर इसके बाद में इनकी जो body है वो काफी smooth हो सकती है rough भी हो सकती है लेकिन moist और slimy तो होगी क्यों क्योंकि उनके पास है mucous gland ये mucous gland mucous secrete करता है जिसकी health से ये जब terrestrial life में रहते हैं तो इनको heat या sunlight से इनकी body damage नहीं हो पाती फिर scales absent होगी इनकी body पे कोई scales present नहीं होती है body divided होती है सिर्फ head में और trunk में ये दिख रहा है आपको head और ये पूरा दिख रहा है आपको trunk neck नहीं होगा इनके पास फिर respiration हो सकता है gills के तुरू और lungs के तुरू जब aquatic life में जाएंगे तो gills के तुरू respiration कर लेंगे जब terrestrial life रहेंगे तो फिर lungs के तुरू कर लेंगे फिर इसके बाद में cold blooded animals होते हैं याने कि इनका body temperature external environment के साथ change होगा survival trick है ये फिर three chambered heart है याने कि दो auricle और एक ventricle ventral position में होता है heart फिर ये oviparous होता है याने कि eggs ले करते हैं आगे की बाद external ear absent है internal present है middle present है लेकिन हमारा जो पिनना होता है ear पिनना ये absent होता है इसकी जगा इनके पास होता है ear turn जिसे हम timpanum भी कहते हैं ये कहां present होगा skin surface पे ही लाय करेगा फिर two pairs of pentadactile limbs five digits limbs present इनके पास paired limbs होंगे four limb and hind limb जो four limb है high limb है दोनों में pentadactile limbs होता है याने कि उनके पास five digits होती है कुछ इस तरह की एक, दो, तीन, चार, पांच और ये सभी digits मिल करके एक web like structure बना देती है फिर इसके बाद में कुछ-कुछ cases में limbs absent भी हो सकते हैं याने कि वो limb less bodies होंगी अब हमने, हमारी NCRT ने चार इसके examples mention किये हैं हमने देख लिए कि original ही वो कैसे दिखते हैं यह है highla tree frog और यह trees पे मिलेगा यह है rana tigrina जो कि हमारे घरों में भी बारिश के टाइम पर, rainy season के टाइम पर easily देखने को मिलता है salamander हो गया और यह हो गया toad तो इस वीडियो में हमने class amphibia को पूरा cover किया क्या-क्या इनके characteristics होते हैं, क्या examples लिए हैं हमारी NCRT ने, वो सब हमने cover किया अब हम next वीडियो में एक और subphylum vertebrata की class पढ़ेंगे complete course के लिए MagnetBrainz Plus में जरूर upgrade करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbrinz.com पर Thank you for watching Hello everyone, आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं subphylum vertebrata की एक और class जो की है reptilia जैसा कि आपको पता है previous वीडियो में हमने class amphibia पढ़ा था कौन-कौन से animals उसके अंदर आते हैं, कौन-कौन से उनमें characteristics होती हैं इन में कौन सेट new type के animals आते हैं So welcome to magnetbrinz, मैं हूँ विबूति खारे तो चलिए, स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic class reptilia से देखो, सबसे बहले तो आप इनको देदो बधाई क्यूं? क्योंकि यह थे first terrestrial vertebrates यानि कि यह अभी तक आपने amphibians को देखा था कि वो terrestrial भी थे, land भी रहते थे और वो पानी में भी जाते थे क्यों? अपने eggs ले करने के लिए उनको खत्रा रहता था कि कहीं उनके eggs बहुत जादा land पे जो heat होती है उससे सूख ना जाएं इस वज़े से वो पानी में भी उनको जाने की ज़रूरत होती थी ताकि वो अपने eggs ले कर सके बिसीकली reproduction के लिए वो water पे dependent होते थे लेकिन जब हम बात करेंगे class reptilia की तो reptilia completely जो है ना land पे आ गय थे as such उनको पानी में जाने की ज़रूरत नहीं थी तो ये थे first terrestrial vertebrates अब आप बोलोगे कि मैं amphibians को डर था कि कहीं उनके eggs सूख न जाए तो क्या reptilians को डर नहीं होता कि उनके eggs ना सूखे actually नहीं होता क्यों? क्योंकि reptilians होते हैं बहुत smart वो egg के साथ उसके उपर एक covering भी produce करते हैं वो covering क्या होती है? एक hard shell जैसे कि ये है एक egg और इसके उपर वो secrete करते हैं एक और covering जिसे हम कहते हैं hard shell ये hard shell क्या करता है? ये उनके eggs को सूखने से prevent करता है इसलिए उन्हें पानी में जाने के अब जरुवत नहीं पड़ती terrestrial होकर के वो अपने life की जितनी भी phases है वो वहाँ पे survive कर सकते हैं इतना clear है? अब जब वो land पे आएंगे तो obviously बात है हमारी तरह दो पैरों पे चलके नहीं आएंगे वो crawl करके आएंगे इसलिए इनका नाम पड़ा है reptilia क्यों? क्योंकि rept का मकलब होता है to crawl तो ये होते हैं creeping and crawling type के vertebrates इसलिए इनका नाम पड़ गया reptilia इतना clear है? फिर इसके बाद में अब जब ये land पे आएंगे तो इनको abrasion से क्योंकि land काफी rough होती है तो किसी भी तरह के abrasion से plus land पे जो heat होती है sunlight की वज़े से उससे भी खुद को protect करना है तो obvious सी बात है इनकी body के पास कुछ ऐसे structure होंगे जो इनको abrasion से और बहुत ज़ादा heat से इनकी body को protect करें तो क्या होगा? इनके पास होती है epidermal scales ये रही इनके पास skin पे epidermal scales इसको भी आप कर सकते हो star mark क्यों? क्योंकि यही epidermal scales इनको abrasion और heat से बचाती है हमने बात करी थी Pisces की, Pisces में हमने देखा था कि उनकी body पे भी scales होती है जैसे कि जब हम basic एक figure बनाते हैं fish का, ठीक है? तो हम कुछ इस तरह की उनके उपर scales बनाते हैं इसी से मिलती जुलती reptilians के पास भी scale होती है, epidermal scales होती है skin पे जो कि abrasion और heat से बचाएगी उनको इतना clear है, अब हम बात करते हैं कुछ और characteristics की जैसे कि इनकी body divided होती है head, neck, trunk and tail में amphibians की body सिर्फ दो parts में divided थी, head और trunk लेकिन जब हम बात करेंगे reptilians की तो इनके पास head भी होगा, neck भी होगा, trunk भी होगी और tail भी होगी फिर body covered by dry waterproof skin, इनके जो skin होती है वो काफी dry होती है और waterproof भी होगी फिर हमने बोला limbs are tetrapod and pentadactile with claws याने की इनके पास होंगे tetrapodas होते हैं, याने की इनके पास 4 pair होते हैं लिजर्ड देखी है, सबने, right, लिजर्ड कैसी होती है, इस तरह का उसका कुछ body होती है और ये होती है tail और इसके पास आ जाते हैं 2 pair दो pairs होते हैं limbs के, याने की ये हुई tetrapodas और फिर हमने बोला कि ये होते हैं Penta Dectile यानि कि हर एक लिम के पास होंगी 5 digits इसके साथ ही साथ एक और चीज क्या आ गई? Claws भी आ गई Claws एक तरह के structure होते हैं Nails like structure होते हैं जो कि digits के बाहर जाते हैं तो Tetrapodas हुए यानि कि इनके पास होई 4 limbs हर एक लिम में होते हैं 5 digits और उन digits से भी निकले होते हैं कुछ Claws जैसे कि इस तरह का structure अगर हम देखें ये और ये हुए 5 digits और इन digits के पास इस तरह के Claws निकले होते हैं तो ये हुए digits और ये हुए Claws और ये जिस से जोड़े होंगे body से उन्हें हम कहते हैं limbs तो tetrapodus होंगे, pentadactyl digits होंगी with claws नेक्स्ट पॉइंट क्या है इनके पास tympanum काफी छोटा होता है हमने amphibians में पढ़ा था कि उनके पास middle ear होगा, internal ear होगा लेकिन external ear की जब बारी आगी पिनना वगेरा नहीं होगा एक skin fold उनकी skin पे present होता है उसी को हम कहते हैं tympanum tympanum को हम ear drum भी कहते हैं इनके पास, reptilians के पास tympanum काफी छोटा होता है एक और चीज है, यह जो limbs है यह कुछ reptilians में absent भी होते हैं जैसे कि snakes, snakes भी reptilians होते हैं लेकिन उनके पास limbs तो होते ही नहीं है प्लस कुछ lizards भी होती है यहाँ जो अभी हमने structure देगा था वो थी एक basic wall lizard ठीक है लेकिन कुछ lizards ऐसी भी होती जिनके पास limbs नहीं होते हैं वो limbless होते हैं और obviously snakes तो होते ही हैं limbless आगे की बात, teeth are present except tortoise and turtles tortoise और turtles होते हैं जिनके पास teeth नहीं होंगे तो land पे gills की तो अब जरुवत हैं नहीं तो किस से करेंगे? lungless से करेंगे amphibians में भी हमने देखा था कि respiration gills और lungs दोनों से होता है जब वो पानी के अंदर जाएंगे तो respiration करेंगे gills से और जब वो land पे आएंगे तो वो करेंगे lung से तो reptilians जो कि terrestrial vertebrates हैं वो respiration करते हैं किस से? lungs से ठीक है फिर इसके बाद में gills absent होंगे क्योंकि पानी में अब जाना ही नहीं है heart हो जाएगा यहाँ पे three chambered याने कि दो auricles हो जाएंगे और दो ventricles हो जाएंगे अब हम करते हैं कुछ आगे की बाद आगे हम देखते हैं कि crocodiles, देखो heart usually three chambered ही होता है दो auricles और एक ventricles लेकिन यहाँ पे reptilians में crocodiles भी आते हैं कौन आएंगे? crocodiles भी आएंगे crocodiles exception होते हैं क्योंकि इनके पास होता है four chambered heart दो auricles होंगे और दो ventricles होंगे बाकियों के पास auricles दो होते हैं ventricles देख एक ही होता है फिर most reptiles are most reptiles are oviparous याने कि वो करेंगे eggs ले यह हमने पहली भी देखा था कि जब वो egg ले करेंगे तो उसके उपर एक heart shell covering भी release करते हैं जिसकी वज़े से वो land पे सूखते नहीं है तो अविसी वात है वो कैसे होंगे oviparous होंगे next some are viviparous कुछ viviparous भी होते हैं याने कि वो सीधे young ones produce करते हैं lizards and snakes कुछ lizards और snakes सीधे young ones भी produce करते हैं next these are cold blooded यह हुई इनकी एक survival technique याने कि external environment के temperature change के साथ-साथ यह अपने body temperature को भी change करते हैं इसी वज़े से यह drastic climatic conditions में भी survive कर जाते हैं फिर हमने बोला कि यह होते हैं terrestrial और कुछ ऐसे भी होते हैं जो कि पानी में भी जाते हैं जैसे कि देखा जाये तो land पे इनकी सारे काम हो रहे हैं लेकिन क्योंकि वो evolve हुए हैं amphibian से तो हो सकता है कि पानी में जाने की उनकी कुछ एक दो मजबूरी हो लेकिन आप यह नहीं कहेंगे कि वो पूरी तरह से aquatic हैं हैं वो terrestrial ही लेकिन कभी-कभी वो पानी में भी चले जाएंगे जैसे कि आप crocodile को देखते हो crocodile पानी में भी रहेगा और land पे भी रहेगा land पे भी वो अपनी life जी सकता है लेकिन कुछ चीजों की वज़े से वो वापस पानी में जाता है तो terrestrial भी हो सकते हैं और aquatic भी हो सकते हैं अब हमने सभी characteristics पढ़ लिए हैं ज़र आप बेखते हैं कि NCRT ने कौन-कौन से examples mention कर रहे हैं इस class reptilia के अंदर सबसे पहले grevellis फिर आएगा house wall lizard house wall lizard सबने देखी है chameleon chameleon जिसको हम हिंदी में girgate भी कहते हैं इसकी tail कैसी होती है? prehensile होती है कुछ इस तरह की होती है और यह अपनी tail की help से ही पेडों पे लटका रहता है फिर इसके बाद में crocodiles यह भी हमने देखा है turtle, kilonia जिसे हम कहते हैं और इसके अलावा snakes and cobra and python यह दोनों भी snakes हैं यह है cobra और यह है python इतना clear है तो हमारी NCIT ने बहुत सारे examples class reptilia के अंदर mention करे हैं हमने उनके original photos देख लिए कि वो actually दिखते कैसे हैं बाकी जब आप अपनी NCIT जब आप देखेंगे तो आप relate कर पाएंगे इतना clear है अब जल्दी से हम एक quick revision कर लेते हैं हमने भी तक क्या क्या पढ़ लिया reptilia हमने पढ़ा जो reptilia class होती है वो first terrestrial vertebrates होते हैं अब वो land पर आ गए हैं सच पानी में जाने के उनको ज़रूरत नहीं है अब मैंने बोला कि वो land पर आ गए हैं याने कि उनके eggs को खत्रा नहीं है सूखने से क्यों नहीं है क्योंकि ये animals बहुत smart होते हैं ये अपने eggs के साथ साथ उसके उपर एक hard shell covering भी secrete करते हैं जिसकी वज़े से जब ये land पर अपने eggs ले करेंगे तो land पर जो heat होती है उसके कारण उनके अंडे सूखेंगे नहीं ठीक है अब जब वो land पर आ रहे हैं और विससी बात है crawl करके आएंगे crawling, rept का मतलब होता है to crawl क्योंकि ये crawling and creeping type vertebrates है इसलिए इनका नाम रखा गया था reptilia इस class का फिर इसके बाद में हमने बोला कि अब जब ये land पर आ रहे हैं तो इनको डर होगा abrasion का ठीक है और heat का तो इनके पास होती है epidermal scales, इनकी skin पे होंगी epidermal scales जो की further जो की further इनकी body को abrasion से और abrasion से और heat से protect करेंगी, right फिर इसके बाद में अब इसके बाद में हम देखते हैं कि ये होती है tetrapodus याने कि इनके पास होते हैं चार limbs, limbs के बाहर आएंगे उनके पास digits, 5 digits हर एक limb के पास होती है 5 digits और इन digits से भी निकले होते हैं claws इसके बाद में timpanem इनके पास काफी छोटा रहेगा, teeth present होते हैं, except tortoise और turtles, इनमें नहीं होंगे restoration क्योंकि ये आ गए है land पे, तो इनको gills की जरुवर नहीं है lung से कर लेंगे, तो gills हो गई absent, heart हम बोलते हैं कैसा होता है 3 chambered होता है, याने कि 2 oracles और एक ventricle होगा, except crocodile जिनके पास 4 chambered heart होता है 2 oracles और 2 ventricles होते हैं present इस section में हमने सभी चीज़, हाँ waterproof होंगी इसके आगे की हमने बात क्या करी थी आगे हमने देखा था कि most reptiles कैसे होते हैं, ओवी पैरेस होते हैं याने कि eggs ले करेंगे, कुछ वी वी पैरेस भी होंगे examples थे हिनके lizards and snakes फिर होंगे ये cold blooded animals याने कि इनका body temperature external environment के accordingly change होगा क्योंकि ये है इनका एक survival technique next ये terrestrial भी होंगे और aquatic भी होंगे हमारी NCRT ने जो जो examples मेंशन करें हैं उनको भी हमने देख लिया है तो इस वीडियो में हमने cover किया class reptilia ये थे first terrestrial vertebrates ये amphibians से ही evolve होकर के आये थे, land पर इतना clear है तो इस वीडियो के लिए इतना ही next वीडियो में हम एक और class के बारे में पढ़ेंगे subphylum vertebrates की complete course के लिए Magnet Brins Plus में ज़रूर upgrade करें और इस topic के notes आपको available हैं हमारी official website पर magnetbrins.com पर Thank you for watching Hello everyone आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं subphylum vertebrates की एक और class जिसका नाम है class Aves previous वीडियो में हमने बात करी थी class reptilia के बारे में और देखा था कि किस तरह से amphibians evolve हो करके अपनी aquatic life से बाहर निकरके land पे पहुँचे यानि कि वो first terrestrial vertebrates बने reptilians के form में इस वीडियो में हम बात करते हैं एक और नई class की जिसमें होंगी Aves अब Aves क्या होती हैं उनमें क्या special features होते हैं यह सब आज इस वीडियो में हम cover करेंगे So welcome to magnet brains मैं हुँ वी बुती खरे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अमारा topic class Aves के साथ तो देखो सबसे पहले तो vertebrates ने पानी और land को rule करने के बाद हवा में भी उड़ना स्टार्ट कर दिया मैंने क्या बताया vertebrates ने oceans को और land को तो rule किया ही किया इसके बाद में अब वो पहुँच गए हवा में यानि की वो उड़ने भी लगे तो ऐसे vertebrates जो की उड़ते हैं हवा में वो आते हैं class Aves की category में तो सबसे पहले जो Aves हैं उनमें size जो है वो small hummingbird, size बहुत वेरी करता है एक small hummingbird से लेकर के longest ostrich जो होती है एक type की bird वहां तक इसकी range फैली होती है एक छोटी hummingbird से लेकर के कई feet tall ostrich तक इतनी सारी जो size है वो उसकी range काफी बड़ी होती है फिर इसके बार में हमने बोला कि tetrapods vertebrates इनके पास भी 4 pair होते हैं लेकिन जो की इन्हें उड़ना है अब तो इनके 4 limbs जो होंगे body के आगे वाले limbs वो हो जाएंगे modify किसमे wings में क्योंकि Aves का काम है उड़ना इसलिए होंगे वैसे originally tetrapods ही थे क्योंकि obviously बात है reptiles से evolve होके आए है reptilians भी tetrapodas ही थे तो इनके पास भी 4 limbs होंगे लेकिन आगे वाले जो limbs होंगे 4 limbs वो modify हो जाते हैं किसमे wings में तो आप इसे कर लीजे star mark क्योंकि Aves में 4 limbs हो गया है modify किसमे wings में इसके साथ ही साथ इनकी body पूरी covered होती है feathers से अब ये feathers कैसे आए हैं जैसे कि हमने reptilians में देखा था कि वो terrestrial vertebrates थे land में abrasion और heat से बचने के लिए उनकी skin के पास ही बहुत सारी scales अब ये जो Aves हैं ये भी reptilians से ही evolve होई है तो reptilians के पास जो scales होती थी वो modify हो गएं किसमें इनके feathers में तो इनकी body में जो आप देखते हो कि पूरी body चिडियों की covered होती है feathers से वो actually क्या है ये feathers है modified scales ठीक है लेकिन ऐसा नहीं कि completely इनकी body से scales रहा गाया भी हो गई वो disappear हो गई हो जब आप इनकी hind limbs देखोगे तो आपको scales देखने को मिलेंगी ठीक है यानि की scales कहां present होती है hind limbs पे यहां हम बोते हैं की feet पे बाकी पूरी body में scales modify हो जाती है feathers से ये चितने भी feathers है इनकी पूरी body को cover करते है as a blanket और temperature maintain करते है इनकी body का क्यों कर रहेंगे temperature maintain वो अभी हम next point में देखेंगे अब इसके बाद में हम बोते हैं की इनके पास होती है cutaneous gland इसके अलावा hind limbs bear four claw digits adopted for walking, perching और swimming इनके पास four limbs तो modify हो गए wings में बचे कौन? hind limbs तो hind limbs कैसे होते हैं? इनकी hind limbs होते हैं four claws वाले digits होंगी और इसके बाद में याने की चार digits होंगी और चारों digits के पास क्या होंगे? clause होंगे और ये clause किस चीज़ के लिए adapted होते हैं? walking के लिए, perching या फिर swimming के लिए फिर हमने बोला कि narrow jaws form a beak जैसे कि हमें पता है चिडियों में क्या present होता है beak present होती है, कुछ इस तरीके की ये beak कहां से बहिनी है? ये beak बनती है ये beak बनती है उनके jaws से तो इनके jaws मिलके क्या बनाएंगे? beak बनाएंगे फिर इसके बार में इनमें teeth absent होंगे bones of endoskeleton are light and spongy देखो, age का काम है उड़ना अब जितना उनको उड़ना है उनकी body उतनी light होनी चाहिए जितनी जादा भारी body रहेगी जितना weight रहेगा body का उड़ने में उनको काफी दिक्कत होगी इसी वज़े से जो ostrich bird होती है वो कहने को तो एक bird है क्योंकि सारे characteristics वो waves के ही show करती है लेकिन वो ओड़ नहीं पाती क्योंकि body इतनी बड़ी होती है लंबी होती है heavy होती है कि वो ओड़ नहीं पाते तो बाकी चिडियों का क्या बाकी birds का क्या जो कि ओड़ पाते है actually उनकी bones जो है वो होती है pneumatic bones अगर नाम यह ना हो रहा हो और spongy होई याने कि वो होती है pneumatic bones क्योंकि उनको उड़ना है उनको अपना body weight कम करना है body weight कम कैसे करेंगे तो उनने सोचा चलो ठीक है जो हमारे पास bones है क्यों ना उसको ही हम spongy बना दे तो इससे क्या होगा body weight कम हो जाएगा और हम असानी से ओड़ पाएंगे तो birds की क्या होती है pneumatic bones होती है next इतने points आपको clear है अब हम बात करते हैं आगे की आगे हम चलते है breathing होती है lungs के दुरू क्यों हो रही है breathing lungs के दुरू obviously बात है terrestrial है ये terrestrial नहीं पानी से भार निकल के आ गए है तो obviously बात है पानी में नहीं तो gills की जरवत भी नहीं है तो respiration कैसे होगा lung से होगा क्योंकि हमने reptiles में भी देखा था कि reptiles में भी respiration कैसे हो रहा था lung से हो रहा था और reptiles से ही ये evolve होई है तो इनके पास भी lungs होगी और respiration lungs से ही होगा next point ये होती है warm blooded animals अब ये warm blooded मतलब क्या होता है अभी तक हम cold blooded पड़ रहे थे जैसे हमने देखा था कि animal की body का temperature external environment temperature के accordingly change होता जाता है लेकिन अब होगा कुछ उल्टा ये होती है warm blooded animals मतलब इनके body का temperature external environment के temperature से के according change नहीं होगा constant रहेगा और इस constant body temperature को maintain करने में कौन help करता है feathers ठीक है इसी लिए तो scales modify हुई है feathers में wings का काम होता है birds को help करना उड़ने में flying में और उनकी पूरी body जो छोटे छोटे feathers से cover होती है उनका काम क्या होता है body का एक constant temperature maintain करना क्यों क्योंकि ये है एक warm blooded animal इनका body temperature external environment temperature के according change नहीं होगा तो अगर change नहीं होगा तो ये drastic conditions में कैसे survive करेंगे क्योंकि अब survival technique तो खतम हो गई इनके पास तो क्या होगा एक नई technique आई कुछ modifications हुए इनकी body में आ गए feathers feathers कहां से आए scales से modify हुए कौन ये थे feathers जो कि कहां से आए है cover कर लिया और एक body का constant temperature maintain किया तो एक नई survival technique आ गई है इनके पास इनके पास होते हैं ये होते हैं tetrapodus vertebrates ये हमने पहली भी देखा था इनके पास होते हैं देखो दो limbs, चार limbs होते हैं लेकिन जो four limbs होते हैं वो modify हो जाते हैं कि इसमें wings में ठीक है जोगी help करेगा उनको flying में next इनके पास होता है four chambered heart आप देखो क्या है इनका काम है उड़ना उड़ने के लिए चाहिए बहुत सारी energy और बहुत सारा oxygen तो heart को further मतलब heart modify होता जा रहा है हमने start किया था two chambered hearts के साथ और देखते जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए further evolve होती गई new new classes हमने पड़ी और देखा कि किस तरह से two chambered heart फिर आगया किसमे convert हो गया किसमे या modify हो गया किसमे four chambered heart में words को क्या जरुवत है four chambered heart की इस लिए क्योंकि काम है उड़ना उड़ने के लिए चाहिए बहुत सारी energy प्लस बहुत सारा oxygen तो ये oxygen कौन supply करेगा heart supply करेगा heart को evolve होना पड़ा अब basic heart structure से काम नहीं चलेगा modification जरूरी है इसलिए heart आ गया और heart के four chambers हो गया जिसकी वज़़े से heart और evolved हो गया और वो अब और ज़़़ादा oxygen supply करेगा muscles को जिसकी वज़़े से birds fly कर पाती है क्योंकि flying में बहुत ज़़़ा energy की requirement होगी next cloaca is present cloaca is like a small aperture जिसकी help से birds में excretion होता है mostly ये इनकी tails के नीचे present होता है cloaca क्या है एक छोटा सा hole है aperture है जो की birds की tail के नीचे present होगा और यहां से birds में excretion perform होता है next oviparous होता है यानि कि अपने ये एग ले करते हैं ये हम सब को पता है ठीक है फिर इसके बार में yoke ladden yokes have hard shell एग के अंदर क्या होगा बहुत सारा yoke होगा और अविस सी बात है ये पानी में तो नहीं जा रहे हैं ये आएंगे land पे ये हवा में ओड़ेंगे तो कहीं obvious सी बात है अपने जो eggs है वो तो ये land पर ही जो है ना ले कर के जाएंगे हवा में तो नहीं ले कर सकते तो land पे आ रहे हैं land पे ये सूख ना जाए इसकी वज़े से इनके पास भी क्या होती है एक hard shell होता है एक covering होती है just like reptilians, reptilians में भी हमने यही देखा था कि किस तरह से एक adaptation हुआ कि land पर उनको eggs ले करने है तो उनने अपने eggs को एक hard shell में के अंदर cover कर लिया, ठीक है अब reptilians से ही eggs evolve हुई है, इसलिए eggs के पास भी क्या होता है, eggs जो कि जिसमें बहुत सारा होता है योग और वो egg covered होता है एक hard shell से, तो यह कुछ basic character sticks थे, eggs के जो अभी हमने इस topic में cover करे हैं, अब जल्दी से हम करते हैं एक quick recap जो भी अभी तक हमने पढ़ लिया है उसको फिर से देखते हैं, तो देखो, सबसे पहले eggs, eggs में हमने बोला था कि land और oceans को rule करने के बाद, waters को rule करने के बाद, अब vertebrates पहुँच गए हवा में, वो हवा में उड़ने भी लगे और वो vertebrates जो की fly करते हैं, वो क्लास, eggs के under, फिर इसके बाद में, इनका size range बहुत बड़ी होती है, एक छोटी hummingbird से लेकर के, एक tallest bird, ostrich तक इनकी size vary करती है, ठीक है, यह हमने इस point में देखा, फिर इसके बाद में यह होते हैं, tetrapodus animal, याने की इनके पास भी होते है, two pair of limbs, हाला कि इनको उड़ना है, तो obvious सी बात है, उड़ने के लिए कुछ ना कुछ structure तो चाहिए ही होगा, इस वज़ा से इनके four limbs जो होते हैं, body के आगे वाले limbs, वो modify हो जाएंगे, किसमें, wings में, तो wings help करेंगे, eggs को fly करने में, plus इनकी body, जो है, वो reptiles में हमने देखा था कि बहुत सारी scales present होती है, epidermal scales उनकी body पे, यही और reptiles से ही birds evolve होई है, eggs evolve होई हैं, तो यह scales modify हो जाती है, feathers में और उनकी पूरी body को cover करके रखती है, like a blanket, क्यों cover कर रही है, क्योंकि feathers का काम होता है, उनकी body का एक constant temperature maintain करना, क्यों, क्योंकि eggs होती है, warm blooded animals, इनकी body का temperature, external environment temperature के accordingly change नहीं होगा, survival technique अब यह काम नहीं करेगी, तो कुछ structure होने चाहिए, जो कि इनकी body का एक constant temperature maintain करें, इसलिए feathers आए हैं, कहां से आए हैं, scale से modify होकर के आए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि completely absent है, scales, जब आप इनके feet को देखेंगे, तो आपको scales definitely देखेंगी, आगे की बात, अच्छा हां, यह tetrapodas animals होते हैं, आगे वाले limbs तो modify हो गए wings में, और जो पीछे वाले limbs होते हैं, वो कैसे होते हैं, उनके पास होती हैं, चार डिजिट्स और चारों डिजिट्स के आगे क्या लगे होते हैं, claws लगे होते हैं, यह भी हमने पढ़ दिया, इसके बाद में cutaneous glands present होंगी, hind limbs भी यह four claw digits adopted for walking, perching और swimming, यह भी हमने देख लिया, कि tetrapodas animals होते हैं, four limbs modify होगा wings में, जो hind limbs थे, उनके पास scales भी होगी, plus उनके पास होंगी चार डिजिट्स और चारों डिजिट्स के बाहर निकले होंगे claws, और यह जो digits होते हैं, यह well adapted होती हैं किन चीजों के लिए, walking के लिए, perching के लिए और swimming के लिए, next, narrow jaws former beak, इनके पास यह चोज भी होती है, वो चोज कहां से आई है, narrow jaws से बनी है, फिर इसके बाद में इनमें teeth absent होंगे, अब इनको उड़ना है, तो यह कोशिश करेंगे कि इनका body weight जितना हो सके उतना कम हो, इसके लिए इनकी पास एक और modification होता है, वो क्या, इनकी bones होती है, pneumatic, याने कि इनकी bones हो जाएंगी कैसी, काफी light और spongy, बेसिकली खोकली होती है, जिसकी वज़े से इनका body weight काम हो जाता है, और ये उड़बाती है, इसके बाद में आगे की बाद, breathing होगी lungs के थू, warm blooded यह हमने पहले ही देख लिया, tetrapodas भी हमने देख लिया, four chambered heart होता है, अब जो कि इनने उड़ना है, इने बह requirement है, बहुत सारा oxygen चाहिए है, तो अब heart का primitive structure जो है, काम नहीं करेगा, heart को evolve होना पड़ेगा, इसलिए यहाँ पे heart हो जाता है, four chambered, evolved हो गया, जिसकी वज़ा से, अब maximum oxygen ये birds की muscles को provide करेगा, जिसकी वज़े से birds उड़ पाएंगी, cloaca present होता है, cloaca small aperture होता है, hole होता है, जो कि इनकी tail के नीचे present होता है, और इससे excretion perform किया जाता है, oviparas होते हैं, eggs ले करेंगी, अब eggs कहां ले करते हैं, land पे ही करेंगे, तो obviously बात है, एक heart shell की covering भी होगी, plus eggs के पास बहुत सारा होता है yoke, इतना clear है, अब हमारी NCRT ने, साथ share करें हैं, जैसे कि ये है एक छोटी सी hummingbird, और ये है male tufted duck, इसके अलावा जरा आप इधर देखिए, ये है pigeon, जो कि हमने कॉमली अपने घरों में देखने को मिलता है, ये है sparrow, crow, white stalk, और ये है हमारी ostrich, जरा आप varieties देखिए इन fishes की, आप इनकी size को observe करिये, कि hummingbird से ले होती है, इतनी heavy होती है कि ये ओडना bear नहीं कर सकती, तो आपने देखा कि कितनी beautiful varieties है birds की, plus इनके size को भी आप observe करें, बहुत सारी birds ऐसी हैं, जो हम day to day life में हम देखते ही हैं, ठीक है, इतना clear है, तो इस video में हमने पढ़ लिया, Aves के बारे में, उनकी basic characteristics पढ़ लिये, examples देख अब हम next video में एक और class के बात करेंगे और वो होगी final class, यानि की हमारा core data phylum पूरा complete हो जाएगा, इस video के लिए इतना है, complete course के लिए Magnet Brins Plus में जरूर upgrade करें, और इस topic के notes आपको available हैं, हमारी official website पर magnetbrins.com पर, thank you for watching Hello everyone, आज इस video में हम पढ़ने वाले हैं, class mammalia, previous video में हमने class पढ़ी थी, reptiles, right? इस video में हम पढ़ने वाले हैं, subphylum vertebrata की last class, जो की है class mammalia, अब इसमें कौन से animals आते हैं, क्या हमने उनको already देखा हुआ है, ये सब आज इस video में हम cover करेंगे So, welcome to magnetbrins, मैं हुवे बुति खरे, तो चलिए, start करते हैं, आज का हमारा topic, class mammalia से, अब देखो, कौन से ऐसे animals हैं, जो की इसके अंदर आते हैं, क्या उन्हें हम रोज देखते हैं, actually हाँ, हम उन्हें रोज देखते हैं, कैसे, क्या हम खुद को नहीं देखते हैं, हम human beings भी इस क्लास के अंदर आते हैं, हम रोज खुद को देखते हैं, याने की हम भी हैं एक टाइप के mammals, जो की class mammalia के अंदर आते हैं, इसके अलावा हम अपने घर में dogs, cat वगरा भी पालते हैं, जो cows होती हैं, उनको भी हम देखते हैं, ये सब किसकी अंदर आता है, class mammalia के अंदर आता ह सबसे पहले तो हम नाम से शुरवात कर लेते हैं कि इनका नाम मैमेलिया क्यों पढ़ा देखो, मैमेलियन जो होते हैं वो होते हैं वी-वी पैरेस एनिमल्स याने कि ये सीधे यांग वन्स जो है प्रेड्यूस करते हैं एग्स जो फर्टिलाइजेशन है वो इंटर्नल होता है और जब ये रिप्रडक्शन करेंगे तो रिप्रडक्शन के बाद ये सीधे यांग वन्स को प्रेड्यूस करते हैं इसलिए अब यांग वन्स जो होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं आते साती वो खाना नहीं खा सकते लेकिन तो पूरी जिम्बदारी नरिश्मेंट की आज आती है मदर के उपर तो जो मैमल्स होते हैं उनमें जो फीमेल्स होती है फीमेल मैमल्स उनके पास होते हैं स्पेशलाइज मैमेरी ग्लैंड्स ठीक है? इनके पास होते हैं specialized memory glands यह memory glands क्या करती है? यह young ones को नरिश करने के लिए help करती है मैंने आको क्या पताया? Class, mammalia में आने वाले सभी animals होते हैं वी-वी-पैरस याने कि वो produce करते हैं young ones fertilization होता है internal type का और fertilization के बाहर जब यह reproduction करेंगे तो यह form करते हैं एक new living organism और यही new living organism इनकी body के अंदर से बाहर आता है यह जब new living organism होता है यह काफी छोटा होता है अर्थ पे आते साथी खाना खाने नहीं लगेगा ठीक है बहुत छोटा होता है तो इसके nourishment के responsibility आ जाती है मदस पे यानि कि जो female mammals होते हैं उनके पास present होती है memory gland अभी memory gland क्या करेंगी यह produce करती है milk और यही milk नरिश करने में help करता है इनके young words को because of the presence of memory glands इन ऐसे animals जिनके पास present होते हैं memory glands वो किसकी category में आते हैं class mammalia की category में आते हैं और इसी से memory glands की ही help से इनका नाम रखा गया है इस class का mammalia तो हमने नाम की बात कर ली अब आगे चलते हैं body is divisible into head, neck, trunk and tail body head में divided होगी neck में, trunk में और tail में कुछ mammals के पास tail भी present होती है हम human beings के पास भी tail होती है लेकिन वो होती है embryonic stage पे जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं वो reduce होती जाती है तो सभी mammals की body divided होती है head में, neck में, trunk में और tail में आगे की बात movable eyelids are present हमारे पास eyelid होती है और वो movable होती है हम उनको move कर पाते हैं जिसकी health से हम अपनी आँखे बंद कर सकते हैं और खोल सकते हैं warm-blooded animals एफ से ही हमने देख लिया था warm-blooded मतलब क्या होते हैं ऐसे animals जो की अपना body temperature external environment temperature के according change नहीं कर पाएंगे constant body temperature maintain करते हैं ठीक है? तो ये भी क्या करेंगे? एक constant body temperature maintain करेंगे और ऐसे animals को हम क्या कहते हैं? warm-blooded animals ठीक है? इनकी body में होते हैं mammals की body के पास होते हैं बहुत सारे hair इनकी पूरी body में और होती है subcutaneous fat की layer याने की skin के नीचे fat की layer होती है ठीक है? इसलिए इसको हम कहते हैं subcutaneous fat skin के नीचे ये क्या करती है? एक insulating layer की तरह काम करती है जैसी कि आप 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 देख रहो हूँ ये है cat और ये है red इनकी body पे आपको बहुत सारे hair देखने को मिलते हैं ठीक है? ये basically क्योंकि आप ये terrestrial animals हैं इनको बहुत सारी adverse climatic conditions को भी जेलना है बहुत सारे जिनको आप कहेंगे कि hard surface वगरा होता है उसको भी जहनक जेलना है इस वज़े से इनकी body को एक तरह की protection चाहिए और विसी बात है सीधे इनकी body पे अगर आप skin देखोगे तो skin बहुत जल्दी damage हो सकती है dry हो सकती है क्योंकि land पे बहुत जादा heat present होती है इसी लिए इनकी body covered होती है बहुत सारे small hair से फिर इसके बाद में इनके पास subcutaneous fat की layer होती है example है whale whale जो की दिखती है fish like लेकिन होती है एक mammal क्यों? क्योंकि उसके पास होती है memory gland और वो एक viviparous animal है तो उनकी body, उनकी skin के नीचे आप देखोगे कि subcutaneous fat की एक बहुत मोटी layer होती है उस मोटी layer को हम कहते हैं blubber अगर नाम यार नहीं हो रहा है कोई दिखकर नहीं है आप सिर्फ इतना रखिये याद कि skin के नीचे एक मोटी layer होती है fat की जिसे हम कहते है subcutaneous fat और ये fatty layer जो होती है ये एक insulating layer की तरह काम करती है body temperature को maintain रखती है हमने age में पढ़ा था कि उनकी पूरी body cover होती है किस से? feather से feathers कहां से आए है scales से modify होके आए है तो वो feathers उनकी body को blanket की तरह जो है cover रखती थी और constant body temperature maintain करती थी अब क्या होगा? अब mammals के पास तो feathers भी नहीं है तो obvious ही बात है कुछ न कुछ और structures तो होंगे जो कि body एक constant body temperature maintain करें इसलिए इनके पास होते है hair and subcutaneous fat की layer इतना clear है फिर इसके बाद में females के पास होती है memory gland इसको आप कर लिजे star mark क्योंकि ये है एक बहुत ही special features पूरी class mammalia का next memory glands produce milk for the nourishment of young ones क्योंकि ये वीवी पैरेस अनिमल है females के उपर responsibility आती है young ones को नरिश करने के लिए इसलिए उनके पास होती है memory glands जो की produce करती है milk next ear pinna are present अब भई ear pinna आ चुके हैं हम ने सब ने पढ़ा था जब हम पढ़ रहे थे tissues की ear pinna किसके बने होते हैं cartilage के बने होते हैं तो ear pinna आ चुके हैं internal, middle और external ear तीनों present होंगे इसके बाद में body इनकी hair या फिर feathers, fur से covered होती है right इसके बाद में हमने बोला two pairs of pentadectile limbs are present हम भी कैसे होते हैं tetrapodus animal होते हैं याने कि हमारे पास भी two pair of limbs होते हैं four limb and hind limb ठीक है फिर इसके बाद में हर एक limb के पांच digits होती है digits five से जादा exceed नहीं करेंगी हमेशा हर एक limb के पास क्या होंगी five digits होंगी इन digits के आगे क्या होंगे nails भी हो सकते हैं claws भी हो सकते हैं और hooves भी हो सकते हैं इतना clear है यह सारे points हमने discuss कर लिए अब हम बात करते हैं आगे की आगे हम देखते हैं digits in the four and the hind limbs are never more than five यह point भी हम पढ़ चुके हैं फिर इसके बाद में limbs ends in claws, nails और hooves ठीक है hooves भी होंगे nails भी हो सकते हैं और claws भी हो सकते हैं digits के end में फिर limbs are adapted for walking, running, climbing, climbing, borrowing, swimming and flying देखो, mammals भी जो होता है वो variety of habitats में पाये जाते हैं अलग-अलग type के होते हैं और variety of habitats में पाये जाएंगे तो obvious सी बात है उनके जो limbs होते हैं वो इन variety of habitats में जाने के लिए adapted होते हैं कैसे चलने के लिए भागने के लिए पेड़ों पे climb करने के लिए खोदने के लिए swimming के लिए और उडने के लिए भी फिर इसके बाद में respiration होगा lungs से obviously बात है terrestrial है हम terrestrial vertebrates है अब हम पानी में तो जानी रहे हैं तो obviously बात है respiration हो जाएगा lungs के through फिर इसके बाद में heart again four chambered होगा क्यों क्योंकि अब heart हो चुका है evolved अब primitive heart structure से काम नहीं चलने वाला heart भी जरूरी है modifications आना इसलिए age में हमने देख लिया था कि heart already four chambered हो चुका था जब हम बात करेंगे mammals की तो mammals बहुत तरह की activities perform करते हैं example लिलो human beings का कितने काम रहते हैं हमें सुबह से उठते हैं school, college, office बहुत सारे काम होते हैं तो हमारी body को बहुत सारे oxygen की blood की requirement है जिसके कारण heart को four chambered यह हम बोल सकते हैं कि modified होना ही पड़ा इसलिए four chambered heart भी present है इनमें next वम बोलते हैं कि sweat and oil gland भी present होती है sweating सब में होती है sweat कहां से निकलता है sweat gland से निकलता है plus हमारी जो skin होती है वो कभी भी dry नहीं होगी क्यों क्योंकि हमारे पास present होती है oil gland और यही oil glands oil निकालती है जो कि हमारी skin को lubricated रखती है फिर इसके बाद में यह होते हैं वीवी paris animals जो कि हम इस topic की शुरुवात से ही पढ़ रहे है young ones जो हैना यह produce करते हैं लेकिन कुछ exception भी है जैसे कि duck build platypus and aquitna यह दोनों ऐसे mammals है जो कि अभी भी oviparis ही है eggs ही ले करेंगे लेकिन इन दोनों को छोड़के बाकी सभी mammals कैसे होंगे viviparis होंगे mammals live in all kinds of habitats right mostly कैसे होते हैं यह terrestrial होते है कुछ aquatic भी होंगे और एक ऐसा होता है जो उड़ता भी है उड़ने वाला member भी होता है यानि की bats जो चमगादर होते हैं यह क्या करते हैं यह भी mammals ही है सीधे young ones produce करते हैं और इनके पास memory glands भी होते हैं लेकिन यह terrestrial नहीं होते हैं यह हवा में उड़ते हैं ठीक है तो यह एक अलग टाइप का example हो गया यह है whale ठीक है whale जो की fish like दिखती है shark जैसी दिखती है लेकिन यह होती एक mammal है वीवी पैरे से memory glands प्रेजंट होंगी और इसके बाद में हम human beings finally हम human beings आ चुके हैं तो हमने क्या देखा हमने vertebrata की class देख ली mammalia mammalia में आने वाले सभी animals highly modified होते हैं highly evolved होते हैं अभी तक हमने जितने भी animal kingdom में जितने भी classes पड़ी हैं phyla पड़े हैं सबसे जादा evolved और modified animals आपको सिर्फ class mammalia में ही देखने को मिलेंगे ऐसे ऐसे structures आ रहे हैं ऐसे ऐसे features आ रहे हैं जो इनको काफी unique बनाते आ रहे हैं अब जल्दी से हम क्या करते हैं quick recap कर लेते हैं जो भी अभी तक हमने पढ़ा है right तो start करते हैं हम point number one के साथ ही देखो हमने क्या पढ़ा था class mammalia यह term कहां से आया है ऐसे animals जो की सीधे young one produce करते हैं उन्हें हम कहते हैं वी वी पैरस आपकी जो young ones आए हैं दुनिया में यह बहुत छोटे होते हैं आते साथी खाना नहीं खा सकते ठीक है तो इनके nourishment की रिदमिदारी होती है responsibility होती है mothers के उपर याने की females mammal के उपर तो female mammals क्या होती है female mammals के पास present होता है specialized glands जिसे हम कहते हैं memory gland यह memory gland क्या produce करती है milk produce करती है जिससे कि वो अपने young ones को nourishment, nourish कर सकती है तो यह वाला जो point है इसे आप कर लो star mark क्योंकि यहीं से तो class mammalia आई है नाम कहां से आया है memory gland से ही आया है ऐसे animals जो की वीवी पैरस होते हैं और female mammals जो होती है उनमे female animals जिनके पास memory glands present होती है और वो memory glands produce करेंगी milk और नरिश करेंगी अपने young ones को ऐसे animals को हम कहते हैं mammals और memory gland की वज़े से ही नाम पढ़ा है इनका mammalia यह highly evolved class है जितने भी अभी तक हमने animal kingdom में animals पढ़े हैं सबसे अधा modified और evolved animals इसी class में आते हैं फिर इसके बाद में body divisible होती है head में, neck में, trunk में और tail में eyelids कैसी होती है movable होती है हम move कर सकते हैं इसी वज़े से हम अपनी आखे बंद भी कर पाते हैं और खोल भी पाते हैं next warm-blooded animals होंगे यानि की अपना body temperature external environment के accordingly change नहीं करेंगे तो obviously बात है age में हमने देखा था कि पूरी body feather से covered थी और उनका constant body temperature maintain करती है तो yes इनके पास इनकी body cover होती है hair से और fur से plus इनके पास होता है subcutaneous fat की एक layer जिसको हम जब वो बहुत मोटी हो जाती तो उसे हम blubber भी कहते हैं यह blubber एक insulating layer की तरह काम करती है यानि कि इस layer के across heat का जो transport है वो बहुत ही कम हो जाता जिसके वज़ा से यह एक constant body temperature maintain कर पाते हैं इसके अलाबा ear pinna are present हमने अभी तक age में देखा था कि ear pinna present नहीं थे लेकिन जो की हम बोल रहे हैं mammals जो की highly evolved animals होते हैं अब इनके पास internal, middle और external ear तीनों आ जाएंगे यानि कि इनके पास ear pinna भी present होगा next tetrapodus होते हैं हमारे पास भी two pair of limbs present होते हैं four limbs and high limbs right age में क्या होता four limbs modify हो रहे थे wings में लेकिन अभी अभी उनना तो है नहीं तो हमारे पास क्या होगा four limbs और high limbs होंगे और हर एक limb में होंगी five digits five से यादा digit नहीं होंगी और पांचों digit के आगे क्या हो सकते हैं nails हो सकते हैं claws हो सकते हैं and hooves हो सकते हैं यह सारे point हमने cover कर लिये इसके बाद में हम बात करते हैं आगे की आगे हमने बोला digits in the four and high limbs are never more than five यह हम पढ़ चुके हैं इसके अलावा limbs adapted होते हैं क्योंकि जो mammals हैं वो variety of habitats में मिलते हैं तो obviously बात है इनके जो limbs होंगे वो इन सभी variety of habitats में survive करने के लिए adapted होते हैं swimming के लिए और हम बोलते हैं कि climbing के लिए running के लिए borrowing के लिए चुहे होते हैं वो bill बना करके रहते हैं तो borrowing से वो अपना bill बना पाते हैं फिर इसके बाद में respiration respiration कैसे होगा lungs के तुरू होगा क्योंकि obviously बात है पानी में अब हमें नहीं जाना है हम land पे रह रहे हैं तो हमें अब हम modify हो गया है अब हम बड़े हो गया है advance हो गया है इसके बाद हमारी body में present होते है sweat and oil lines sweat gland क्या करते है sweat secrete करते है जिससे की sweating होती है oil gland क्या करते है sweat gland की जो sweating होती है इसकी help से हमारा constant body temperature देखो हमारी body में सिर्फ एक structure जो है ना constant body temperature maintain नहीं कर रहा है कई सारे structure होते है जैसे की hair और fur हो गए इसके बाद में subcutaneous fat की भी layer हो गई फिर इसके बाद में हमने बोला कि sweat gland भी होते है sweat gland क्या करेंगे sweat produce करते है sweating होती है जिसकी help से हमारा constant body temperature body का maintain होता है इसके अलावा oil gland भी present होती है oil secrete करेंगी जिसकी help से हमारी skin जो है वो dry नहीं होती है lubricated रहती है VV paris होते है exception है कौन duck-billed platypus and echidna इसको कर लो star mark क्योंकि इतो है exception है exceptions हमेशा important होते है फिर members variety of habitats में रहेंगे mostly कैसे होते है terrestrial होते है कुछ aquatic भी होते है जैसे की हमारी whale और इसके बाद में एक उड़ता भी है कौन उड़ेगा भाई bats को हमने उड़ा दिया इतना clear है और finally हमारे human beings तो आ ही चुके हैं तो इसी के साथ हमारे यह जो chapter है वो होता है complete class mammalia के साथ हमारा पूरा diversity in living organisms chapter होता है complete हमने start किया था पांच अलग-अलग kingdoms में divide किया गया है monera, protesta, fungi, plantae, animalia monera पढ़ लिया, protesta पढ़ लिया fungus पढ़ लिया plant kingdom को फिर हम बोलते हैं कि अलग-अलग divisions में divide किया गया था वो सभी divisions हमने देख लिये animal kingdom को भी अलग-अलग phaila में divide किया गया था चैप्टर नमबर फोर्थ क्लास नाइंफ बायलोजी का why to be fall ill ठीक है complete course के लिए Magnet Bins Plus में जरूर अपग्रेड करें और इस topic के notes आपको available है हमारी official website पर magnetbins.com पर Thank you for watching